Welcome students, कैसे हैं सभी? आपका अपने चैनल Quick Science में बहुत बहुत welcome है। जैसा कि हम CTET Science Paper-2 की तैयारी कर रहे हैं, जो आपका एग्ज़ाम होने वाला है 20 august को, और आज की क्लास आपके लिए मोस्ट मोस्ट इम्पॉर्टेंट है और एक तरह का रिवीजन है जिसमें हम टॉप 100 क्वेश्चन देखने वाले हैं 2011 से 2021 तक के, क्योंकि 2022 और 23 के तो हमने टॉपिक सीरीज़ में मोस्टली ज़्यादा कवर करें और एक क्लास और आएगी जिसमें हम 2022 और 23 के भी कवर कर लेंगे। तो इसमें जो हम क्वेश्चन देखने वाले हैं आज, वो 2011 से 21 में जो science Paper-2 में क्वेश्चन बने उसके टॉप 100 क्वेश्चन हैं। बहुत सारे कॉन्सेप्ट आपके क्लियर होंगे। 100 क्वेश्चन हम करने वाले हैं, लंबी क्लास रहेगी, लेकिन आपको बताना होगा कि आपने 100 में से कितना स्कोर किया। और जिन बच्चों ने नोट्स लिए हैं, सारे PREVIOUS YEAR देख लिए हैं, मैं समझती हूँ उन्हें अब ये क्वेश्चन उनके सारे ज़्यादातर मोस्टली सही होने चाहिए। तो लास्ट टाइम में as a revision, as a test आपके लिए ये बहुत अच्छी सीरीज़ है। एक कॉन्फिडेंस जो है वो आपके अंदर बूस्टअप होगा, क्योंकि यहाँ पर हम 100 क्वेश्चन देखेंगे और ये जो 100 क्वेश्चन हम देखेंगे ये 20-20 करके देखेंगे, क्योंकि क्वेश्चन वहाँ कितने आने हैं आपके कंटेंट के, थ्योरी के 20 क्वेश्चन आने हैं। तो 20-20 के सेट में ये हम 5 सेट देखेंगे, तो कुल मिला के 100 क्वेश्चन हम देखने वाले हैं। लास्ट टाइम में अगर आपको रिवीजन के लिए नोट्स चाहिए, सारे PREVIOUS YEAR with answers, topic series जो मैराथन कराई थी इंपॉर्टेंट 3 घंटे वाली, उसकी पीडीएफ, तो वो सब आपको अभी भी मिल सकते हैं। सिर्फ 120 रुपीज़ की पेमेंट करनी है और उसके रिगार्डिंग आपको मेरी व्हाट्सएप जो है उस पर मैसेज करना होगा 9411662115। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास और देखते हैं सबसे पहले हम सेट 1 में 20 क्वेश्चन जो एग्जाम में पूछे गए हैं।
देखते हैं पहला क्वेश्चन यहाँ पर बताने हैं कौन कौन से स्टेटमेंट करेक्ट हैं, कौन कौन से कथन सही हैं। Sound is produced by vibration, बिल्कुल साउंड जो है वो वाइब्रेशन जो है कंपन के द्वारा निर्मित होती है, अदरवाइज वो फिर प्रोड्यूस ही नहीं होगी। वेव जो फॉर्म हो रही है वो कंपनों की वजह से ही फॉर्म उसमें होती है। Sound require a medium for propagation, बिल्कुल हम पढ़ते हैं चैप्टर में कि ध्वनि संचरण के लिए एक माध्यम की आवश्यकता होती है, ये बात भी सही है। Light and sound both require a medium for propagation, ये बात गलत है। देखिए लाइट को मीडियम की ज़रूरत नहीं होती, तभी तो जो स्पेस है वहाँ पर कोई भी मीडियम नहीं होता, तब भी लाइट जो है वो अर्थ तक आ जाती है। तो थर्ड पॉइंट यहाँ पर गलत है और हमें सही स्टेटमेंट्स ही बतानी है इसमें। Sound travel slower than light, बिल्कुल ये बात सही है। साउंड जो है वो प्रकाश की तुलना में धीमी गति से चलती है, तभी आपने देखा होगा पहले जो है जो लाइट चमकती है जब बारिश हो रही होती है तो लाइट जो है पहले चमकती है और उसके बाद देखेंगे बिजली कड़कने की आवाज़ जो है वो काफ़ी बाद में आ जाती है और लाइट पहले ही चमक जाती है। क्यों? क्योंकि लाइट जो है वो फास्टर ट्रेवल करती है एज कंपेयर टू साउंड, क्योंकि वहाँ पर लाइट को कोई मीडियम की ज़रूरत नहीं होती। तो कौन-कौन से स्टेटमेंट सही हैं? फर्स्ट, सेकंड और फोर्थ। इट मीन्स जो आंसर हो जाएगा वो आपका ऑप्शन नंबर डी जो है वो यहाँ पर सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखिए वीडियो को पॉज करके पहले अपना आंसर सेलेक्ट कर लीजिएगा और फिर जो मैं एक्सप्लेन कर रही हूँ उसको सुन लीजिएगा, सुन लीजिएगा।
A boy roll a rubber ball on a wooden surface, ठीक है, एक लड़का है रबर की गेंद को लकड़ी की सतह पर जो है लुढ़काता है। The ball travel a short distance before coming to rest. Rest में आने से पहले बॉल ने क्या है, छोटा सा दूरी जो है वो कवर की है। To make the same ball travel longer distance before coming to rest ही में रुकने से पहले वही गेंद अधिक दूरी तय करे, इसके लिए उसे क्या करना होगा, सीधी सी बात है वहां पर उसको फ्रिक्शन जो घर्षण है उसको कहीं ना कहीं कम करना होगा, तभी क्या होगा बॉल ज़्यादा से ज़्यादा डिस्टेंस ट्रेवल करेगी। और वो कैसे कर सकता है, sprinkle talcum powder on the wooden surface, उस पर अगर वो टेलकम पाउडर छिड़क देगा तो सरफेस चिकना हो जाएगा, जिससे गेंद जो है ज़्यादा से ज़्यादा दूरी कवर करेगी। तो ऑप्शन नंबर सी जो है वो यहाँ पर आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन थर्ड, इसमें बताइए क्या मैचिंग जो है आपकी सही होगी। कॉलम ए दिया है और कॉलम बी दिया है। कॉलम ए में जो दिए हैं कुछ यहाँ पर हार्मोन्स दिए हैं और कॉलम बी में उनसे रिलेटेड कुछ डेफिशिएंसी डिजीज जो हैं वो यहाँ पर दिए हैं, तो मैचिंग कर कर बताइए। देखिए थायरॉक्सिन किससे संबंधित है, सीधी सी बात है वो ग्वाइटर से संबंधित है, जो घेंगा हो जाता है गले में वो थायरॉक्सिन जो है उससे कनेक्ट हो जाएगा, तो ए का थर्ड होगा जो कि हमको तीन ऑप्शन में मिल रहा है। ग्रोथ हार्मोन, ग्रोथ हार्मोन की कमी से क्या हो जाता है, बोनापन हो जाता है, हाइट जो है उसमें आपका बढ़ने में जो मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है वो ग्रोथ हार्मोन ही होता है, पिट्यूटरी ग्लैंड वहाँ पर बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। इंसुलिन जो है वो आपकी डायबिटीज़ से कनेक्टेड है, तो बी का आपका फोर्थ होगा, बी का आपका फोर्थ एकमात्र फोर्थ ऑप्शन में ही दे रखा है, तो यही हमारा आंसर होगा। मुझे लगता है काफ़ी स्टूडेंट ने अपने आंसर सही दिए होंगे। और याद रखेंगे जो एड्रेनल हार्मोन है वो आपका सॉल्ट इम्बैलेंस, उसकी वजह से क्या होता है, कौन सी डिफिशियंसी डिजीज हो जाती है, सॉल्ट इम्बैलेंस जो है वो बॉडी में हो सकता है। ये इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा इस क्वेश्चन को। एनसीईआरटी में एज इट इज ऐसे ही दिए हैं मैच द कॉलम, और उन्हीं से लेकर मैंने ये क्वेश्चन आपका बनाया है। नेक्स्ट क्वेश्चन फोर्थ, बहुत ईजी क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लेकिन आंट स्ट्रिंग कंटेन एसिड, चींटी के डंक में कौन सा अम्ल होता है, बताइए क्या आंसर दिया। मुझे लगता है सभी स्टूडेंट ने सही आंसर किया होगा। चींटी के डंक में आपका फॉर्मिक एसिड होता है। फिर से मैंने ये लिस्ट आपको दे दी है, यहाँ से एक क्वेश्चन जरूर बनेगा। एसिटिक एसिड जो है वो आपका सिरका में होता है, लैक्टिक एसिड दही में, पालक का याद रखेंगे ऑक्सैलिक एसिड होता है, और इमली में भी पूछा जाता है, या फिर अंगूर या कच्चे आम में तो उनमें टार्ट्रिक एसिड होता है। ये इंपॉर्टेंट है question. Next question fifth, identify the correct statement, सही कथन यहाँ पर चुनना है, बताइए चलिए क्या सही कथन होगा। Tissues is a group of dissimilar cell, ऊतक जो होते हैं असमान कोशिकाओं का समूह होते हैं। देखिए हमारी बॉडी में सेल होते हैं, वही जब सेल बहुत सारे सिमिलर टाइप ऑफ सेल एक साथ आ जाते हैं तो वो आपके ऊतक कहलाते हैं, टिश्यू कहलाते हैं। तो टिश्यू जो होते हैं वो डिसिमिलर नहीं सिमिलर ग्रुप ऑफ सेल होता है, तो ये तो गलत स्टेटमेंट है। An organ consist of similar cell, देखिए एक ऑर्गन के अंदर, एक अंग के अंदर बहुत सारे टिश्यू के कॉम्बिनेशन होते हैं, तो वहाँ पर डिसिमिलर सेल जो है वो देखने को मिलेंगे।
तो ये वाला स्टेटमेंट भी जो है यहाँ पर गलत हो गया। Vacuoles are not found in a plant cell. जब मैंने आपको पढ़ाया है तो बताया है पादप कोशिकाओं में रिक्तियां होती हैं और उनमें तो बहुत ज़्यादा स्पेस वो लेती हैं, बहुत बड़ी रिक्तियां जो हैं वो प्लांट सेल में पाई जाती हैं और एनिमल सेल में बहुत छोटी वैक्यूल्स होते हैं और इन्हीं वैक्यूल्स को हम store house of the cell भी कहते हैं क्योंकि ये वाटर, मिनरल, वेस्टेज बहुत सारी चीज़ें अपने अंदर स्टोर कर कर रखती हैं। तो ये स्टेटमेंट भी गलत है। तो सही स्टेटमेंट क्या है यहाँ पर? Option number 4, prokaryotes do not have nucleus. देखिए प्रो मतलब पहले सेल, तो जो पुराने सेल होते हैं उनमें वेल डिफाइंड केंद्रक न्यूक्लियस नहीं पाया जाता। और इसके एग्जाम्पल क्या क्या होते हैं? बैक्टीरिया, ब्लू ग्रीन एल्गी, ये सारे प्रोकैरियोट्स के उदाहरण हैं। और हमारी बॉडी के अंदर कौन से सेल हैं? वो यूकैरियोटिक सेल हैं, मॉडिफाइड सेल हैं, जिनमें वेल डिफाइंड के, केंद्रक जो है वो देखने को मिलता है। तो यहाँ पर आंसर जो था, जो करेक्ट स्टेटमेंट था वो ऑप्शन नंबर डी था। Next question six, which of the following statement is incorrect. कौन सा कथन गलत है यहाँ पर हमको बताना है। आर्टरीज जो धमनियाँ होती हैं वो carry oxygen rich blood from the heart to the part of the body, बिल्कुल ये बात सही है। धमनियाँ ऑक्सीजन युक्त रक्त को हृदय से शरीर के भाग में लेके जाती हैं। वेन्स कैरी जो शिराएं होती हैं वो कार्बन डाइऑक्साइड रिच लेके जाती हैं from the part of the body back to the heart, बिल्कुल ये बात भी सही है। तो veins and artery have thick elastic wall, ये यहाँ पर गलत है और इनकरेक्ट स्टेटमेंट ही पूछ रहा था क्योंकि आपको पता होगा वेन्स में जो वॉल वॉल होती हैं वो थिन होती हैं और आर्टरीज में जो वॉल होती हैं वो थिक होती हैं। पहले भी मैंने बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया है। तो आंसर यहाँ पर जो है वो ऑप्शन नंबर 3 होगा, ये यहाँ पर गलत है। Next question 7, the term that is used for the mode of nutrition in yeast, mushroom and bread mould is. खमीर, मशरूम और जो ब्रेड मोल्ड होते हैं उनमें जो पोषक के तरीके के लिए इस्तेमाल किया जाने वाला जो शब्द है वो क्या होता है? देखिए ऑटोट्रॉफ्स वो होते हैं जो अपना खाना खुद बनाते हैं, तो वो ऑटोट्रॉफ्स होते हैं जिनमें प्लांट्स वगैरह आ जाते हैं। तो यहाँ पर जो मृत जीवों पर निर्भर होते हैं जैसे ईस्ट, मशरूम, तो ये होते हैं आपके सैप्रोफाइट मृत जीवी। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर सही होगा। देखिए पैरासाइट का उदाहरण होता है अमरबेल, जो किसी होस्ट पर, किसी होस्ट पर डिपेंडेंट होते हैं वो पैरासाइट होते हैं, जैसे जूं वगैरह, खट-, खटमल वगैरह, वो सारे पैसा-, पैरासाइट की कैटेगरी में आते हैं। लीचीज वो सब हो जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 8, तो यहाँ पर हमारा आंसर क्या था? ऑप्शन नंबर सी जो था वो हमारा आंसर था। Next question, which of the following voice is likely to have the minimum frequency. निम्न में से किस वाक ध्वनि की जो आवृत्ति है वो न्यूनतम होगी? देखिए मिनिमम फ्रिक्वेंसी उसी की होगी जिसकी पिच जो है वो मिनिमम होगी, और पिच मिनिमम कब होगी? जब आवाज़ जो है क्या होगी? भारी होगी। देखिए जितनी आवाज़ पतली होती है उतनी ही पिच ज़्यादा होती है और उतनी ही फ्रिक्वेंसी जो है वो ज़्यादा होती है, आवृत्ति ज़्यादा होती है। बेबी गर्ल, बेबी बॉय और एक वुमेन, इनकी आवाज़ तीखी होती है, पतली होती है, तो इनमें जो है फ्रिक्वेंसी बहुत ज़्यादा होगी। तो यहाँ पर जो मिनिमम फ्रिक्वेंसी होगी वो एक पुरुष की आवाज़ में होगी, क्योंकि उनकी आवाज़ भारी होती है तो पिच लो होती है, जिसकी वजह से मिनिमम फ्रिक्वेंसी होगी। तो ऑप्शन नंबर 3 यहाँ पर सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन 9, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, बहुत ईजी क्वेश्चन है, मुझे लगता है सभी स्टूडेंट इसका आंसर सही देंगे।
Which of the following statement given below is true regarding the image formed in a plane mirror. जो समतल दर्पण होता है जिसमें हम डेली अपना फेस देखते हैं, उसमें बनने वाला जो इमेज बनती है उसके बारे में सही कथन क्या क्या है ये बताते हैं। इमेज इसमें इरेक्ट होती है, बिल्कुल सीधी, जैसे मिरर में हम देखते हैं अपने आप को, हम टेढ़े मेढ़े थोड़ी दिखते हैं, हम तो सीधे दिखते हैं, सही। इमेज जो होती है इसमें वो रियल नहीं होती, इसमें जो है मिरर के पीछे इमेज बनती है, उसे हम किसी स्क्रीन पर प्राप्त नहीं कर सकते, तो इमेज वर्चुअल होती है, तो ये यहाँ पर सही नहीं है। इमेज इज लेटरली इन्वर्टेड, बिल्कुल जो प्रतिबिंब होता है वो पार्श्व परावर्तित होता है, बायां दायां हो जाता है और दायां बायां हो जाता है, लेफ्ट राइट राइट लेफ्ट हो जाता है, ये बात भी सही है। The image size is same is that of the object, बिल्कुल जितने आप हो, आप छोटे हो तो छोटे दिखोगे, आप बड़े हो तो बड़े दिखोगे, तो इमेज का साइज भी जो सेम होता है ऑब्जेक्ट की तरह। तो यहाँ पर जो सही कथन है वो ए सी और डी है, it means option number second जो है वो यहाँ पर हमारा सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन टेंथ, यहाँ पर हमको सही सीक्वेंस बताना है ह्यूमन एलिमेंट्री कनाल का। मानव की जो आहार नाल है उसके जो विभिन्न भाग हैं उनका सही क्रम जो है यहाँ पर बताना है। तो देखिए सही क्रम होगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर वन, सबसे पहले हमारा माउथ आएगा, फिर हमारे गले का ईसोफेगस हो गया, ग्रासिका हो गई, फिर स्टमक, फिर स्मॉल इंटेस्टाइन और फिर आपका लार्ज इंटेस्टाइन। तो ऑप्शन नंबर वन यहाँ पर सही हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन इलेवेंथ, यहाँ पर देखिए डायग्राम दिया है ह्यूमन आई का और यहाँ पर ए बी सी डी दिए हैं जिनको हमें लेबल करना है, जिनका हमें नामांकन करना है। बताइए यहाँ पर ये क्या क्या है। सी को आप सबसे पहले बताएंगे, ये क्या है आपका कॉन्वेक्स लेंस है। तो सी यहाँ पर हमारा लेंस होगा जो हमको अब दो ऑप्शन में दिख रहा है, एक सेकंड ऑप्शन में और एक आपका फोर्थ ऑप्शन में। तो अब इन्हीं में से कोई हमारा आंसर होगा। देखिए ए देखिए जो सबसे पीछे हैं ये हमारी सीलियरी मसल्स होती हैं, आंखों के कोनों में होती हैं, तो ए हमारा सीलियरी मसल्स हो जाएगा, जिसकी वजह से आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर फोर। ए हमारे सीलियरी मसल्स हैं, बी हमारे छोटे छोटे ये जो काले काले दोनों तरफ बने हुए हैं ये हमारे आइरिस होते हैं, यही हमारी आई का कलर डिसाइड करते हैं। जैसे ब्राउन ब्लैक जो होती है वो पूछा जाए तो याद रखेंगे उसमें कौन रिस्पॉन्सिबल है, आइरिस रिस्पॉन्सिबल होता है, जिसे हम क्या बोलते हैं हिंदी में परितारिका। सी पर लेंस है, आइज में कौन सा लेंस होता है, कॉन्वेक्स लेंस होता है। इमेज कहाँ बनती है, पीछे रेटिना पर बनती है। इमेज कैसी होती है, यहाँ पर इमेज रियल होती है क्योंकि वो रेटिना पर बनती है और इमेज यहाँ पर उल्टी बनती है। बाकी जब हमारे सेंस जो ऑर्गन्स होते हैं वो सेंस करके उसको क्या कर देते हैं, जो मसल्स होती हैं वो सीधा कर देती हैं। तो सी यहाँ पर लेंस की बात हो रही है और डी हमारा कॉर्निया होता है। यहाँ पर देख दे रखा है डी, जो सबसे बाहरी लेयर दिखा रहे हैं ये कॉर्निया की होती है। जब किसी व्यक्ति की आंख दान करी जाती है तो उसमें उसका क्या पार्ट दान किया जाता है, वो कॉर्निया ही दान होता है। तो ऑप्शन नंबर फोर यहाँ पर सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेल्व, यहाँ से क्वेश्चन जरूर आएगा, जितने भी इंडिकेटर हैं वो प्लीज़ यहाँ से देख कर जाएँ। मैंने जो टेन क्लासेस कराई हैं उसमें एसिड बेस और सॉल्ट वाले चैप्टर में सारे इंडिकेटर आपको अच्छे से करा दिए हैं।
तो वो क्लास इंपॉर्टेंट है, जो टेन क्लास अभी लेटेस्ट सीरीज कराई थी वो देखें ज़रूर। एक बॉय के पास क्या है, पेस्ट ऑफ टर्मरिक है, हल्दी का जो गाढ़ा पेस्ट है, तो वो क्या करता है, इस पेस्ट को हाइड्रोक्लोरिक एसिड पर डालता है और साथ में aqueous solution of sodium hydroxide N A O H sodium hydroxide पर डालता है। तो वो क्या ऑब्जर्व करेगा, तो, तो आपको पता ही है टर्मरिक एसिड के साथ कोई कलर चेंज नहीं करती और बेस में जो है वो रेड कलर शो करती है। तो ऑप्शन नंबर सेकंड जो है वो यहाँ पर सही हो जाएगा। क्यों, सोडियम हाइड्रोक्साइड बेस था और हाइड्रोक्लोरिक एसिड तो हमारा एसिड था, अम्ल था। Next question thirteen, a block of iron dropped in a vessel of water sink to the bottom, this is because. पानी के बर्तन में लोहे का एक खंड डाला जाता है तो वह तल में डूब जाता है, इसका कारण क्या है ये हमको बताना है। देखिए इसका कारण ये होता है, आर्किमिडीज का प्रिंसिपल यहाँ पर काम करता है। तो जो पानी ब्लॉक के द्वारा हटाया गया होगा वो पानी कम होगा, तो नीचे से बुआंट फोर्स कम लगी होगी, जिसकी वजह से वो ब्लॉक जो है वो डूब गया होगा। तो यहाँ पर आंसर होगा आपका option number second, the weight of the water displace by the block. जो पानी हटाया गया है, विस्थापित करा गया है ब्लॉक के द्वारा, उसका जो भार है ब्लॉक की तुलना में क्या होगा, कम होगा, क्योंकि जो पानी हटाया गया है वही तो नीचे से बुआंट फोर्स होती है, तो वो कम हटाया गया और किससे, जो वेट था ब्लॉक का, तभी क्या हुआ होगा, वो रोकने वाला वेट कम था, जिसकी वजह से जो ब्लॉक है वो नीचे डूब गया। तो ऑप्शन नंबर सेकंड यहाँ पर सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन फोर्टीन, यहाँ पर हमको बताना है कौन सा स्टेटमेंट इनकरेक्ट है, कौन सा कथन यहाँ पर गलत है। देखिए फिर से साउंड वाले चैप्टर से क्वेश्चन है। A drum vibrate with a low frequency, therefore it produce a low pitch sound. बिल्कुल एक जो ढोल होता है उसकी आवाज़ भारी होती है, जब आवाज़ भारी होती है तो फ्रिक्वेंसी लो होगी और फ्रिक्वेंसी लो होगी तो पिच भी लो होगी। ये बात तो सही है, हमें गलत कथन बताना है। जो विसल होती है उसकी हाई फ्रिक्वेंसी होती है, जो सीटी होती है उसमें देखा होगा आपने बहुत पतली आवाज़ होती है, तो उसमें उच्च फ्रिक्वेंसी होती है, तो इस वजह से उसकी पिच भी हाई होती है। Generally the voice of man is shriller, ये गलत है। मैन की जो आवाज़ होती है ना वो तीक्ष्ण नहीं होती, महिलाओं की आवाज़ तीक्ष्ण होती है, तो यही स्टेटमेंट जो है यहाँ पर गलत है। बाकी ये बर्ड में का हाई पिच साउंड बिल्कुल, जबकि जो लायन होता है वो लो पिच रोर करता है। शेर जो होता है उसका तारत्व कम होता है क्योंकि वो उसकी आवाज़ भारी होती है क्योंकि वो दहाड़ता है, ये पॉइंट भी सही है। तो थर्ड पॉइंट ही यहाँ पर गलत था और थर्ड ऑप्शन ही हमारा आंसर होगा। Fifteenth question, the gases present in the atmosphere that cause green house effect are. वायुमंडल में उपस्थित गैसें जो पौधाघर प्रभाव का कारण है वो हमको बताने, बताइए क्या आंसर होगा यहाँ पर। यहाँ पर आंसर होगा option number four, methane, water vapour और कार्बन डाइऑक्साइड। ये सारी वो गैसेज हैं जो ग्रीन हाउस इफेक्ट को कॉज कराती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन सिक्सटीन, ये तो आपका डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन से विस्थापन रिएक्टिविटी सीरीज से ये क्वेश्चन आना ही आना है एग्जाम में, किसी भी तरह से फॉर्म में ही आएगा। मेटल और नॉन मेटल वाले चैप्टर में मैंने ये आपको बहुत ही डिटेल में अच्छे से समझाया था। Select from the following the reaction which is possible, तो यहाँ पर बत-, बताना है कौन सी जो अभिक्रियाएं हैं वो पॉसिबल हैं। देखिए सिंगल मेटल सॉल्यूशन में पड़े मेटल को तभी डिस्प्लेस कर पाएगा, तभी वहाँ पर रिएक्शन होगी जब ये सिंगल मेटल ज़्यादा रिएक्टिव होगा, क्योंकि कॉपर एल्युमिनियम से ज़्यादा रिएक्टिव नहीं है तो यहाँ पर रिएक्शन नहीं होगी। जिंक जो है, एफ ई मतलब क्या है, आयरन, आयरन से ज़्यादा रिएक्टिव है, इसलिए यहाँ पर रिएक्शन हो जाएगी। ऐसे ही यहाँ पर आयरन जो है वो कॉपर से ज़्यादा रिएक्टिव है, जो सॉल्यूशन में पड़ा कॉपर है, आयरन जो है सिंगल एफ ई उससे ज़्यादा रिएक्टिव है, तो यहाँ पर भी रिएक्शन हो जाएगी। अगर मैं जिंक की बात करूँ तो वो इस एल्युमिनियम जो सॉल्यूशन में पड़ा है उससे ज़्यादा रिएक्टिव नहीं है सिंगल मेटल, तो इस वजह से यहाँ पर भी रिएक्शन नहीं होगी। तो रिएक्शन कहाँ कहाँ हो जाएगी, बी और सी में। It means option number four जो है वो यहाँ पर सही है। Next question seventeen, which of the following statement is are incorrect. यहाँ पर कौन से कथन गलत हैं ये हमको यहाँ पर बताना है। Weathering is a fast process of soil formation. अपक्षय जो होता है मिट्टी के निर्माण की एक तेज प्रक्रिया है, नहीं। देखिए वेदरिंग जो होती है उसमें क्या होता है, पत्थर जो है ब्रेक डाउन हो होके छोटे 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 होके एंड में आके वो सॉइल मिट्टी में जो है वो कन्वर्ट हो जाते हैं। तो ये बहुत स्लो प्रोसेस होता है, एक बड़े पत्थर को पूरा छोटा होने में बहुत टाइम लग जाता है, तो ये फास्ट प्रोसेस नहीं होता, तो इस वजह से ये तो इनकरेक्ट होगा। Percolation rate of water is faster in sandy soil, बिल्कुल जहाँ पानी सबसे जल्दी निकलेगा वो परकुलेशन रेट है, तो वो आपके कहाँ ज़्यादा होता है, वो आपका रेत में ज़्यादा हो, रेत में पानी डालेंगे वो तुरंत उसमें से निकल जाता है। तो सेकंड पॉइंट तो सही है, हमें इनकरेक्ट वाले बताने हैं। लोमी सॉइल जो होती है, जो दोमट मिट्टी होती है, उसमें सैंड, क्ले, सिल्ट ये सारे होते हैं ह्यूमस के साथ साथ, तो ये बात भी सही है। जो लोमी सॉइल होती है वो इन सब का ही कॉम्बिनेशन होती है। Top soil contain the minimum amount of humus, नहीं, जो टॉप सॉइल होती है उसी में सबसे ज़्यादा ह्यूमस होता है। ह्यूमस क्या होता है, जो अवशिष्ट वेस्ट मटेरियल है, है ना, वो सबसे ज़्यादा टॉप लेयर में ही देखने को मिलता है सॉइल की, मृदा की। तो यहाँ पर जो इनकरेक्ट स्टेटमेंट है वो हो जाएंगे फर्स्ट और फोर्थ। तो फर्स्ट और फोर्थ यहाँ पर इनकरेक्ट स्टेटमेंट है, बाकी दोनों सेकंड और थर्ड जो है वो करेक्ट स्टेटमेंट है। Next question eighteenth, a material M was heated in a spoon and immediately put in a jar and covered. एक जो पदार्थ एम है वो चम्मच में गर्म कर कर तुरंत एक गैस के मर्तबान में जो है वो रखकर ढक दिया जाता है। थोड़ी देर बाद जो है उसमें पानी जो है वो डाला जाता है, तो देखा जाता है घोल क्या करता है, नीले पेपर को लाल कर देता है। नीले को लाल कौन करते हैं, वो मैंने मेटल और नॉन मेटल में आपको बताया था। जो धातु होते हैं वो बेसिक प्रॉपर्टी शो करते हैं, जो लाल को नीला करेंगे। लेकिन जो अधातु हैं, जो नॉन मेटल हैं, वो एसिडिक प्रॉपर्टी शो करते हैं, जो क्या करते हैं, नीले को लाल कर देते हैं। तो बेसिकली यहाँ पर किसकी बात हो रही है, किसी नॉन मेटल की बात हो रही है, क्योंकि नॉन मेटल ही क्या करते हैं, नीले को लाल करते हैं। तो मटेरियल कुड बी, मटेरियल यहाँ पर क्या होगा, सोडियम, मैग्नीशियम, एल्युमिनियम, ये तीनों के तीनों मेटल हैं, तो ये यहाँ पर नहीं होंगे। बात यहाँ पर नॉन मेटल की हो रही है, तो सल्फर जो है वो यहाँ पर नॉन मेटल है, यहाँ पर बात सल्फर की हो रही है। और बाद में जो है सल्फ्यूरस एसिड जो है वो हमें देखने को मिलता है, जिसकी वजह से जो नीला लिटमस पत्र है वो लाल हो जाएगा। Next question nineteen, which of the following is true for all metal. सभी धातुओं के लिए नीचे दिया गया कौन सा कथन सही है? दे आर हार्ड, ये गलत है। देखिए यहाँ पर कह रहे हैं सभी, सभी मेटल, ऑल मेटल के लिए कौन सा कथन सही है। अगर यहाँ पर जनरली लिखा होता तो ये पॉइंट यहाँ पर पहला पॉइंट सही हो जाता, क्योंकि जनरली सभी मेटल हार्ड होते हैं, लेकिन यहाँ पर ये ऑल मेटल के लिए पूछ रहा है तो सारे मेटल हार्ड नहीं होते, क्योंकि हम मरकरी एज अ एक्सेप्शन पढ़ते हैं। They they are very reactive, हम कॉपर के बारे में पढ़ते हैं कि जो कॉपर है वो बहुत कम रिएक्टिव होता है, तो हम ये नहीं कह सकते वो सारे के सारे बहुत रिएक्टिव हैं। सोडियम पोटाशियम जो है वहाँ पर बहुत ज़्यादा रिएक्टिव होते हैं। They are less dense than water, नहीं ऐसा नहीं है, कुछ लेस भी होते हैं कुछ मोर भी होते हैं। दे कंडक्ट इलेक्ट्रिसिटी, बिल्कुल ये जो है ये पॉइंट यहाँ पर सही है। जितने भी मेटल होते हैं कहीं ना कहीं वो चाहे थोड़े अमाउंट में करें या ज़्यादा अमाउंट में करें वो इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करते हैं, विद्युत के चालक होते हैं। तो ऑप्शन नंबर फोर यहाँ पर जो है सभी मेटल के बारे में सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कंटेंट का ट्वेंटी जो कि लास्ट क्वेश्चन है, which among the following liquid are conductor of electricity, निम्नलिखित द्रवों में से कौन से विद्युत के चालक हैं जहां से इलेक्ट्रिसिटी पास हो जाएगी, ये हमको बताना है। बिल्कुल विनेगर, विनेगर जो है एसिड, जब भी एसिड की बात होगी वहां से इलेक्ट्रिसिटी पास जो है वो हो जाएगी, क्योंकि H H plus ion release होंगे तो कहीं ना कहीं वो इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करेंगे। तो विनेगर यहाँ पर हो जाएगा, सिरका बिल्कुल हो जाएगा। सिरके में कौन सा एसिड होता है आपका, एसिटिक एसिड जो है वो देखने को मिलता है। शुगर सॉल्यूशन, जहाँ भी न्यूट्रल, जहाँ भी न्यूट्रल सॉल्यूशन की बात होगी वहाँ पर आयन रिलीज नहीं होंगे, जिसकी वजह से इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट नहीं होगी, तो शुगर सॉल्यूशन नहीं आएगा। सॉल्ट के सॉल्यूशन में भी बहुत सारे मिनरल्स वगैरह होते हैं जिसकी वजह से इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट होगी, तो विनेगर और सॉल्ट सॉल्यूशन में इलेक्ट्रिसिटी जो है वो कंडक्ट हो जाएगी। जबकि डिस्टिल्ड वाटर की बात करें तो उसमें भी इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट नहीं होती, क्योंकि जो आशुद्ध जल होता है ना उसमें कोई भी मिनरल्स और सॉल्ट वगैरह जो है वो नहीं होते, जबकि जो नॉर्मल वाटर होता है उसमें मिनरल्स वगैरह होते हैं। तो अगर लेकिन डिस्टिल्ड वाटर कहा जाए तो उसमें इलेक्ट्रिसिटी नहीं होती। तो यहाँ पर पूछा था किसमें इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट होगी, तो विनेगर और सॉल्ट सॉल्यूशन, मतलब ए और सी हमारा यहाँ पर आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री। तो इस तरह से हमने ये ट्वेंटी क्वेश्चन
तो हमने स्टार्टिंग में ट्वेंटी क्वेश्चंस देखे। चलिए अब हम फिर से नेक्स्ट ट्वेंटी क्वेश्चन जो है वो देखने वाले हैं और आप बताइएगा लास्ट में ज़रूर कि आपने इनमें कितना स्कोर किया। तो चलिए शुरू करते हैं क्लास।
और देखते हैं पहला question, a man goes door to door posing as a goldsmith. एक जो आदमी है सुनार बन, सुनार बनकर घर घर जाता है। He promise to bring back the glitter on the dull gold ornament. वह पुराने सोनों के गहनों पर चमक वापस लाने का वादा करता है, जैसे पहले हुआ करता था औरतों से बोला जाता है कि लाइए अपने गोल्ड को चमकवा लीजिए, लेकिन वहाँ पर क्या करता है ना, वो हेरा फेरी करता है। जैसे ही वो बैंगल को उसमें अपने पास जो उसका होता है एक जो भी उसका सॉल्यूशन होता है उसके पास, जैसे ही उस पर्टिकुलर सॉल्यूशन में वो बैंगल डालता है तो वो क्या होता है, बैंगल जो है वो तो चमक जाती है, उसको वो तो स्पार्कल हो जाती है, चूड़ियाँ तो चमक जाती हैं, लेकिन उसका भार जो है वो कम हो जाता है। तो कहीं ना कहीं जो सोना है वो उसमें से निकलकर जो है उस सॉल्यूशन में चला गया, तो कहीं ना कहीं वो ठगी कर रहा है। तो जो सॉल्यूशन उसके पास था जिसके थ्रू ऐसा हो रहा था, तो वो सॉल्यूशन यहाँ पर हमें बताना है, क्योंकि आपको पता है गोल्ड जो है वो फ्री स्टेट में पाया जाता है, वो रिएक्ट नहीं करता।
तो एक ऐसा कैसा सॉल्यूशन बनाया गया कि जिसमें वो रिएक्ट कर गया, तो वो जो सॉल्यूशन होता है याद रखेंगे वो होता है mixture of concentrated hydrochloric acid और कॉन्सेंट्रेटेड नाइट्रिक एसिड, जिसे हम एक्वारेजिया भी बोलते हैं। और कभी-कभी इनका रेशो भी हो सकता है जो आपसे पूछ लिया जाए, तो ये थ्री रेशो वन में होते हैं और इनको एक्वारेजिया बोला जाता है, जिसमें क्या होता है ये इतना हाई सॉल्यूशन होता है कि इसमें गोल्ड भी जो है वो रिएक्शन कर जाता है। तो ऑप्शन नंबर थ्री जो है वो यहाँ पर आंसर है। और भी तरीके से इसका रेशो भी हो सकता है, आगे कभी पूछ लिया जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन सेकंड है, doctor prescribe a medicine to treat hyper acidity, the main ingredient of the medicine is. A doctor अति अम्लता के उपचार करने हेतु एक दवाई देता है, तो इस दवाई का मुख्य घटक क्या होगा? चलिए बताइए क्या होगा यहाँ पर आंसर। देखिए जब मैंने आपको बहुत पहले कंटेंट के सारे कराए थे 2011 से 19 के क्वेश्चन, तो उनमें गलत बता दिया था, लेकिन एक्चुअली में बाद में मैंने फिर उसमें कमेंट में बोल भी दिया था, यहाँ पर जो आंसर होगा वो होगा आपका अ, अ, अमोनियम हाइड्रोक्साइड। जब भी हाइड्रोक्साइड की बात आ जाएगी तो वहाँ पर वो बेस होगा, क्योंकि पेट में एसिडिटी हो जाती है तो हमें बेस की ज़रूरत होगी, तो वहाँ पर अमोनियम हाइड्रोक्साइड जो है वो यहाँ पर आंसर हो जाएगा। बाकी मोस्ट ऑफ द टाइम जो है वो मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड ऑप्शन में देखने को मिलेगा, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड। तो अगर मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड ना हो M G O H two, तो एल्युमिनियम हाइड्रोक्साइड भी जो है वो हाइपर एसिडिटी के काम करेगा। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट जो है वो यहाँ पर सही है। Next question third, the inner surface of the food can are coated with the tin not with the zinc because. भोजन के जो डिब्बे होती है उसकी जो आंतरिक सतह होती हैं वो टिन के साथ लेपित की जाती है, ना कि जस्ते के साथ। क्योंकि क्यों की जाती हैं? क्योंकि आपको पता होना चाहिए जिंक ज़्यादा रिएक्टिव होता है एज कंपेयर टू टिन, इसीलिए जो फूड की इनर सरफेस है वो टिन से कोटेड करी जाती है क्योंकि वो कम रिएक्टिव है, ताकि जो खाना है वो मेटल के साथ रिएक्ट ना करे और कोई हार्मफुल सब्सटेंस वहाँ पर ना बनाए। इसलिए जिंक की ज़रा हम जिंक की जगह हम उसको किससे कोटेड करते हैं? टिन से कोटेड करते हैं। क्यों? क्योंकि टिन रिएक्टिविटी टेबल में जब आपने याद करी होगी तो उसमें आपने देखा होगा वो जिंक से नीचे आता है, तो वो कम रिएक्टिव है। तो यहाँ पर आंसर होगा आपका option number second. Next question देखते हैं fourth, the thumb of the human move from move more freely than other finger due to the presence of. मनुष्य का जो अंगूठा होता है बाकी उंगलियों की अपेक्षा अधिक स्वतंत्रता से गति करता है, क्यों क्यों इसमें उपस्थित होता है, क्या ये हमको बताना है। कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट्स हैं जो मैं आपको बताऊंगी, लेकिन फिलहाल यहाँ पर आंसर बताइए क्या होगा। देखिए जो थंब में हमारा ज्वाइंट होता है ना वो होता है आपका सैडल ज्वाइंट। क्वेश्चन बनेगा, एकमात्र जो सैडल ज्वाइंट है वो हमारे थंब में ही देखने को मिलता है। जैसे आप घोड़े के ऊपर देखा होगा आदमी बैठता है, इस तरह की सिचुएशन में वो सैडल ज्वाइंट की तरह ही काम करता है। इस तरह से ही हमारा अंगूठा होता है, जैसे घोड़े के ऊपर आदमी हिलता रहता है, सेम वही पोजीशन में हमारा अंगूठा हिलता है, तो वो सैडल ज्वाइंट होता है। तो यहाँ पर आंसर ऑप्शन नंबर फोर है। उसके अलावा मैं एक्स्ट्रा पॉइंट में आपको ये बता देती हूँ, जब भी बॉल और सॉकेट ज्वाइंट का आएगा तो वो जो शोल्डर होते हैं हमारे और जो हमारा हिप ज्वाइंट होता है, शोल्डर आपने देखा होगा आप उसको कैसे भी घुमा सकते हैं गोल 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 करके, तो वो बॉल और सॉ-, एक सॉकेट में बॉल फिट होती है, तो वो आपका बॉल और सॉकेट ज्वाइंट के अंदर जाता है।
पाइवटल ज्वाइंट का भी क्वेश्चन एग्जाम में बन सकता है, याद रखेंगे। Joint where our neck join the head, जो हमारा हेड है और जहां पर हमारी नेक ज्वाइन होती है तो वहां पर कौन सा ज्वाइंट होता है, पाइवटल ज्वाइंट होता है, जिसमें क्या होता है आपने अपनी नेक को क्या करते हैं, आगे पीछे करते हैं, ऊपर नीचे करते हैं, और तो वो वहाँ पर पाइवटल ज्वाइंट होता है, ये भी याद रखना है, इंपॉर्टेंट है। उसके अलावा देखिए यहाँ पर ग्लाइडिंग ज्वाइंट भी दे रखा है, ये हमारे एंकल और रिस्ट में होता है। तो ये बिल्कुल क्या होता है, दो प्लेन, प्लेन ज्वाइंट भी बोलते हैं, दो प्लेन जो सतह होती है, जैसे ये देखिए दो प्लेन सतह इस तरह से क्या होती है, लगी हुई होती है, ये हमारे एंकल और रिस्ट में जो है वो देखने को मिलता है। तो यहाँ पर फिलहाल जो आपका आंसर था वो ऑप्शन नंबर फोर, फोर था। और हिंज ज्वाइंट तो हमारी जो एल्बो होती है, जैसे आपने दरवाजे में देखा सेम ऐसी हमारी एल्बो करती हैं, कोनियाँ करती हैं, ऊपर नीचे करते हैं आप उस दरवाजे की तरह, तो वहाँ पर हिंज ज्वाइन हो जाता है। तो यहाँ पर आंसर था सैडल ज्वाइंट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, fifth. A laboratory thermometer shows five small division between the making of 55 and 56 degree Celsius. This means that the thermometer can read correctly up to. एक प्रयोगशाला तापमापी 55 से 56 के बीच में पांच छोटे विभाजन जो है वो प्रदर्शित करता है। इसका तात्पर्य है कि तापमापी किस उचित रूप में पढ़ा जा सकता है। और ये क्वेश्चन पुराना है और इससे रिलेट कर कर भी 2021 में एक क्वेश्चन और बना था, इसलिए मैंने इसको फिर से कराया है। देखिए जो थर्मामीटर होता है ना उसकी रीडिंग को जैसे यहाँ 55 है और यहाँ पर छप्पन है और उन्होंने बोला उसको पांच डिवीजन में काटा गया है, तो यहाँ पर क्या रहा होगा पचपन पॉइंट टू, यहाँ पर क्या आया होगा पचपन पॉइंट फोर, यहाँ पर क्या आया होगा पचपन पॉइंट सिक्स, यहाँ पर क्या आया होगा पचपन पॉइंट आठ। इस तरह से हमने इसको पांच डिवीजन में काटा है। तो जो 2021 में क्वेश्चन बना था वो ये बना था कि जो टेम्परेचर वहाँ पर दिया है उसके राइट में दो टेम्परेचर क्या होगा, तो देखिए इसके राइट में दो टेम्परेचर क्या हो जाएगा fifty four, fifty five point four हो जाएगा। इस तरह का क्वेश्चन जो था वो 2021 में बना था। अब यहाँ पर पूछा गया, इस क्वेश्चन में क्या पूछा गया, this means that the thermometer can read correctly up to, तो यहाँ पर five fifty five, five point one तो वो रीड करेगा नहीं, फिफ्टी फाइव के बाद जो अगला उसका ब्रेक है वो कहाँ पर है, फिफ्टी फाइव पॉइंट टू पर है। It means option number three जो है वो यहाँ पर सही होगा, क्योंकि उसको पाँच डिवीज़न में काटा गया था, तो पचपन के बाद जब पाँच डिवीज़न में काटेंगे तो वो पचपन पॉइंट दो ही होगा। तो इसमें ना हमें पचपन पॉइंट एक, ना पचपन पॉइंट पाँच, ना पचपन पॉइंट पच्चीस देखने को मिलेगा, जो हमें देखने को मिलेगा वो फिफ्टी फाइव पॉइंट टू मिलेगा। तो ऑप्शन नंबर थ्री यहाँ पर सही है। Next question sixth, which of the following group of word can be correctly identify with the rhizobium. निम्न में से किस समूह, समूह को राइजोबियम के साथ सही ढंग से पहचाना जा सकता है, ये हमको बताना है। देखिए पौधों को नाइट्रोजन की ज़रूरत पड़ती है और वो नाइट्रोजन जो है वो एयर में होती है, तो एयर से पौधों तक नाइट्रोजन कैसे आती है, जब बारिश वगैरह पड़ती है तो सॉइल में नाइट्रोजन आ जाती है। जो क्या कहते हैं बहुत से पौधे होते हैं जिनकी जड़ों में एक बैक्टीरिया पाया जाता है, राइजोबियम नामक बैक्टीरिया, वो क्या करता है, नाइट्रोजन को कन्वर्ट करके पौधों तक पहुंचाने की मदद करता है। और उसी तरह से जो पौधे हैं उनमें क्या होता है, वो नाइट्रोजन चली जाती है। तो राइजोबियम बैक्टीरिया बहुत बड़ा रोल प्ले करता है पौधों को नाइट्रोजन पहुंचाने में। तो यहाँ पर क्या बोलेंगे, ये नाइट्रोजन के फिक्सेशन में, नाइट्रोजन के स्थिरीकरण में बहुत मदद करता है। ये जड़ों के नोड्यूल्स में पाया जाता है, जड़ों की ग्रंथियों में पाया जाता है। और ये किन जड़ों की ग्रंथियों में पाया जाता है, जो फलीदार पौधे होते हैं, जैसे मटर वगैरह का पौधा, लेग्यूमिनस प्लांट जो होते हैं उनकी जड़ों में पाया जाता है। तो ऑप्शन नंबर थ्री यहाँ पर जो है वो हमारा आंसर हो जाएगा। Next question, next question, question number seven, PET bottles and jars are commonly used for storing edible items. PET is very familiar form of. आमतौर पर खाद्य सामग्री को रखने के लिए पीईटी बोतलों और जारों का प्रयोग किया जाता है। तो यहाँ पर हमको बताना है ये पीईटी जो है वो क्या है। देखिए ये एक तरह का जो है वो आपका पॉलिएस्टर होता है। तो ऑप्शन नंबर सेकंड यहाँ पर सही होगा। और मैं इसका डिटेल में आपको अच्छे से एक्सप्लेन कर देती हूँ ताकि आगे कोई क्वेश्चन बने तो आप इजीली कर दें। पीईटी की तो फुल फॉर्म आपको पता होनी चाहिए, पॉलीएथिलीन टेराफेथलेट। पॉलीएथिलीन टेराफेथलेट जो है वो इसकी फुल फॉर्म होती है। ये थर्मोप्लास्टिक की कैटेगरी में आता है। देखिए यहाँ पर एक एक्स्ट्रा पॉइंट और समझाती हूँ जहाँ से क्वेश्चन बनेगा। दो तरह के प्लास्टिक होते हैं, एक थर्मोसेटिंग होता है और एक थर्मोप्लास्टिक होता है। जो थर्मोप्लास्टिक होता है ना वो इजीली मेल्ट हो जाता है, जैसे पन्नी वगैरह जो पॉलीथीन वगैरह होती हैं वो थर्मोप्लास्टिक की ही होती हैं। और जो थर्मोसेटिंग प्लास्टिक होता है वो टीवी के कैबिनेट, जो स्विच वगैरह होते हैं, जो आपके कुकर के हैंडल्स होते हैं बैकेलाइट और मेलामाइन के बने हुए, वो थर्मोसेटिंग प्लास्टिक उनमें यूज़ होता है, क्योंकि उसको हम क्या कर सकते हैं, हीट करने पर वो पिघलता नहीं है, तो वो थर्मोसेटिंग होता है। और उसके एग्जाम्पल याद रखेंगे कौन कौन से होते हैं, बैकेलाइट और मेलामाइन, वो थर्मोसेटिंग के उदाहरण होते हैं। ये पॉलीथीन, पीईटी, ये सब क्या है, ये थर्मोप्लास्टिक के उदाहरण होते हैं, जो गर्म करने पर क्या करते हैं, शेप चेंज कर लेते हैं, पिघल जाते हैं और फिर से उनको ठंडा करते हैं, फिर वही फिर गर्म करा, फिर शेप चेंज कर लेंगे, तो वो थर्मोप्लास्टिक होते हैं। तो ये भी थर्मोप्लास्टिक की कैटेगरी में आता है। और ये तो थर्मोप्लास्टिक पॉलीमर, पॉलीमर है और कौन सी फैमिली से बिलोंग करता है, ये पॉलिएस्टर फैमिली से ही बिलोंग करता है। तो ऑप्शन नंबर सेकंड यहाँ पर यूज़ हो जाएगा। और इसको जो कपड़े वगैरह होते हैं उनमें क्लोथिंग के रूप में भी यूज़ करा जाता है और साथ में कंटेनर जो होते हैं लिक्विड वगैरह के, उनको बनाने में भी यूज़ करा जाता है। तो यहाँ पर आंसर ऑप्शन नंबर सेकंड था। उसके अलावा रेयॉन के बारे में कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट्स बता देते हैं, यहाँ से क्वेश्चन बनता है। जो रेयॉन होता है ना, ये सेमी सिंथेटिक फाइबर होता है। इसको हम ऑब्टेन करते हैं कहाँ से, वुड के पल्प से। तो क्वेश्चन दो बनेंगे, रेयॉन किससे ऑब्टेन होता है, रेयॉन जो है, जो फाइबर है सेमी सिंथेटिक, ये कहाँ से ऑब्टेन होता है, ये कास्ट की लुगदी, वुड के पल्प से ऑब्टेन होता है। और एक क्वेश्चन और बनेगा कि किसे हम आर्टिफिशियल सिल्क बोलते हैं, तो वहां पर भी आंसर क्या होगा आपका, रेयॉन होगा। रेयॉन को हम आर्टिफिशियल सिल्क बोलते हैं। और ये जो एक्राइलिक होता है ये भी आपका सिंथेटिक फाइबर ही होता है। तो यहाँ पर आपको क्लियर हो गए होंगे बहुत सारे points. Next question eight, the process of converting sugar into alcohol is known as.
शर्करा को अल्कोहल में परिवर्तन करने की प्रक्रिया डैश के नाम से जानी जाती है, तो इसे हम फर्मेंटेशन बोलते हैं। और फर्मेंटेशन की खोज किसने की थी? लुइस पाश्चर ने जो है वो फर्मेंटेशन की खोज की थी। और पैस्चराइजेशन की खोज भी लुइस पाश्चर ने ही की थी। पैस्चराइजेशन में क्या होता है, हम दूध को बहत्तर डिग्री पर गर्म करते हैं पंद्रह सेकंड के लिए, मोस्टली यही प्रोसेस होता है, तो इसकी खोज भी लुइस पाश्चर ने ही की थी। तो ऑप्शन नंबर थ्री यहाँ पर हमारा आंसर है। Next question ninth, if the frequency of vibration of the body is decrease and its amplitude increase then, यदि किसी वस्तु की कंपनों की आवृत्ति घटती है और उसका आयाम बढ़ता है तो क्या होगा? आपको पता है जैसे जैसे फ्रिक्वेंसी घटेगी तो पिच भी घटेगी और जैसे जैसे एम्पलीट्यूड बढ़ेगा वैसे वैसे लाउडनेस भी बढ़ेगी। तो ऑप्शन नंबर फोर जो है वो हमारा यहाँ पर आंसर होगा। और एक इंपॉर्टेंट पॉइंट जो है वो आपको याद रखना होता है क्या, कि जो लाउडनेस होती है वो एम्पलीट्यूड के स्क्वायर के प्रपोर्शनल होती है। क्वेश्चन बनेगा loudness is directly proportional to amplitude का स्क्वायर, तो ये भी उनका एक रिलेशन होता है जो आपको याद रखना होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर टेन, ये एक न्यूमेरिक क्वेश्चन है। बाकी कल तो मैं एक आपके लिए वीडियो लेकर ही आऊंगी जिसमें सारे न्यूमेरिक आपको एक साथ करा दिए जाएंगे। From the following table the reading of an odometer at different time of the journey are given. नीचे दी गई सारणी में यात्राओं के विभिन्न समय का ऑडोमीटर में पाठ्यांक दिया है और इसका हमें स्पीड बतानी है व्हीकल्स की, वो भी किस में, मीटर पर सेकंड में। याद रखेंगे स्पीड किस में बतानी है, जल्दी जल्दी में बच्चे यही गड़बड़ करके आते हैं, किलोमीटर पर सेकंड में जो है वो किलोमीटर प्रति घंटे में बता देंगे और पूछी यहाँ पर क्या है, मीटर पर सेकंड में पूछी है। अब देखिए जो दूरी मापने के लिए होता है, एक क्वेश्चन ये भी बन जाएगा, याद रखेंगे वो क्या होता है, वो ऑडोमीटर होता है। तो यहाँ पर आपकी जो स्पीड होती है वो क्या होती है, total distance upon total time. तो यहाँ पर टोटल टाइम हमको पता है आठ से दस घंटे की जर्नी है तो दो घंटे का टाइम है। टोटल डिस्टेंस क्या होगा, देखिए जब कार चली थी तब उसमें ये रीडिंग थी और जब कार फाइनल पहुंची तो उसमें ये रीडिंग थी किलोमीटर में। तो इन दोनों को डिफरेंस कर लेंगे, सिक्स सेवन वन टू की हम माइनस कर लेंगे सिक्स सिक्स फोर जीरो से, तो हमें पता चल जाएगा कार कितना चली है। तो ये सेवेंटी टू बन जाएगा, तो कार चली है आपका सेवेंटी टू किलोमीटर। अब अगर मैं स्पीड निकालूं तो वो हो जाएगी सेवेंटी टू अपॉन टू, है ना। और यहाँ पर जब मैं इसको करूँगी टू थ्री ज़ा सिक्स और टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, तो ये जाएगी thirty six kilometre per hour. बहुत से बच्चे जल्दबाजी में आंसर कर देंगे ऑप्शन नंबर फोर। यहाँ पर किलोमीटर पर घंटे में नहीं पूछा है, आंसर मीटर पर सेकंड में पूछा है। और इस थर्टी सिक्स को मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करने के लिए फाइव अपॉन एटीन से इसको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, एटीन टू ज़ा थर्टी सिक्स और फाइव टू ज़ा टेन, तो आंसर हो जाएगा ten metre per second. It means option number one जो है वो यहाँ पर सही है। Next question eleventh, you are provided with a concave mirror, concave lens, convex mirror, convex lens. To obtain the enlarge image of the object you may either use. अगर हमें विवर्धित प्रतिबिंब चाहिए तो हमें कौन से लेंस या मिरर का प्रयोग जो है यहाँ पर करना चाहिए। तो देखिए आपको बताया था मैंने बहुत ही अच्छे से, जो कॉनकेव मिरर होते हैं उनमें जब हम बहुत पास में जाते हैं तो इमेज बड़ी और वर्चुअल हो जाती है। सेम उसी की तरह कौन का, कौन काम करता है, कॉन्वेक्स लेंस भी वही काम करता है। तो आंसर हो जाएगा आपका option number D.
Next question twelfth, which of the following statement is true about endemic species. विशेष क्षेत्रीय स्पीशीज के विषय में नीचे दिया गया कौन सा कथन सही है, बताइए यहाँ पर क्या कथन सही होगा। देखिए यहाँ पर जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका option number three, they are found exclusively in specific habitat. ये केवल विशिष्ट आवास में ही पाई जाती हैं और ऐसी स्पीशीज को ही हम एंडेमिक स्पीशीज कहते हैं। जैसे कुछ पर्टिकुलर ज्योग्राफिकल एरिया में ही वो जीव जंतु जो हैं या फ्लोरा फौना जो है वो वहाँ पर पाए जाते हैं। जैसे काजीरंगा में जो है कहते हैं एक सींग वाला गेंडा, तो वो पर्टिकुलर वहीं पर पाया जाता है, तो वो एंडेमिक स्पीसीज होती है। और एंडेंजर्ड स्पीसीज वो होती हैं जो संकटापन्न प्रजाति हैं, जो संकट में हैं, हो सकता है फ्यूचर में क्या हो जाए, वो विलुप्त हो जाए, समाप्त हो जाए, तो वो संकटापन्न प्रजाति होती है। और ये सारा डेटा कहाँ रखा जाता है, वो रेड बुक में रखा जाता है। तो याद रखेंगे क्वेश्चन बन जाता है किस बुक में इन सब चीज़ों का डेटा रखा जाता है कि कौन सी प्रजाति समाप्त होने वाली है, एंडेंजर्ड स्पीसीज, वो सारा डेटा हमको रेड बुक में जो है वो देखने को मिलता है। Next question thirteen, which one of the following set is the combination of organ of human digestive system that do not carry out any digestive function. निम्न में से मानव पाचन तंत्र के भागों में से संयोजक का वह कौन सा समुच्चय है जो कोई पाचन कार्य नहीं करता, जहां पर हमारा कोई भी डाइजेस्टिव फंक्शन नहीं होता। तो बताइए क्या आंसर होगा। देखिए यहाँ पर आंसर होगा ऑप्शन नंबर टू। ये जो आपका इसोफेगस होता है, ग्रासिक होती है, उसका काम क्या होता है, खाने को गले से स्टमक तक लेके जाना। तो यहाँ पर कोई भी डाइजेस्टिव फंक्शन नहीं हो रहा। जो लार्ज इंटेस्टाइन होती है, वृद्धांत जिसे हम कहते हैं, बड़ी आंत कहते हैं, वहाँ पर भी कोई डाइजेस्टिव फंक्शन नहीं होता, क्योंकि सारे डाइजेस्टिव फंक्शन जो है वो आपके स्टॉल स्मॉल इंटेस्टाइन में, छोटी आंत में ही क्या है आपके कवर हो जाते हैं। और रेक्टम जो होता है वो मलाशय होता है, जहाँ एनस के नीचे वाला हिस्सा, जहाँ से जो वेस्ट मटेरियल है बॉडी से बाहर होता है, तो वहाँ पर भी कोई डाइजेस्टिव फंक्शन नहीं होता। तो आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी। और याद रखेंगे हमारी बॉडी का सबसे बड़ा ग्लैंड कौन सा होता है, वो हमारा लीवर जो होता है वो सबसे बड़ा ग्लैंड होता है। सबसे बड़ी ग्रंथि जो होती है वो लीवर ही होती है। और लीवर में कौन कौन से विटामिन जो है स्टोर रहते हैं, जो फैट विटामिन होते हैं वो लीवर जो है अपने अंदर स्टोर कर कर रखता है। ए डी ई के, ये सारे विटामिन फैट जो लीवर है उसके अंदर स्टोर होते हैं। लीवर के अंदर क्या होता है, लीवर क्या सीक्रेट करता है, बाइल। और वो बाइल टेम्पररी कहाँ यूज स्टोर होता है, गैल ब्लैडर में। और वो गैल ब्लैडर अगर निकाल दिया जाता है तो जो स्टमक, जो स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर फैट है वो कंप्लीटली डाइजेस्ट वहाँ पर नहीं हो पाएगा। बहुत सारे एक्स्ट्रा पॉइंट भी आपको बता दिए हैं। Next question fourteen, given below are the step to test the presence of protein in a food item. These steps are not in a correct sequence. खाद्य पदार्थ में प्रोटीन की उपस्थिति का परीक्षण करने के लिए कुछ चरण दिए हैं, कौन सा चरण सही क्रम में नहीं, यहाँ पर सही क्रम नहीं दिया है, तो हमें सही स्टेप ऑफ जो सीक्वेंस है वो यहाँ पर बताना होगा। देखिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, अ, सबसे पहले पेस्ट बनाएंगे किसका, जो हमारे पास खाना है जिसके ऊपर हमें टेस्ट करना है कि उसमें प्रोटीन है या नहीं, तो बी पहले आएगा। उसके बाद हम क्या करेंगे, small quantity of food item को टेस्ट ट्यूब में डालेंगे और उसके बाद दस बूंद पानी डालेंगे और उसको शेक करेंगे। उसके बाद हम क्या करेंगे, उसके बाद हम उसमें two drop of copper sulphate डालेंगे।
और फिर लास्ट में सबसे सी करेंगे, फिर बाद में 10 बूंद कास्टिक सोडा की जो है वो उसमें डाली जाएंगी। तो यहाँ पर जो सही सीक्वेंस होगा बी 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 हो जाएगा, फिर ए आ जाएगा, फिर डी आएगा और फिर सी आएगा, मतलब ऑप्शन नंबर सेकंड जो है वो यहाँ पर सही होगा। याद रखेंगे पहले दो बूंद कास्टिक सोडा की जा-, डाली जाती है, कॉपर सल्फेट की जो है सो दो बूंद, सॉरी दो बूंद जो है पहले कास्टिक सोडा की नहीं कॉपर सल्फेट की, दो बूंद कॉपर सल्फेट की डाली जाती हैं और उसके बाद लास्ट में दस बूंद जो है वो कास्टिक सोडा की जो है वो डाली जाती हैं। उसके बाद उसमें टेस्ट होता है, अगर वॉयलेट कलर उसमें आ जाता है तो वहाँ पर हम टेस्ट करके बता देते हैं कि जो सब्सटेंस है उसमें क्या था, उसमें प्रोटीन था। Next question 15, the reason of sea breeze is, जो समुद्र समीर होते हैं उसका क्या कारण होता है। देखिए सी ब्रीज ठंडी ठंडी हवाएं जो बीचेस के किनारों पर चलती हैं, जो बीच के पास घर होते हैं, बेसिकली उसे ही हम क्या बोलते हैं, सी ब्रीज बोलते हैं। अब देखिए होता क्या है, तो आंसर यहाँ पर जो होगा वो मैं पहले आंसर बता देती हूँ, वो ऑप्शन नंबर 1 होगा। दिन के समय में जो लैंड होते हैं वो ज़्यादा गर्म हो जाते हैं देन द सी। होता क्या है, ये सी है सपोज और ये आपका लैंड है, तो दिन के समय में ये जो लैंड है ना वो जल्दी गर्म होता है, जल्दी गर्म होने से यहाँ की हवा जो है वो ऊपर उठ जाती है। अब जब एयर ऊपर उठ गई है तो यहाँ पर स्पेस खाली हो गया है, तो इस जगह को फिल करने के लिए जो सी की एयर है वो लैंड की तरफ आती है। जब सी की एयर लैंड की तरफ आती है तो इसे हम दिन के समय क्या बोलते हैं, सी ब्रीज बोलते हैं। तो ऑप्शन नंबर 1 यहाँ पर जो है सही होगा। लेकिन रात के समय क्या होता है, जो सी का वाटर होता है ना वो कूल डाउन मोर स्लोली, जो सी का पानी है वो, वो जल्दी ठंडा नहीं होगा एज कंपेयर टू लैंड। अब जब लैंड जो है वो यहाँ पर जो लैंड है वो जल्दी ठंडा हो जाता है और सी यहाँ पर जल्दी ठंडा नहीं होता, तो फिर यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर गर्मी रहेगी, गर्मी रहेगी तो यहाँ की एयर जो है ऊपर उठेगी, यहाँ पर स्पेस खाली हो जाएगा। तो रात के समय जो लैंड से ठंडी ठंडी हवाएं हैं वो वापस सी की तरफ आती हैं, तो वो आपका क्या हो जाता है, लैंड ब्रीज हो जाता है जो रात के समय होता है। यहाँ पर लिखा भी है मैंने स्पेशल पॉइंट में आपको बता दिया है। सी ब्रीज जो होता है ये क्या होता है, दिन के समय मैंने पूरा भी एक्सप्लेन किया था वही प्रोसीजर, तो उसमें जो समुद्र से आने वाली, जो सी से आने वाली हवाएं होती हैं वो क्या होती हैं, वो सी ब्रीज होती हैं। और जो रात के समय थल समीर, जो लैंड से जाने वाली हवाएं होती हैं, स्थल की ओर से ठंडी वायु समुद्र में जो बहती है वो आपकी क्या होती है, वो आपकी लैंड ब्रीज होती है। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो आपको याद रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन 16, ये बहुत बार करा दिया, मुझे नहीं लगता अब इसमें कभी भी कोई गलती होगी। प-, फ्लावर के रिप्रोडक्टिव पार्ट में दो पार्ट होते हैं, पार्ट ऑफ स्टेमन जो मेल का होता है और पार्ट ऑफ पिस्टल जो फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट होता है। स्टेमन के अंदर दो चीज़ आती हैं, एंथर और फिलामेंट, और जो फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट होता है जिसे हम स्त्री केसर बोलते हैं उसमें आते हैं क्या, ओवरी, स्टिग्मा, स्टाइली। तो ऑप्शन नंबर 1 जो है यहाँ पर सही ग्रुप जो है वो रिप्रेजेंट करेगा। Next question 17, which fuel has the highest calorific value from among the following. निम्न में से किस ईंधन में ऊष्मीय मान सबसे अधिक है। पहले टेबल को देखे बिना कोशिश करनी है सॉल्व करने की। देखिए यहाँ पर जो आंसर होगा हाईएस्ट कैलोरिफिक वैल्यू वो हमें एलपीजी में देखने को मिलेगी, लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस। ये टेबल पूरी एनसीईआरटी में दी है कैलोरीफिक वैल्यू की। यहाँ पर सबसे ज़्यादा कैलोरीफिक वैल्यू जो होती है वो हाइड्रोजन की होती है, जो अप्रॉक्स डेढ़ लाख होती है। फिर उसके बाद बायोगैस की, फिर एलपीजी, फिर सीएनजी, और ये जो पेट्रोल, केरोसिन और डीजल हैं इनकी समान होती हैं पैंतालीस हज़ार। काउ डंग की बहुत कम होती है। कैलोरीफिक वैल्यू जितनी हाई होगी उतनी ही जल्दी जो है वो सब्सटेंस जो है वहाँ पर हीटअप करेगा, कंबस्चन करेगा। तो देखिए कैलोरीफिक वैल्यू का एसआई यूनिट भी यहाँ दे रखा है किलो जूल पर केजी। तो फिलहाल इस ऑप्शन में जो आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर फोर होगा। पूरी टेबल आप अच्छे से याद करके जाइएगा, थ्योरी में सब अच्छे से पढ़ाया है, याद रखेंगे। Next question eighteenth, if we add a handful of garden soil to a beaker filled three quarter with water, stir the content with a stick to dissolve the soil and let it stand undisturbed for some time. We observe different layer. तो, तो हमें यहाँ पर जो ऑर्डर है वो बताना है from bottom to the top. आप क्या करें, किसी तीन चौथाई जल से भरे बीकर में एक मुट्ठी भर बगीचे की जो मृदा है, मिट्टी है, मिलाएं और उसे अच्छे से हिलाना है और उसके बाद उसको कुछ समय के लिए रख देना है। प्रेषण में आप ये पाएंगे कि वहाँ पर क्या होंगी कि बीकर में कुछ परतें बन जाएंगी। तो जो परतों का सही क्रम होगा क्या होगा, तली से शीर्ष की ओर, वो हमको यहाँ पर बताना है। तो जो तली से सबसे नीचे देखिए सबसे भारी चीज़ वो क्या होगी, कंकड़, ग्रेवल्स जो है वो इकट्ठे हो जाएंगे। उसके बाद उसके बाद दूसरा नंबर किसका आएगा, वो सैंड का आ जाएगा, क्योंकि सैंड जो है क्ले से जो है ज़्यादा भारी होती है, उसके जो कण होते हैं ज़्यादा भारी होते हैं। क्ले जो आपकी मृ-, मृत्तिका है, जो चिकनी मिट्टी है, वो उससे ऊपर होगी, उस सबसे ऊपर पानी होगा और पानी के ऊपर क्या होगा, ह्यूमस होगा, जो उसमें कूड़ा कचरा होगा, पत्ती के जो होंगे, वो सारी चीज़ें जो हैं ऊपर पानी में तैर रही होंगी, जो कि हमारी ह्यूमस कहलाएंगी। तो ऑप्शन नंबर फोर जो है वो यहाँ पर सही सीक्वेंस हो जाएगा। Next question nineteen, given are the below some organism. नीचे कुछ जीव दिए हैं और इन परजीवियों का, इसमें हमें जो परजीवी हैं उनका सही जो है बताना है कि कौन से यहाँ पर जो ऑर्गेनिज्म है वो पैरासाइट के कैटेगरी में क्लासिफाइड करे गए हैं। पैरासाइट कौन से होते हैं, जो दूसरों पर डिपेंडेंट होते हैं, अपने भोजन के लिए होस्ट पर डिपेंडेंट होते हैं। जैसे सिर में जूं वगैरह हो जाती हैं, खटमल वगैरह होते हैं, बेड बग्स होते हैं, ये सारे क्या होते हैं, ये सब आपके पैरासाइट की कैटेगरी में आते हैं। तो यहाँ पर हमें पैरासाइट ही छांटने हैं। तो जो लाइस हो जाएगा, फिर हमारा जो कॉस्कुटा होती है जिसे हम अमर बैल बोलते हैं, एनसीईआरटी में पूरा पढ़ाया गया है इसके बारे में, तो वो भी क्या है आपकी पैरासाइट ही होती है, पेड़ों पर लटकी रहती हैं ये बेलें। ये तो पेड़ जो होते हैं उनके लिए होस्ट की तरह काम करता है और उनसे ये क्या करती हैं, अपना पोषक जो है वो लेती हैं। बेड बग जो हो गए आपके, खटमल जो हो गए, और जो आपकी जोक होती है, लीच होती है, ये सारे के सारे क्या हैं, ये आपके पैरासाइट ही हैं। तो B E F H, B E F H option number second में मिलता है, तो ये हमारा यहाँ पर आंसर होगा। एल्गी जो होता है ये ऑटोट्रॉप्स होते हैं, ऑटोट्रॉप्स वो जो खाना अपना स्वयं बनाते हैं। मशरूम जो है वो आपके सैप्रोफाइट्स की कैटेगरी में आता है, जो मृत जीवों पर डिपेंड होते हैं, वो सैप्रोफाइट्स होते हैं। अगर मैं बात करूं लाइकेन की, इसी से हमें क्या मिलता है, लिटमस पेपर। जो हमारा लिटमस पेपर होता था नीला लाल का, वो लिटमस पेपर हमें किससे मिलता है, वो लाइकेन से मिलता है। और ये लाइकेन कहाँ होता है, पेड़ों की छालों में देखने को हमें ये लाइकेन मिलता है। और ये लाइकेन क्या शो करता है, ये सिम्बायोटिक रिलेशनशिप शो करता है, क्योंकि इसमें दो ऑर्गेनिज्म का कॉम्बिनेशन होता है, एक फंगस और एक होता है आपका एल्गी। ये जो फंगस है और ये जो एल्गी है ये एक साथ रहते हैं, ये दोनों एक दूसरे की मदद करते हैं, एक खाना देता है और एक जो है अदर पोषक जो चीज़ें होती हैं वो इसको प्रदान करता है। तो लाइकेन जो होता है वो सिम्बायोटिक रिलेशनशिप का उदाहरण होता है, जिसमें फंगाई और एल्गी जो होते हैं वो एक साथ दो ऑर्गेनिज्म जो हैं एक दूसरे को मदद करते हैं। ठीक है, तो यह ये सारे पॉइंट्स एक्स्ट्रा में हैं जो आपको याद रखनी है। Next question twenty, light is falling on the surface S one, S two and S three shown below. आरेख में दर्शाए गए अनुसार एस वन, एस टू और एस थ्री पृष्ठों पर प्रकाश गिर रहा है। The surface on which the angle of incident is equal to the angle of reflection, वो हमको बताना है पृष्ठ जहां आपतन कोण और परावर्तन कोण बराबर होगा। देखिए ये सरफेस स्मूथ है और ये दोनों रफ सरफेस हैं। <coughs> भले ही चाहे सरफेस स्मूथ हो चाहे रफ हो, जो लाइन आई है जिस दिशा से उसका एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन ऐसे होगा। सपोज लाइन ऐसे टेढ़ी इस तरह इस तरह से आई तो ऐसे होगा। मतलब एंगल ऑफ इंसिडेंट और एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन चाहे सरफेस स्मूथ हो या रफ हो वो हमेशा बराबर ही होता है। तो ऑल थ्री केसेस में एंगल ऑफ इंसिडेंट और एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन जो है वो बराबर होगा। अब यहाँ पर देखिए ये ऐसे, ये ऐसे, ये ऐसे, तो ये एक पॉइंट पे मिल जाएंगे तो यहाँ इमेज फॉर्म हो जाएगी। स्मूथ सरफेस में जो है वो प्रतिबिंब जो है वो देखने को मिलता है। लेकिन अब इस केस में देखिए ये ऐसे आई तो यहाँ पर इसका जो एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन होगा वो ऐसे होगा। अब ये ऐसे है तो इसका एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन ऐसे बदल जाएगा। अब ये ऐसे है तो इसका एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन ऐसे हो जाएगा। तो यहाँ पर कोई भी प्रतिबिंब जो इमेज है वो प्राप्त नहीं की जा सकती, कहाँ, खुरदुरे सरफेस पे। लेकिन जो प्लेन सरफेस होता है, जो स्मूथ सरफेस होता है, वहाँ पर जो है वो आपका प्रतिबिंब बन पाता है। ये क्वेश्चन भी बनता है कि क्या खुरदरे सरफेस पर आपका प्रतिबिंब बन पाएगा? नहीं, वहाँ पर कोई इमेज जो है वो फॉर्म नहीं होगी। लेकिन चाहे सरफेस प्लेन है या खुरदुरा है, एंगल ऑफ इंसिडेंट और एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन जो है वो हमेशा ही बराबर होगा।
फोर्टी क्वेश्चन हमने कवर कर लिए। चलिए अब आगे के नेक्स्ट ट्वेंटी क्वेश्चन हम देखते हैं और देखते हैं किस तरह के क्वेश्चन जो है एग्जाम में बने और कितना स्कोर आप जो है यहाँ पर कर रहे हैं। बहुत ही ध्यान से क्वेश्चनों को आपको करना है, पॉज करके कोशिश करनी है एक तरह से कि एग्जाम है और उसी के अकॉर्डिंग आपको क्वेश्चन जो है यहाँ पर सॉल्व करने हैं।
टेस्ट का पहला question, in our mouth the arrangement of different type of teeth from front to back is. हमारे मुख में विभिन्न प्रकार के दांतों का आगे से पीछे की ओर जो क्रम है वो यहाँ पर बताना है। पहले देखिए ये आंसर देखे बिना आप बताइए यहाँ पर क्या जो आंसर होगा, देखिए यहाँ पर आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी। देखिए सबसे पहले जो आते हैं वो इंसीजर आते हैं, जिन्हें हिंदी में कृंतक बोलते हैं, फिर आपके कैनाइन आते हैं, फिर प्रीमोलर होते हैं और लास्ट में आपके मोलर होते हैं। यहाँ पर एक्स्ट्रा पॉइंट में मैं आपको बता देती हूँ, जो इंसीजर होते हैं ये कटिंग और बाइटिंग के लिए होते हैं। ये खाली एक जॉ की बात करें, एक जबड़े की बात कर रहे हैं, एक जबड़े में चार इंसीजर होते हैं, लेकिन हमारे दो जबड़े होते हैं, दो जॉ होते हैं, तो कुल मिलाकर इंसीजर जो हैं वो हमारे आठ हो जाएंगे। अब क्वेश्चन कैसे भी बन सकता है, हो सकता है वो एक जॉ में पूछ ले कितने इंसीजर हैं तो चार आंसर होगा, और टोटल नंबर ऑफ इंसीजर पूछेगा तो वहां पर आठ हो जाएगा। सेम ऐसी जो कैनाइन होते हैं, जो हमारे नोकीले दांत होते हैं, वो एक जॉ में दो होते हैं, लेकिन टोटल की बात करी जाए तो वो हमारे चार हो जाते हैं। प्री मोलर की बात करें, ये हमारे बेसिकली च्यूइंग जो हम चबाते हैं उसमें मदद करते हैं प्री मोलर, और ये एक दांत में चार, मतलब एक जॉ में चार होते हैं, और कुल मिलाकर ये भी हमारे कितने होते हैं, आठ होते हैं। और मोलर जो पीछे के दांत होते हैं ये भी च्यूइंग और ग्राइंडिंग में ही मदद करते हैं, और ये एक जॉ में छः होते हैं, और कुल मिलाकर कितने हो जाएंगे, बारह। और इस तरह से जो हमारे टोटल टीथ हैं वो मिल जाते हैं। तो यहाँ पर आंसर था आपका option number second. Next question second, select the true statement from the following. निम्न में से सत्य कथन जो है वो हमको पहचानना है। चलिए बताइए यहाँ पर क्या सत्य कथन होगा। देखिए यहाँ पर जो सत्य कथन है, ट्रू स्टेटमेंट है, वो ऑप्शन नंबर सी है। बेकेलाइट और melamine are both thermosetting plastic, ये दोनों ही थर्मोसेटिंग प्लास्टिक के उदाहरण हैं। क्वेश्चन बनेगा प्लास्टिक में, प्लास्टिक में बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि दो तरह की प्लास्टिक होती है, प्लास्टिक होती है सॉरी, एक होती है थर्मोप्लास्टिक और एक होती है आपकी थर्मोसेटिंग। ठंड इतनी हो रही है कि बोलने में ना गड़बड़ हो जा रही है, तो प्लीज़ उसको थोड़ा माइंड मत करिएगा। एक होता है आपका थर्मोप्लास्टिक। देखिए जो थर्मोप्लास्टिक होती है ना वो प्लास्टिक हीट करने पर पिघल जाती है, जिसके एग्जांपल पीईटी, पॉलीथीन ये सब होते हैं। थर्मोसेटिंग प्लास्टिक वो होती है जो आसानी से नहीं पिघलती हीट करने पर भी, जैसे जो टीवी के कैबिनेट होते हैं, आपने जो कुकर होगा, कुकर का हैंडल जो होता है वो बेकेलाइट का ही बना हो, बना होता है। और ये किस कैटेगरी में आते हैं, ये थर्मोसेटिंग प्लास्टिक के अंदर ही आते हैं। तो ऑप्शन नंबर थ्री यहाँ, थ्री यहाँ पर सही था। थर्ड क्वेश्चन देखते हैं, the air near a heat source get hot and rise, the air from the inside come in to take it place, this is the way in which the air get heated by oil heater, this process is called. हवा उष्मा का स्रोत, स्रोत के समीप में गर्म हो जाती है तथा ऊपर उठ जाती है। आपको पता है, जैसे मैंने लैंड ब्रीज और सी ब्रीज में भी बताया था, जब हवा गर्म होती है तो वो ऊपर उठ जाती है। मॉक टेस्ट टू में देखा था हमने, हवा जो है पशुओं से आकर, मतलब दूसरी जब जब हवा गर्म हो गई और ऊपर उठ गई तो उसका स्थान लेके दूसरी स्थान लेने के लिए दूसरी जो है एयर के जो पार्टिकल्स हैं वो आएंगे। इस प्रकार हवा तेल हीटरों में गर्म होती है। तो यह कौन सी प्रक्रिया है, कौन सा वे है हीट ट्रांसफर का बताइए कौन सा वे है, यहाँ पर आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी। इसे हम बोलते हैं कन्वेक्शन, संवहन। देखिए यहाँ पर समझिए एक्स्ट्रा पॉइंट में हीट के थ्री वे होते हैं ट्रांसफर करने के। पहला होता है आपका कंडक्शन, जिसे हम चालन विधि बोलते हैं। कंडक्शन में आपने देखा होगा जैसे चम्मच को अगर आप किसी गर्म चीज़ के पास लेके जाएंगे तो पहले उसका आगे का हिस्सा गर्म होगा और फिर पीछे का हिस्सा भी गर्म हो जाएगा। तो उसमें क्या हो रहा है, जनरली वो हमें सॉलिड में देखने को मिलती है। तो जो पार्टिकल है उन्होंने पहले पार्टिकल ने दूसरे पार्टिकल पर हीट ट्रांसफर की, फिर ऐसे इसी तरह से एंड तक जो है वो हीट पास हो जाती है। जैसे सॉलिड में जो है वो हमें कंडक्शन के थ्रू हीट ट्रांसफर देखने को मिलती है। दूसरा मेथड ये होता है कन्वेक्शन। इसमें क्या होता है, जैसे आपने गैस पर पानी रखते हैं तो आप ये देखते हैं ऊपर का पानी जो है वो ठंडा रहता है और नीचे का पानी थोड़ा गर्म हो जाता है। वहाँ पर क्या होता है, जब नीचे का पानी गर्म होता है तो उसके एयर पार्टिकल ऊपर आ जाते हैं और फिर वो नीचे जाते हैं। तो इस तरह से पूरा पानी गर्म होने में टाइम लगता है। तो वहाँ पर जो पार्टिकल का जंप हो रहा है ऊपर नीचे, वो आपकी कौन सी विधि है, कन्वेक्शन विधि है। और रेडिएशन विधि जो ये वो विधि है जिसमें हमें किसी मीडियम माध्यम की ज़रूरत नहीं होती। जैसे लाइट अर्थ तक आ रही है तो वहाँ कौन सा वे है, वहाँ रेडिएशन जो है उसके थ्रू हो रहा है, तो उसे हम विकिरण बोलते हैं। तो तीन वे होते हैं हीट ट्रांसफर के। यहाँ पर आंसर क्या था, option number C. Next question, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एवरेज स्पीड से, औसत चाल से एक क्वेश्चन आपको अपने एग्जाम में देखने को मिलेगा, तो ध्यान से इसको देख लीजिएगा। Myra cycle to to a friend house five kilometre away to deliver the packet. She goes at the speed of twelve kilometre per hour and return at the speed of eight kilometre per hour. तो हमें यहाँ पर उसकी एवरेज औसत चाल जो है समस्त यात्रा की, होल ट्रिप की जो है वो यहाँ पर बतानी है। तो एवरेज स्पीड का जो फॉर्मूला होता है याद रखेंगे, वो होता है total distance upon total time, कुल दूरी बटे कुल समय। अब देखिए जो मायरा है वो पाँच किलोमीटर का डिस्टेंस कवर करने जाती है, एक पैकेट को डिलीवर करती है, पैकेट को डिलीवर करती है और फिर वापस जो है आ जाती है। तो देखिए वो पाँच किलोमीटर गई और पाँच किलोमीटर ही वापस आई, तो कुल मिलाकर उसने जो दूरी कवर की थी वो कितनी थी, दस किलोमीटर की। तो हमें टोटल डिस्टेंस तो पता चल गया कितना है, दस किलोमीटर। अब अगर मुझे टोटल टाइम पता चल जाए तो मैं अपनी एवरेज स्पीड के फॉर्मूले में दोनों चीज़ें रखकर जो है अपनी एवरेज स्पीड औसत चाल जो है वो निकाल लूँगी। टोटल टाइम क्या निकालेंगे, कैसे निकालेंगे, जाते हुए जाते हुए कितना टाइम लगा प्लस आते हुए कितना टाइम लगा, तो हमारा कुल समय जो है वो निकल कर आ जाएगा। देखिए टाइम का फॉर्मूला क्या होता है, जैसे स्पीड का क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन टाइम। अगर मैं टाइम को ऊपर ले जाऊं तो उसका फॉर्मूला क्या हो जाएगा, डिस्टेंस अपॉन स्पीड, सिंपल। तो डिस्टेंस तो दोनों केस में कितना कितना है, पाँच ही है। और पहले जब वो गई तो उस समय उसकी स्पीड कितनी थी, बारह की, लेकिन जब वो वापस आई पाँच किलोमीटर के डिस्टेंस के लिए तो उस समय उसकी स्पीड कितनी हो गई, एट हो गई। तो यहाँ पर टोटल टाइम कितना हो जाएगा, एलसीएम जब आप लेंगे तो कितना आएगा नीचे, ट्वेंटी फोर, ट्वेल्व टू ज़ा ट्वेंटी फोर और टू फाइव ज़ा टेन।
एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर और थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, तो यहाँ पर कितना हो गया total time, twenty five upon twenty four. याद रखेंगे ये टोटल टाइम निकल कर हमारा आ गया। अब हम एवरेज स्पीड के फॉर्मूले में रख देंगे। टोटल डिस्टेंस हमारा कितना था, दस, टोटल टाइम यहाँ पर कितना निकल के आया, twenty five upon twenty four. अब यहाँ पर ये जो ट्वेंटी फोर है वो आपका ऊपर चला जाएगा और ये ट्वेंटी फाइव नीचे रहेगा और इसको कट करेंगे फाइव टू जा टेन, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव और ट्वेंटी फोर टू ज़ा कितना हो जाएगा, वो फोर्टी एट हो जाएगा, तो फोर्टी एट अपॉन फाइव। अब यहाँ पर इसको कट करेंगे, फाइव नाइन ज़ा फोर्टी फाइव और फाइव सिक्स ज़ा थर्टी। तो यहाँ पर जो फाइनल आंसर निकल के आया एवरेज स्पीड वो nine point six kilometre per hour हो गई। ऑप्शन नंबर वन यहाँ पर सही है। Next question fifth, there are two planet in our solar system whose speed of revolution around the sun are less than those of earth. मतलब जो अर्थ जो सन का चक्कर लगाते हैं वो कम स्पीड, उनका जो रिवॉल्यूशन टाइम है पूरा वो अर्थ के कंपैरिजन में कम होता है, मतलब अर्थ से जल्दी जो है वो सन का चक्कर लगा लेते हैं, तो उसे पूरा रिवॉल्यूशन बोलते हैं, परिक्रमण काल बोलते हैं। But their speed period of rotation are more as compare to that of earth. मतलब अपना चक्कर लगाना, जैसे पृथ्वी अपने अक्ष पर घूमती है सेम ऐसी वो अपना चक्कर जो है वो पृथ्वी से जल्दी लगा लेते हैं। सन का चक्कर तो लगाने में क्या होता है, वो सन का चक्कर जो है वो जब लगाते हैं तो उसमें लेस टाइम लेते हैं, लेकिन अपना जब वो चक्कर लगाते हैं तो उसमें वो ज़्यादा टाइम लेते हैं। तो हमें वो दो प्लैनेट बताने हैं, तो वो सबसे शुरू वाले प्लैनेट होंगे जिनका अर्थ से कम टाइम लग रहा होगा सन का चक्कर लगाने में, क्योंकि उनकी दूरी कम होगी। तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा मरकरी और वीनस। ये दो वो प्लैनेट है, बुध और शुक्र, कि जो सन का चक्कर लगाने में तो कम समय लेते हैं, लेकिन खुद का चक्कर लगाने में, खुद का रोटेशन करने में ये ज़्यादा समय लेते हैं। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर सही है। अब यहाँ पर कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट याद रखेंगे। टोटल एट प्लैनेट होते हैं, जो शुरू के चार प्लैनेट होते हैं वो आपके इनर प्लैनेट होते हैं और जो बाद के चार प्लैनेट होते हैं वो आउटर प्लैनेट होते हैं। इनर प्लैनेट में कौन कौन से जाते हैं, मरकरी, वीनस, आपका अर्थ और मार्स, और इधर जाएंगे जुपिटर, सैटर्न, यूरेनस और नेपट्यून, ठीक है। और ये जो मार्स और जुपिटर, इन दोनों को जो इनर आउटर को अलग करता है वो होती है एस्ट्रॉइड बेल्ट। एक एस्ट्रॉइड बेल्ट होती है पत्थरों की जो इनर और आउटर प्लैनेट को अलग करती है। कभी-कभी पूछ लेता है कि जो एस्ट्रॉइड बेल्ट होती है ये किन दो प्लैनेट के बीच में होती है, तो ये मार्स और जुपिटर के बीच में होती है। एक क्वेश्चन और बनता है कि जो कौन, देखिए आपको पता है पृथ्वी वेस्ट से ईस्ट की तरफ जो है वो अपना घूर्णन करती है, वेस्ट से ईस्ट की तरफ। सारे प्लैनेट ऐसे ही करते हैं, लेकिन जो दो प्लैनेट हैं एज अ एक्सेप्शन वो जो है अपना जो रोटेशन करते हैं वो क्या करते हैं, वो ईस्ट से वेस्ट की तरफ करते हैं। अगर ये क्वेश्चन बने कौन दो प्लैनेट हैं जो ईस्ट से वेस्ट, वेस्ट की तरफ रोटेशन करते हैं, तो वो होते हैं आपके वीनस और यूरेनस। याद रखेंगे कौन, वीनस और यूरेनस। तो बहुत सारे एक्स्ट्रा पॉइंट्स यहाँ पर मैंने बताए। Next question six, identify the incorrect statement from among the following. नीचे दिए गए कथन में हमको यहाँ पर गलत कथन जो है वो पहचान करना है। Motion of the earth around its axis is a periodic motion. पृथ्वी की अपने अक्ष पर गति आवृत्ति गति होती है, बिल्कुल पीरियोडिक मोशन क्या होता है, एक ही समय पर बार बार उसी चीज़ का चक्कर लगाना। तो एक ही पीरियड में जब हम बार बार एक ही चीज़ का चक्कर लगाते हैं तो वो पीरियोडिक मोशन होता है और अर्थ ऐसे ही करती है, है ना। 365 दिन में पूरा चक्कर लगाती है, चाहे अपने अक्ष का हो चाहे सन का चक्कर लगाना हो, पर्टिकुलर एक टाइम पीरियड में ही लगाती है, तो वो पीरियोडिक मोशन होगा। इनकरेक्ट स्टेटमेंट बताना था। Motion of the light is a rectilinear motion. प्रकाश की गति जो होती है सरल रेखीय गति होती है। हमें बिल्कुल सच पता है कि जो लाइट होती है वो लीनियर रेक्टिलीनियर मोशन में चलती है, सरल रेखीय गति वहां पर देखने को मिलती है। The motion of the plucked string of the sitar is a oscillatory motion. बिल्कुल दोलन गति होती है, जैसे आप स्ट्रिंग को दबाते हैं तो वो ऊपर नीचे हो जाता है, तो वो कैसा दोलन होता है आपका, ऑसिलेटरी होता है, ये भी सही है। तो गलत कथन यहाँ पर कौन सा है, वो आपका ऑप्शन नंबर डी है। All periodic motion are circular motion. सभी आवर्ती गतियां जो हैं वृत्ताकार गतियां होती हैं, ये बात यहाँ पर गलत है। जैसे पेंडुलम होता है, एक समय में इधर जाता है इधर जाता है, तो ये पीरियोडिक मोशन है, तो ये सर्कुलर थोड़ी है। और ये कह रहा है कि जितने भी पीरियोडिक मोशन होते हैं वो सर्कुलर ही होते हैं, नहीं ऐसा नहीं होता, पेंडुलम में ऐसा नहीं होता है। तो यहाँ पर इनकरेक्ट का कथन जो है वो आपका ऑप्शन नंबर फोर ही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number seven, which of the following statement is not true regarding cycle of silk worm and production of silk fibre. रेशम कीट के जीवन चक्र और रेशम फाइबर के उत्पादन के संबंध में कौन सा कथन यहाँ पर सही नहीं है, ये हमको बताना है। तो चलिए बताइए यहाँ पर कौन सा कथन सही नहीं है। यहाँ पर जो कथन सही नहीं है वो ऑप्शन नंबर सेकंड होगा, the pupa develop into caterpillar. Caterpillar से बाद में प्यूपा डेवलप होता है, ना कि प्यूपा से कैटरपिलर डेवलप होता है। तो यही जो है हमारा यहाँ पर गलत हो जाएगा। एक बार मैं रिवीजन के तौर पर आपको पूरा सिल्क वॉर्म का जो ये पूरा प्रोसेस होता है वो मैं बता देती हूँ। देखिए जो फीमेल सिल्क मॉथ होती है वो अंडे देती है, मादा रेशम कीट जो होती है वो अंडे देती है। क्या होता है, विच हैच लार्वा, जिससे क्या होता है लार्वा निकलता है, जो आपका क्या कहलाता है कैटरपिलर या रेशम का कीट कहलाता है। तो इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे। फीमेल जो मॉथ होती है वो अंडे देती है, फिर वहां से क्या निकलता है, विच हैच लार्वा, लार्वा जब हैच होता है लार्वा निकलता है, उसे ही हम क्या बोलते हैं, कैटरपिलर बोलते हैं या फिर सिल्क वॉर्म बोलते हैं। फिर क्या होता है, ये जो कैटरपिलर है वो साइज में ग्रो करता है। The size the grow in they grow in the size when the caterpillar is ready to enter the next stage of the life history called pupa. तो कैटरपिलर के बाद जो अगली स्टेज आती है वो प्यूपा की आती है, प्यूपा की स्टेज आती है। तो यहाँ पर इसी वजह से क्या था आपका सेकंड ऑप्शन जो है वो गलत था और उसे ही हम प्यूपा कहते हैं। फिर क्या होता है, it first weave a net to hold itself, अपने आप को होल्ड करने के लिए वीव करना शुरू कर देता है, अपने आप को बुनना शुरू कर देता है। उसके बाद जैसे आठ की आकृति होती है ना, इस तरह से क्या करता है, अपना जो हेड है साइड टू साइड मूव करता है। Then it swing its head from side to side in the form of figure eight, जैसे एट फिगर होती है ना, इस तरह से ये मूव करना शुरू करता है।
और इस तरह से मूव करते वक्त ये जो कैटरपिलर है जो प्यूपा की स्टेज में आ गया है, ये फाइबर सीक्रेट करता है जो प्रोटीन का बना होता है, और ये अपने आप एक बहुत अपने ऊपर क्या है, एक हार्ड कवरिंग जो है वो बना लेता है। और यही जो हार्ड कवरिंग होती है ये किसकी होती है, ये ककून की होती है। तो याद रखेंगे बाद में जो है वो ककून बन जाता है हार्ड कवरिंग का, किसके ऊपर, कैटरपिलर जो प्यूपा है उसके ऊपर। ये जो डेवलपमेंट है मॉथ का ये कंटिन्यू रहता है इनसाइड द ककून, और यही ककून को हम जो है निकाल लेते हैं और इसी से जो है हम थ्रेड बनाकर देखिए सिल्क यार्न जो सिल्क का धागा है वो ऑब्टेन होता है कहाँ से, cocoon of the silk moth. ये जो बाद में ककून बन गया था इसी से हमें जो है सिल्क का धागा जो है हम इस ककून से प्राप्त कर लेते हैं। तो ककून वाली स्टेज जो है इसमें फाइनल होती है और वहाँ से हमें जो है वो सिल्क फाइबर जो है वो मिल जाता है। तो पूरा ये प्रोसेस भी मैंने आपको यहाँ पर समझा दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं eighth, when electric current is pass through a metallic conductor amount of heat produce in the conductor depend on it. जब धात्विक चालक में विद्युत धारा प्रवाहित होती है तो चालक के उत्पादित उष्मा की मात्रा इसमें डैश पर निर्भर करती है। देखिए वो सारी चीज़ों पर निर्भर करेगी कि किस तरह का मटेरियल आप यूज़ कर रहे हैं, क्या लेंथ है वायर की और क्या थिकनेस है। देखिए मटेरियल, कुछ मटेरियल आपने देखा होगा जिनमें से हीट ज़्यादा प्रोड्यूस होती है, किन किन में हीट जो है वो कम प्रोड्यूस होगी। कुछ इलेक्ट्रिक करंट के अच्छे चालक हैं, कुछ नहीं है, कॉपर हो गए, अलग अलग एग्जाम्पल हो गए। तो मटेरियल पर डिपेंड करेगा, लेंथ पर भी डिपेंड करेगा। जैसे जैसे लेंथ बढ़ाते जाएंगे हीट जो है वो कम होती चली जाएगी। आपने देखा होगा जो जब आप वो यूज़ करते हैं हीटर वगैरह जो होते हैं, उन हीटर में आपने देखा होगा नाइ, नाइक्रोम की जो है वो फॉइल बनी होती है। वो किस लिए होती है, लेंथ को कम करने के लिए, ताकि जो हीट है वो ज़्यादा से ज़्यादा हीटर में से निकले। तो लेंथ पर भी डिपेंड करता है और थिकनेस पर भी इन्वर्सली प्रोपोर्शनल जो है वो हीट डिपेंड करती है। तो ये सारे फैक्टर डिपेंड करते हैं। तो ऑप्शन नंबर फोर यहाँ पर सही है। Next question ninth, Sarika took distilled water in a bottle and try to find whether it conduct electricity और not, which is she likely to find. Sarika जो है आंसू जल एक बोतल में लेती है और पता लगाने की कोशिश करती है कि वह विद्युत का सुचालक है या नहीं। तो आपको पता होगा जो नॉर्मल सॉल्ट वाटर होते हैं उसमें मिनरल्स होते हैं, एच प्लस आयन रिलीज होते हैं, तो वो विद्युत का चालक होता है, ना कि डिस्टिल्ड वाटर। तो ये जो आंसू जल है, डिस्टिल्ड वाटर है, इसे हम क्या बोलेंगे, पुअर कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी बोलेंगे। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर सही होगा। देखिए कोई भी चीज़ कभी प्योर इंसुलेटर के रूप में नहीं बोली जाएगी, याद रखेंगे। या तो हम उसे बोलेंगे क्या कि वो विद्युत का अच्छा चालक है, गुड कंडक्टर है, या हम ये बोलेंगे वो बैड कंडक्टर है। तभी तो हम मेटल के बारे में ये प्रॉपर्टी पढ़ते हैं, ऑल मेटल कंडक्ट इलेक्ट्रिसिटी। तो कहीं ना कहीं कुछ अमाउंट में भले ही वो पुअर कंडक्टर हो सकता है लेकिन कुछ तो है, तो इसीलिए या तो गुड कंडक्टर बोलोगे या पुअर बोलोगे। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी सही होगा, प्योर इंसुलेटर नहीं बोलेंगे। Next question time, sorry tenth, मैच करने हैं कॉलम ए और कॉलम बी को। यहाँ पर बहुत इजी क्वेश्चन है ये वाला। लैक्टोबैसिलस जो है वो आपका बैक्टीरिया है, जो कर्ड, जो दही है, दही के जमने में ये जिम्मेदार होता है। तो ए का जो फर्स्ट है उसका डी होगा, जो दो ऑप्शन में मिल रहा है। प्रोटोजोन आपको पता है, मलेरिया जो है वो प्लाज्मोडियम प्रोटोजोआ की कैटेगरी में ही आता है। तो सेकंड का आपका क्या हो जाना है, सी हो जाना है, वो हमको ऑप्शन नंबर वन में ही देखने को मिल रहा है। तो आंसर यहाँ पर ऑप्शन नंबर वन होगा। राइजोबियम के बारे में अभी पीछे बताया था, नाइट्रोजन के स्थिरीकरण में ये योगदान करता है और एड्स जो है वो वायरस से होती है। Next question eleventh, identify the correct statement. सही कथन को यहाँ पर हमें पहचानना है। बताइए चारों ऑप्शन में से सही कथन कौन सा होगा। पहला कथन ही यहाँ पर सही कथन है। जो कॉन्केव मिरर होता है, मुझे मैंने बताया था सबसे स्टार्टिंग में, सबसे पहला मिरर वो इरेक्ट भी इमेज फॉर्म करता है जब हम मिरर के बहुत पास आ जाते हैं, और इन्वर्टेड इमेज भी फॉर्म करता है जब हम मिरर के दूर होते हैं। उसमें रियल भी इमेज फॉर्म होती है और वर्चुअल भी होती है। तो पहला कथन ही यहाँ पर सही है। बाकी जो कॉन्वेक्स मिरर होता है, उत्तल दर्पण होता है, उसमें इन्वर्टेड नहीं इरेक्ट इमेज बनती है हमेशा, इस वजह से ये गलत है। कॉन्वेक्स मिरर में इरेक्ट ही बनती है, इन्वर्टेड कभी नहीं होती, ये भी गलत है। और ये जो कॉन्केव मिरर है इसमें हमेशा इरेक्ट इमेज बनती है, नहीं, इसमें इरेक्ट नहीं बनती। जब हम पीछे रहते हैं तो वस्तु जो है वो इन्वर्टेड रहती है, इसलिए पहला स्टेटमेंट ही यहाँ पर सही है। Next question twelfth, human nutrition include nutrient requirement, mode of intake of food and its utilization in the body occur in various step. मानव पोषक के जो पोषक हैं, पोषण के जो पोषक हैं, तत्वों की आवश्यकता होती है और भोजन ग्रहण करने की एक विधि होती है जिसका शरीर जो है उपयोग करता है विभिन्न चरणों में, तो वही हमें सही चरण बताना है। सबसे पहले हम क्या करते हैं, इंजेशन करते हैं, अंतग्रहण करते हैं खाने को, उसके बाद उसका डाइजेशन होता है। तो डी के बाद हमारा ई आएगा जो एकमात्र सेकेंड ऑप्शन में ही दे रखा है। तो पहले इजेशन होगा, इंजेशन होगा, अंतग्रहण होगा, उसके बाद हम पाचन करेंगे, उसके बाद उसमें से जो भी इंपॉर्टेंट न्यूट्रेंट न्यूट्रिएंट्स होते हैं वो हमारी जो स्मॉल इंटेस्टाइन में है वो जो है पूरे अमीनो एसिड में बदल जाता है, वो अब्जॉर्प्शन होता है उनके न्यूट्रिएंट्स का। उसके बाद एसिमिलेशन होता है, स्वांगीकरण होता है, मतलब जो न्यूट्रिएंट्स अमीनो एसिड में बदल गए हैं वो हमारे ब्लड में सप्लाई होते हैं, तो वो एसिमिलेशन होता है बाद में। और जो वेस्ट मटीरियल है इजेशन के तौर पर, निष्कासन के तौर पर, एक्सक्रीटरी सिस्टम के माध्यम से और हमारी लार्ज इंटेस्टाइन में पूरा प्रोसेस होने के बाद वो बाहर निकल जाता है। तो यहाँ पर जो पूरा सीक्वेंस है वो ऑप्शन नंबर सेकंड का सही सीक्वेंस है। Next question thirteen, in order to slide a huge box lying on a ground in her room, Reshma should apply a force which is greater than which of the following. अपने कमरे में फर्श पर रखे किसी विशाल बॉक्स को सरकाने के लिए रेशमा को निम्न बलों में से किसमें सबसे अधिक बल लगाना चाहिए। देखिए बॉक्स जो है रखा है तो वो क्यों रुका हुआ है, क्योंकि वहां पर स्टैटिक फ्रिक्शन है। स्टैटिक फ्रिक्शन में घर्षण जो है वो सबसे ज्यादा होता है, ये हमने पढ़ा है।
तो उसको स्टैटिक फ्रिक्शन से ज़्यादा जो फोर्स है वहाँ पर लगानी होगी, तभी जो वस्तु है वो खिसक पाएगी। तो यहाँ पर स्टैटिक फ्रिक्शन से ज़्यादा फोर्स उसको लगानी होगी, तो ऑप्शन नंबर वन जो है वो यहाँ पर सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन फोर्टीन, यहाँ पर स्टेटमेंट पढ़ना है और सही कथन का जो है वो चुनाव करना है। जो क्लिनिकल थर्मामीटर होते हैं, डॉक्टरी की जो तापमापी होते हैं जिनमें मर्करी होती है जिसके थ्रू हम मेजर करते हैं टेम्परेचर, तो उसकी रेंज क्या होती है? बिल्कुल उसकी रेंज पैंतीस से पैंतालीस डिग्री सेल्सियस ही होती है, ये याद कर लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर स्टेटमेंट बी क्या कह रहा है कि range of laboratory thermometer, laboratory जो प्रयोगशाला तापमापी होती हैं, थर्मामीटर होते हैं, वो अलग होते हैं, उनकी रेंज जो होती है वो माइनस टेन डिग्री से वन हंड्रेड टेन डिग्री सेल्सियस तक होती है। तो स्टेटमेंट बी यहाँ पर गलत है, क्यों? क्योंकि यहाँ पर माइनस टेन नहीं लिखा है। अगर देखिए ये तो कंफ्यूज कर दिया, बहुत से बच्चे कह देंगे स्टेटमेंट ए और बी दोनों करेक्ट है, नहीं, स्टेटमेंट ए जो है वो करेक्ट है और स्टेटमेंट बी जो है वो यहाँ पर फॉल्स है। क्यों? क्योंकि ये टेन डिग्री सेल्सियस दे रखा है और जो रेंज होती है वो माइनस टेन से होती है वन हंड्रेड टेन तक, तो इसीलिए जो है स्टेटमेंट ए सही है और स्टेटमेंट बी जो है वो फॉल्स है। Next question fifteen, read the statement and select the option. फिर से वही है, विकल्प पढ़ना है, कथन पढ़ना है और विकल्प का चयन करना है। स्टेटमेंट ए दी है हमको यहाँ पर, हस्क जो है, जो भूसा होता है, is separated from heavier seed of grain by winnowing. बिल्कुल भारी अनाजों से भूसा आसोई द्वारा निकाला जाता है। अभी मैं पूरा आगे अभी आपको ये समझा भी दूंगी एक्स्ट्रा पॉइंट में, फिलहाल ये जो स्टेटमेंट है वो सही है। Different in size particle mixture is utilise to separate them by the process of sieving या फिल्टरेशन। बिल्कुल उन्हें हम चालन या निस्यंदन विधि से अलग करते हैं। सीविंग क्या होता है? सीविंग होता है जैसे आपने देखा होगा जो मम्मियाँ होती हैं वो छन्नी से क्या करती हैं, आटे को छाननी छानती हैं, तो वो सीविंग होता है। उसमें क्या होता है, साइज के जो पार्टिकल हैं, आटे में जो मोटे पार्टिकल हैं वो छन्नी के ऊपर रह जाते हैं और जो पतला आटा होता है वो निकल जाता है, तो वो सीविंग विधि होती है। फिल्ट्रेशन में भी ऐसे करते हैं हम, चौक के जो कण होते हैं वो फिल्टर पेपर पे चिपक जाते हैं क्योंकि उनका साइज ज़्यादा है और पानी जो है वो अलग आ जाता है क्योंकि उनके जो कण हैं वो पतले हैं। तो दोनों स्टेटमेंट यहाँ पर जो है सही हैं, ऑप्शन नंबर वन सही हो जाएगा। कथन ए कथन बी दोनों ही सत्य हैं। अब यहाँ पर मैं बता देती हूँ आपको, देखिए दो मेथड आपको याद रखने हैं, एक थ्रेशिंग और एक विनोइंग, इनसे ही कंफ्यूज होते हैं। ये देखिए ये आदमी क्या कर रहा है, ये जो धान है इसको क्या कर रहा है, ये जो पत्थर का ये पूरा गुटका पड़ा है इस पर इसको मार रहा है। तो ये जो पीटने वाली विधि होती है ये थ्रेशिंग होती है। The process to use to separate grain from stalk is threshing. और इस प्रोसेस में हम क्या करते हैं, stalk are beaten to free the grain seed. इसमें से जो ग्रेन के दाने हैं वो निकालने के लिए हम क्या करते हैं, ये जो स्टॉक है, ये जो डंडियां हैं, इनको हम इस पर जो है मारते हैं और उससे ये जो है अनाज जो है वो अलग हो जाता है और ये विधि हमारी थ्रेशिंग होती है। दूसरी विधि होती है हमारी विनोइंग। विनोइंग हमारी ये विधि थी जिससे हमारा क्वेश्चन भी बना था, भूसा, भूसा को अलग करना है तो विनोइंग विधि से हम जैसे देखिए यहाँ पर ये अलग होता जा रहा है, इसमें क्या होता है, हैवियर और लाइटर कंपोनेंट जो है वो मिक्स होते हैं और जब हवा चलती है जो हैवियर कंपोनेंट है वो इकट्ठा हो जाता है और जो लाइट कंपोनेंट है वो उड़कर अलग इकट्ठा हो जाता है। तो हैवियर और लाइटर, लाइटर कंपोनेंट को, जैसे भूसे को अलग करना था तो उसमें हम विनोइंग विधि का जो है वो प्रयोग करते हैं। उसके अलावा दो विधि और याद रखनी है, सेडिमेंटेशन और डिकेंटेशन, जिसे हिंदी में अवसादन और निस्तारण बोलते हैं। सेडिमेंटेशन ये है, देखिए पानी के अंदर क्या है, नीचे जो है मिट्टी इकट्ठी हो गई है, तो ये सेडिमेंटेशन है। अब इस मिट्टी को क्या कर रही हूँ मैं, इस पानी को अलग निकाल रही हूँ, तो ये निस्तारण होता है, डिकेंटेशन होता है। इकट्ठा करना सेडिमेंटेशन हुआ, जब मैं उसको दूसरे ग्लास में निकाल रही हूँ पानी को तो वो निस्तारण है, वो डिकेंटेशन है। समझ में आया ये पूरा? मैंने एक्स्ट्रा पॉइंट्स भी आपको काफ़ी सारे यहाँ पर बताए। Read the following example from daily life and select the appropriate option. दैनिक जीवन के निम्नलिखित उदाहरण पढ़िए और उचित विकल्प का चयन कीजिए। जब खाना सड़ जाता है तो उसमें से फॉल स्मेल आती है, बिल्कुल वहाँ पर केमिकल रिएक्शन हो जाती है जिसकी वजह से ऐसी जो स्मेल है देखने को मिलती है। स्लाइस ऑफ एप्पल जो है वो ब्राउन कलर एक्वायर कर लेता है जब हम उसको बहुत समय, थोड़े टाइम के लिए बाहर रख देते हैं। ये बात भी सही है और ये भी हमारा केमिकल चेंज ही होता है। क्यों? क्योंकि वहाँ पर रिएक्शन हो गई है। When an ant bite, calamine is use to ease the irritation on the skin. बिल्कुल जब आंट हमको बाइट कर लेती है, चलिए कमेंट बॉक्स में बताइए कि आंट जो बाइट करती है उसमें कौन सा एसिड होता है, ये कमेंट बॉक्स में बताना है, बहुत इजी है। तो उस केस में हम बेस का प्रयोग करते हैं कैलामाइन का, तो पूरी एक रिएक्शन हो रही है, एसिड बेस का रिएक्शन हो रहा है। तो यहाँ पर सारे के सारे ये क्या है, ये सारे के सारे रासायनिक परिवर्तन हैं। रासायनिक परिवर्तन के बारे में इतना याद रखेंगे, नाइन्टी परसेंट रासायनिक परिवर्तन में आपका नया सब्सटेंस जो है वो फॉर्म होता है। फिजिकल चेंज में सिर्फ हम क्या करते हैं, जैसे कलर चेंज कर दिया, पेपर की कटिंग कर दी, उसकी शेप बदल दी, वो फिजिकल होता है। लेकिन केमिकल में क्या है, पूरा एक नया सब्सटेंस जो है वो देखने को मिलता है। जैसे मिट्टी पर, जैसे सॉरी, अगर लकड़ी के गुटकों को आपने काट दिया, कट कर दिया तो वो फिजिकल चेंज है, लेकिन उसको जला दिया तो उससे राख बन गई, वो आपका केमिकल चेंज है। ठीक है, तो यहाँ पर आपका पहला ऑप्शन सही था। Why is a man made fibre obtain from a natural source, what could be why. Why कोई मानव निर्मित रेशा है जिसे प्राकृतिक स्रोत से, स्रोत से प्राप्त करा जाता है। मैंने बताया था सेमी सिंथेटिक, पिछली क्लास में भी सेमी सिंथेटिक फाइबर था, वो कौन था, वो आपका रेयॉन था। तो ऑप्शन नंबर वन जो है वो यहाँ पर सही होगा। इसे हम नेचुरल सोर्स से प्राप्त करते हैं, वुड के पल्प से, जो कास्ट लुगदी होती है उससे हम प्राप्त करते हैं और इसे हम आर्टिफिशियल सिल्क भी बोलते हैं। तो ऑप्शन नंबर वन यहाँ पर सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन एटीन, यहाँ पर देखिए कॉलम वन और कॉलम टू में यहाँ पर जो है कुछ माइक्रो ऑर्गेनिज्म के जो सूक्ष्म जीव हैं उनके नाम लिखे हैं, सॉरी नाम लिखे हैं और हमको बताना है वो किस कैटेगरी के सूक्ष्म जीव हैं। इसको क्वेश्चन को करने से पहले मैं आपको ये चीज़ें दिखा देती हूँ, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। ये शैवाल, शैवाल को इंग्लिश में क्या बोलते हैं आपका एल्गी। ये एल्गी के एग्जाम्पल हैं जो एनसीईआरटी में दिए हैं। क्लेमाइ-, क्लेमाइडोमोनास, क्लेमाइडोमोनास भी क्या है, एक एल्गी है। स्पायरोगायरा, ये दोनों आप याद रखेंगे किसकी कैटेगरी में आते हैं, एल्गी की कैटेगरी में आते हैं शैवाल। और ये ऑटोट्राइप, ऑटोट्रॉप्स होते हैं, अपना खाना फोटोसिंथेसिस में खुद बनाते हैं।
उसके बाद आते हैं प्रोटोजोआ। तो प्रोटोजोआ की कैटेगरी में आप याद रखेंगे अमीबा और पैरामीशियम, ये दोनों दोनों प्रोटोजोआ की कैटेगरी में आते हैं। उसके बाद एनसीईआरटी में फंगस, कवक, ये जो फंगाई है उसकी कैटेगरी में तीन चीज़ें बताई हैं। एक राइजोपस बताया है, ये राइजोपस है, एक पेनिसिलियम बताया है और एक आपका एस्परजिलस बताया है। ये सारे के सारे फंगस होते हैं। तो अब आप आसानी से मैच कर देंगे। एस्परजिलस अभी देखा था आपने, ये फंगाई के अंदर आता है। लैक्टोबैसिलस तो बहुत बार आ गया आपका। लैक्टोबैसिलस जो है वो आपका एक बैक्टीरिया है जो कर्ड में प्रयोग होता है। पैरामीशियम क्या है वो अभी देखा था हमने, पैरामीशियम और अमीबा जो है वो प्रोटोजोआ की कैटेगरी में आते हैं और स्पायरोगायरा और क्लाइमेडोमोनास जो है वो आपकी एल्गी की कैटेगरी में आते हैं। तो ए का यहाँ पर हमारा थर्ड होगा, तीन ऑप्शन में, दो ऑप्शन में दे रखा है। और बी का हमारा यहाँ पर क्या हो जाएगा, सेकंड हो जाएगा, दोनों ऑप्शन में दे रखा है। सी का हमारा फोर्थ होगा, दोनों ऑप्शन में दे रखा है। और डी का हमारा फर्स्ट हो जाएगा। It means option number third जो है वो यहाँ पर आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 19, which of the following statement is true. कौन सा कथन सही है? ऑल मेटल आर सॉलिड नहीं, हम पढ़ते हैं मरकरी जो है वो आपका सॉलिड नहीं होता। ऑल मेटल आर हार्ड, फिर से वही मरकरी के उदाहरण देंगे तो नहीं, ये भी सही नहीं होगा। All metals are all non metal, सभी अधातुएं गैसें हैं, नहीं, ज़्यादातर गैसें होती हैं जैसे ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, ये सब गैसेज हैं जो नॉन मेटल में आती हैं। लेकिन अगर मैं ब्रोमीन की बात करूँ, हम पढ़ते हैं वो आपका क्या होता है, वो लिक्विड स्टेट में होता है। कार्बन वो आपका उसमें डायमंड निकलता है, वो आपका हार्ड होता है। तो हम ये नहीं कह सकते सारे नॉन मेटल गैसेज हैं, ये भी गलत है। All non metal are non ductile, सभी अधातुएं अतन्य होते हैं, बिल्कुल ये बात सही है। जो तन्यता की प्रॉपर्टी होती है जिसमें हम क्या करते हैं, खींच खींच के पतले पतले वायर बनाते हैं, वो मेटल के अंदर होती है, नॉन मेटल में नहीं मिलती। तो ये पॉइंट सही है, all non metal are non ductile. तो ऑप्शन नंबर फोर यहाँ पर सही हो गया। Next question twenty, deficiency of X, vitamin X cause bleeding of gum. आपको पता होना चाहिए मसूड़ों में जो खून निकलता है दांतों में, वो किसकी कमी से होता है, वो विटामिन सी की कमी से होता है और एकमात्र सेकंड ऑप्शन में ही ये दिया, दिया है। तो यहाँ पर आंसर आपका ऑप्शन नंबर सेकंड होगा। This vitamin is essential for absorption of mineral Y, यह विटामिन खनिज वाई के अवशोषण के लिए आवश्यक है, तो ये आयरन हो जाएगा। ये जो एक्स विटामिन है ये जेड फूड में पाया जाता है, ये सिट्रस फ्रूट में पाया जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चंस देखते हैं। नेक्स्ट ट्वेंटी क्वेश्चंस जो आपके एग्जाम में बने, पिछले जितने भी क्वेश्चंस हैं वो आपको अच्छे से क्लियर हो गए होंगे। तो चलिए देखते हैं।
और देखते हैं पहला question, the major reason for using Bakelite for handle of pressure cooker is that. Pressure cooker के हैंडल के लिए बैकेलाइट का उपयोग करने का मुख्य कारण क्या है, बताइए। चार ऑप्शन में से यहाँ क्या आंसर होगा? यहाँ पर जो आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर ए होगा, it is a bad conductor of heat. मैंने आपको बताया था कभी भी कोई भी चीज़ प्योर इंसुलेटर के रूप में नहीं होती, हमेशा या तो बैड बोलोगे या गुड बोलोगे।
बताया था थर्मोसेटिंग में दो प्लास्टिक होती हैं, बैकेलाइट और मेलामाइन। तो ये जो प्लास्टिक की फॉर्म होती है बैकेलाइट, ये हम स्विचेस में, टीवी के कैबिनेट में और जो प्रेशर कुकर होता है उसके जो हैंडल्स होते हैं वो भी बैकेलाइट प्लास्टिक के बने होते हैं, क्योंकि वो प्लास्टिक जो होती है हीट करने पर पिघलती नहीं है। तो ये जो बैकेलाइट का जो थर्मोसेटिंग टाइप है प्लास्टिक का, ये क्या है, ये बैड कंडक्टर ऑफ हीट है, उष्मा का कुचालक है। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number second, read the following statement and choose the correct option. नीचे दिए गए कथनों को पढ़ें और सही विकल्प का चुनाव हमको यहाँ पर करना है। असर्शन, अभिकथन हमको दिया कि जो बर्ड लाइक आउल होती हैं can see very well in night but not during day. उल्लू जैसा पक्षी रात रात में बहुत अच्छी तरह देख सकता है लेकिन दिन में नहीं, ये बात यहाँ पर बिल्कुल सही है। नाइट बर्ड्स, और उसके पीछे का जो रीज़न है आर यहाँ पर दिया है क्या, night birds have few cones and large number of rod in their retina. ये बात भी सही है, इसी की वजह से जो होता है ऐसा होता है कि जो बर्ड्स होती हैं जो जैसे उल्लू वगैरह वो रात में अच्छे से देख पाते हैं एज़ कंपेयर टू दिन में। क्यों? क्योंकि उनकी रेटिना में कम शंकु और अधिक छड़ें होती हैं। अभी आपको समझ में नहीं आया होगा, एक्स्ट्रा पॉइंट में मैं अभी आपको समझा दूंगी। तो फिलहाल के लिए यहाँ पर जो आंसर होगा वो होगा option number one. Both A और आर जो है यहाँ पर सत्य हैं और आर उसकी सही एक्सप्लेनेशन, सही व्याख्यान जो है कर रहा है। अब मैं ये समझाती हूँ कि ये रॉड सेल और कॉन सेल्स क्या होते हैं। देखिए इमेज जो है वो आईज में रेटिना पर बनती है। रेटिना जो है वो बहुत सारे सेल से मिलकर बनी हुई है और उसी में दो टाइप के नर्व सेल्स पाए जाते हैं जो होते हैं आपके शंकु और शलाकाएं, जिसे हम हिंदी में बोलते हैं शंकु को कोन और शलाकाओं को बोलते हैं जो हमारे रॉड सेल्स होते हैं। अब ये जो कॉन सेल्स होते हैं ना, ये ब्राइट लाइट की तरफ सेंसिटिव होते हैं, मतलब इन्हीं की वजह से हमें दिन में अच्छा दिखता है। लेकिन जो ये रॉड सेल्स होते हैं, ये जो हमारे क्या होते हैं, रॉड सेल क्या कहलाएंगे, शलाकाएं या फिर छड़ें। ये जो रॉड सेल्स हैं, छड़ें मतलब छड़ की टाइप में, रोड की टाइप में, तो ये जो रॉड सेल्स होते हैं ये सेंसिटिव होते हैं डिम लाइट की तरफ। मतलब रात में जब अंधेरे में भी आपने देखा होगा हमें थोड़ा थोड़ा दिखाई देता है। वो किसकी वजह से दिखाई देता है, जो हमारी रेटिना के अंदर जो सेल्स हैं, कौन से सेल हैं, रॉड सेल हैं, उनकी वजह से हमें ऐसा होता है कि अंधेरे में भी थोड़ा थोड़ा दिखता है, क्योंकि जो रॉड सेल्स होते हैं वो ब्राइट लाइट की तरफ सेंसिटिव नहीं होते, डिम लाइट जो होती है, जो अंधेरे में डिम लाइट होती है उसकी तरफ सेंसिटिव होते हैं। अब देखिए जो उल्लू जैसा पक्षी होता है ना, उसमें ये जो छड़ें होती हैं, ये जो रॉड सेल्स होते हैं, ये देखिए जो छड़ें होती हैं, ये जो रॉड सेल्स होते हैं ये ज़्यादा होते हैं। ये ज़्यादा होने की वजह से क्या होता है, वो रात में अच्छे से देख पाता है और उसके अंदर ये जो कॉन सेल्स होते हैं ये बहुत कम होते हैं और उसी वजह से उसे दिन में नहीं दिख पाता। क्यों? क्योंकि कॉन सेल जो है वो ब्राइट लाइट में मदद करती हैं और जो रॉड सेल्स होते हैं वो डिम लाइट में मदद करते हैं। तो जो उल्लू जैसा पक्षी है उसमें रॉड सेल ज़्यादा होते हैं, जिसकी वजह से उसे रात में अच्छा दिखाई देता है। तो ये पूरा कॉन्सेप्ट अब आपको अच्छे से समझ में आ गया है। जब यहाँ पर आंखों की बात हुई है तो चलिए आंखों के बारे में थोड़ा सा और अच्छे से बता देते हैं। देखिए ये पूरी आंख का स्ट्रक्चर यहाँ पर दे रखा है। तो ये जो transparent front part of eye होता है इसे हम कॉर्निया कहते हैं। देखिए सबसे पहले आपको यहाँ पर लिखा दिख रहा है, ये बाहर का ये ये है कॉर्निया।
तो ये जो सबसे बाहरी आंख में जो सफ़ेद सफ़ेद के ऊपर एक पतली सी चमकदार परत जो दिखाई देती है, ट्रांसपेरेंट फ्रंट पार्ट जो दिखाई देता है, वो हमारा कॉर्निया ही होता है। और जब व्यक्ति की आंख दान होती है तो उसका कॉर्निया ही दान जो है वो किया जाता है। तो कॉर्निया समझ में आया। कॉर्निया के पीछे गहरे रंग की जो पेशियों की संरचना होती है जिन्हें हम परितारिका या आयरिस कहते हैं। Behind the cornea is a dark colour muscular structure called iris. ये जो ब्लैक ब्लैक से देखिए दोनों तरफ दिखाई दे रहे हैं, यही आपके क्या है, ये आपके परितारिका हैं, ये आयरिस हैं। और इसी आयरिस की वजह से हम क्या डिफाइन करते हैं, आइस का कलर, जैसे कुछ का ब्लैक होता है, कुछ का ब्राउन होता है, कुछ का ब्लू होता है। तो ये जो सीधी सीधी सी दो लाइन दिखाई दे रही है दोनों तरफ, ये परितारिका है, ये आयरिस है। अब आयरिस में क्या होता है, एक छोटा सा द्वार होता है जिसे हम पुतली कहते हैं। और ये जो पुतली का साइज है, ये परितारिका जो है, ये जो आयरिस है, यही जो है उसको नियंत्रण करता है। Iris has a small opening. इस आयरिस के अंदर भी आप देख रहे होंगे, ध्यान से देखेंगे तो एक छोटा सा गोला बना हुआ है। तो ये जो छोटा सा ओपनिंग है इसे हम प्यूपिल बोलते हैं, पुतली बोलते हैं। और इस पुतली का साइज कौन नियंत्रण करता है, वो आयरिस ही नियंत्रण करता है। जैसे आपने देखा होगा जब ज़्यादा प्रकाश आता है तो हम अपनी आंखों को थोड़ा सा बंद कर लेते हैं ताकि जो प्यूपिल के अंदर से लाइट अंदर जा रही है वो थोड़ी कम जाए। लेकिन अगर हमें ज़्यादा देखना होता है तो हम आंखों को फैला लेते हैं ताकि जो ये छोटा सा द्वार केंद्र है जिसे हम पुतली बोलते हैं, प्यूपिल बोलते हैं, इसके अंदर ज़्यादा से ज़्यादा लाइट जा पाए। और ये जो इसका कॉन्ट्रैक्शन है और इसका फैलना है, ये कौन नियंत्रण करता है, ये आयरिस नियंत्रण करता है, परितारिका जो है वो नियंत्रण करती है। अब देखिए प्यूपिल की बात होगी, इसके पीछे ये होता है एक लेंस जिसे हम क्या बोलते हैं, उत्तल लेंस, कॉन्वेक्स लेंस। और उसके बाद ये पीछे है हमारी रेटिना जहां पर आपका प्रतिबिंब बनता है। प्रतिबिंब कैसा बनता है, उल्टा बनता है, याद रखेंगे। और वो रियल होता है, क्यों? क्योंकि वो रेटिना पर प्राप्त हो रहा है, किसी दूसरी स्क्रीन पर प्राप्त हो रहा है। तो कौन सा लेंस होता है, उत्तल लेंस, कॉन्वेक्स लेंस होता है। लेंस जो है वो हमारी, the lens focus the light on to a layer at the back of the eye called retina. मतलब ये जो लेंस है ये फोकस करता है लाइट को कहाँ, बैक, बैक साइड में कहाँ, रेटिना पर। देखिए ये रेटिना है जिसे हम बोलते हैं क्या, आपका रेटिना ही बोलते हैं। तो ये रेटिना पर आपकी जो इमेज है, प्रतिबिंब जो है वो बन जाता है। उसके बाद जो ये नर्व सेल्स होते हैं ये क्या करते हैं, मैसेज लेके जाते हैं ब्रेन तक, और उसके बाद जो है इमेज अभी हमें उल्टी बनती है वो हमें सीधी दिखाई देती है। तो इस रेटिना में ही आपके जो है सेल्स होते हैं, कॉर्न सेल्स और आपके रॉड सेल्स। तो ये जो कॉर्न सेल्स होते हैं ये ब्राइट लाइट की तरफ सेंसिटिव होते हैं, और जो रॉड सेल्स होते हैं वो डिम लाइट की तरफ जो होती हैं वो सेंसिटिव होती हैं। तो ये कुछ आई का स्ट्रक्चर जो है वो मैंने आपको यहाँ पर समझाया। और देखिए आंखों के बारे में याद रखेंगे कि हमें दूर का इनफाइनाइट तक दिखाई दे सकता है, उसकी कोई लिमिट नहीं है, लेकिन पास का जो है 25 सेंटीमीटर मिनिमम दूरी की चीज़ें आप देख पाएंगे। 25 सेंटीमीटर से आगे की दूरी की चीज़ आपकी आंखें जो हैं वो नहीं देख पाएंगी। तो मिनिमम दूरी होती है, मैक्सिमम दूरी आंखों की कोई नहीं होती जिससे आप देखेंगे। Industries like rubber, automobiles and petrochemical release harmful gases responsible for acid rain. Oxide of which element make up these gases? रबड़, वाहन, शैल रसायन जैसे उद्योग हानिकारक गैस छोड़ते हैं जो अम्लीय वर्षा के लिए जिम्मेदार होते हैं। तो कौन से तत्वों के ऑक्साइड से ये जो हार्मफुल गैसेज हैं जो एसिड रेन करा रही हैं कौन कौन सी होती हैं, तो वो यहाँ पर हो जाएगा आपका नाइट्रोजन के ऑक्साइड और सल्फर के ऑक्साइड। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर सही होगा। देखिए यहाँ पर जितने भी ये दे रखे हैं ये सारे के सारे क्या हैं, ये सारे के सारे आपके नॉन मेटल हैं, ये अधातु हैं। सल्फर, फॉस्फोरस, नाइट्रोजन, कार्बन, याद रखेंगे ये सारे के सारे आपके नॉन मेटल हैं। Next question four, which of the following condition could could lead to the formation of cyclone. निम्न में से कौन सी अवस्थाएं हैं जिससे चक्रवात बनता है। देखिए चक्रवात के बारे में कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट्स हैं, पहले उनको देखते हैं फिर इस क्वेश्चन को करेंगे। साइक्लोन क्या होता है? Cyclone is a weather condition consisting of a system of high speed wind. जब बहुत ही हाई स्पीड विंड जो है, हवाएं चलती हैं, revolving around the central area of very low pressure, बीच में कहीं बहुत लो प्रेशर क्रिएट हो जाता है और इस लो प्रेशर के आसपास जो है बहुत ही हाई स्पीड की जो हवाएं हैं वो चलती हैं और यही हमारा क्या कहलाता है, साइक्लोन कहलाता है। तो ऑप्शन नंबर थ्री यहाँ पर सही है, low pressure system with high speed wind revolving around it. मतलब जो हवाएं हैं बहुत तेज़ तेज़ वो चल रही हैं, बीच में किसके, जहाँ बीच में क्या है, लो प्रेशर है, तो लो प्रेशर के आसपास जब बहुत तेज़ हवाएं चलती हैं वो क्या फॉर्म करती हैं, वो साइक्लोन जो है वो बनाती हैं। Large mass of air rotate violently about 1015 kilometre high in the air. समझ रहे हैं, इतनी तेज हाई जो है वो आपका एयर में रोटेट करते हैं साइक्लोन में, तो सभी चीज़ें जो है साइक्लोन जो है उड़ाकर ले जा सकता है क्योंकि वो इतनी हाई स्पीड में होता है। अब देखिए यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, जो सेंटर ऑफ द साइक्लोन होता है उसे हम बोलते हैं काम एरिया। काम एरिया क्यों बोलेंगे, क्योंकि आपको यहाँ पर पता चला बीच में तो लो प्रेशर है और जो हवाएं हैं वो उसके आसपास घूम रही हैं, तो ये बीच का जो लो प्रेशर एरिया है ये काम एरिया कहलाता है, जिसे हम क्या बोलते हैं, आई ऑफ द स्टॉर्म बोलते हैं। ये क्वेश्चन बनता है कि आई ऑफ द स्टॉर्म क्या होता है, वो काम एरिया जो साइक्लोन के सेंटर का एरिया होता है। इट हैज़ अ डायमीटर, इसका डायमीटर लगभग कितना होता है, 10 से 30 किलोमीटर का डायमीटर होता है इस काम एरिया का। अब ये जो साइक्लोन है इसको हरिकेन बोलते हैं अमेरिका जैसे कॉन्टिनेंट में, और टाइफून बोलते हैं कहाँ, जापान जैसे कॉन जापान जैसी जगहों पे इसको टाइफून बोला जाता है, और अमेरिका में इसको हरिकेन के नाम से भी जाना जाता है। ये कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट्स है जो साइक्लोन के बारे में देखे, और आंसर यहाँ पर था आपका option number three. Next question देखते हैं, question number fifth, which of the following statement is not correct about bacteria. जीवाणु के विषय में कौन सा कथन यहाँ पर सही नहीं है। Bacteria present in herbivorous help in breakdown of cellulose, बिल्कुल शाकाहारी शाकाहारी जो होते हैं उनमें उपस्थित जीवाणु सेलुलोज के विघटन में उनकी सहायता करते हैं। देखिए जो सेलुलोज है वो हमारी बॉडी डाइजेस्ट नहीं कर पाती, लेकिन जो एनिमल्स वगैरह होते हैं, जो हर्बीवोरस होते हैं, जो शाकाहारी जो शाकाहारी होते हैं, उनमें सेलुलोज के ब्रेकडाउन में मदद करते हैं बैक्टीरिया। बिल्कुल ये बात जो है यहाँ पर सही है। Bacteria are used in preparation of antibiotic, जैसे हमने पढ़ा था अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने, तो बिल्कुल बैक्टीरिया का जो है वो यूज़ करा जाता है एंटीबायोटिक वगैरह जो है उनको बनाने में। Bacteria are used in preparation of bread and cake, ये बात यहाँ पर गलत है। देखिए बैक्टीरिया का यूज़ नहीं होता, वहाँ पर हमारा ईस्ट का यूज़ करा जाता है, खमीर का प्रयोग करा जाता है जो आपके ब्रेड और केक्स होते हैं। तो जो गलत स्टेटमेंट है वो आपका यहाँ पर ऑप्शन नंबर थ्री ही हो जाएगा। बाकी बैक्टीरिया जो है, जो ऑर्गेनिक मैटर होते हैं वो ब्रेक डाउन करने में मदद करता है, तो ये बात भी सही है। तो ऑप्शन नंबर थ्री ही यहाँ पर गलत था। Next question six, which of the following set represent set of mixture. मिक्सचरों का समूह यहाँ पर हमको बताना है। देखिए कंपाउंड और मिक्सचर में फ़र्क होता है। कंपाउंड जो होते हैं उसमें केमिकल सब्सटेंसेस जो हैं वो मिक्स होते हैं, लेकिन मिक्सचर में नॉर्मली जो फिजिकल सब्सटेंस है, कुछ भी मैटर होता है वो पर्टिकुलर जो है मिलके क्या बनाते हैं, मिक्सचर बनाते हैं। अब जब मैं पहला ऑप्शन और तीसरा ऑप्शन देखती हूँ तो यहाँ पर कार्बन डाइऑक्साइड दे रखा है, जो कि क्या है, जो कि आपके कंपाउंड है जिनमें फिक्स प्रपोर्शन में केमिकल चीज़ें जो हैं इन्वॉल्व हुई हैं, कार्बन और ऑक्सीजन एक रिएक्शन हुई है और तब जाकर वो कंपाउंड फॉर्म हुआ है। जबकि मिक्सचर में क्या होता है, नॉर्मली आपने क्या करा, जैसे पानी में चीनी घोल दी है ना, सॉल्ट घोल दिया, तो वो नॉर्मली क्या है, वो आपके मिक्सचर होते हैं। देखिए यहाँ पर शुगर जो है, ये पानी में शुगर घोलना अलग हो जाएगा, mixture of water in salt वो आपका मिक्सचर में आ जाएगा, लेकिन खाली शुगर जो है वो मिक्सचर नहीं है, वो कंपाउंड होती है। तो यहाँ पर जो आंसर होगा वो देखिए यहाँ पर ये शुगर भी हट जाएगा, ये कार्बन डाइऑक्साइड वाले ऑप्शन तो हटेंगे ही, तो ऑप्शन नंबर सेकंड यहाँ पर जो है वो आंसर होगा। Air, milk, soap, foam, soil, sea water, ये सारे के सारे किसके एग्जाम्पल हैं, ये सारे के सारे जो हैं आपके मिक्सचर के ही उदाहरण हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number seven. A man purchase X to use it as fuel for cooking. What qualities X should possess to be used as a fuel? एक व्यक्ति ने खाना पकाने के ईंधन के लिए X खरीदा, ईंधन के रूप में X का उपयोग करने के लिए उसमें कौन से गुण होने चाहिए? बेसिकली यहाँ पर बात हो रही है एलपीजी की। अब देखिए अगर बहुत ज़्यादा लो इग्निशन टेम्परेचर होगा, निम्न ज्वलन ताप होगा, जैसे पेपर का बहुत ही निम्न ज्वलन ताप होता है, जैसी आग लगाते एकदम जल जाता है। पेट्रोल, डीजल, इनके जो इग्निशन टेम्परेचर होता है वो बहुत लो होता है, बहुत जल्दी एकदम से आग पकड़ लेती हैं। अगर घर में भी अगर हम ऐसा ही फ्यूल यूज़ करेंगे तो एकदम से आग लगने का खतरा होगा। तो हमारा लो इग्निशन टेम्परेचर वाला फ्यूल हमको नहीं यूज़ करना है, हमको यूज़ करना है मॉडरेट इग्निशन टेम्परेचर वाला जो फ्यूल है। चीप हो, सस्ता हो, वैसे तो अब एलपीजी सस्ती रही नहीं है, तो ये तो कहने की बात रह गई है, चीप जो है यहाँ पर कोई मतलब बनता नहीं है, लेकिन यहाँ पर ये भी आंसर में आएगा। बाकी मॉडरेट कैलोरीफिक वैल्यू हो, उसकी कैलोरीफिक वैल्यू भी कैसी होनी चाहिए, मॉडरेट होनी चाहिए और वो नॉन टॉक्सिक जो है होना चाहिए। तो यहाँ पर जो सही ऑप्शन होंगे वो आपके सी और डी यहाँ पर हो जाएंगे। देखिए याद रखेंगे, ना तो लो इग्निशन टेम्परेचर की होनी चाहिए, ना हाई कैलोरीफिक वैल्यू की होनी चाहिए, ठीक है, और ना ही बहुत ज़्यादा लो कैलोरीफिक वैल्यू की होनी चाहिए। अगर हाई कैलोरीफिक वैल्यू की होगी तो वो एकदम एकदम ख़त्म हो जाएगी, ठीक है, और लो कैलोरीफिक वैल्यू की होगी तो बहुत टाइम लगेगा उसको उसमें पूरा जलने में।
तो यहाँ पर मॉडरेट कैलोरिफिक वैल्यू होनी चाहिए और मॉडरेट ही आपका इग्निशन टेम्परेचर जो है वो होना चाहिए। तो सी और डी यहाँ पर सही स्टेटमेंट थे। Next question eight, the place inside the earth crust where the earthquake originate is called. भूपर पट्टी के भीतर का वह स्थान कौन सा है जहाँ भूकंप उत्पन्न होता है, उसे हम क्या बोलते हैं? उसे हम एपिसेंटर ऑफ द अर्थक्वेक बोलते हैं, भूकंप का अभिकेंद्र बोलते हैं। तो ऑप्शन नंबर बी जो है वो यहाँ पर सही है। अर्थक्वेक क्या है? ये शेकिंग होती है of the surface of the earth due to the sudden release of energy in the earth crust. इसकी वजह से क्या होता है, सिस्मिक वेव जो है वो क्रिएट होती हैं। एनसीईआरटी में एक अलग से और बताया गया है सिस्मोग्राफ क्या होता है। ये एक इंस्ट्रूमेंट होता है जिसका हम यूज करते हैं to measure and record the detail related to earthquake, like कितनी फोर्स थी, कितनी ड्यूरेशन थी, तो उसको हम मेजर करते हैं। एक इंस्ट्रूमेंट है जिसमें हम मेजर करते हैं, रिकॉर्ड करते हैं अर्थक्वेक की जो डिटेल वगैरह होती हैं, जिसे हम क्या बोलते हैं, सिस्मोग्राफ बोलते हैं। अब सिस्मिक जोन जो है वो अर्थक्वेक का वो ये वो हिस्सा होता है जहाँ पर अर्थक्वेक जो है बहुत ही हाई चांसेस होते हैं आने के। जो वीक एरिया होता है, जहाँ पर बाउंड्रीज वगैरह होती हैं, वहाँ वीक एरिया जो होता है जहाँ अर्थक्वेक जो क्रैकिंग की वजह से एकदम जो है वहाँ पर अकर हो सकता है, तो वो आपका सिस्मिक जोन होता है। तो फिलहाल यहाँ पर आंसर था आपका option number B. Next question देखते हैं, question number ninth, identify the body part of human being based on the following characteristics. निम्नलिखित लक्षणों के आधार पर मानवों में शरीर के भाग की पहचान हमको यहाँ पर करनी है। Very hard, do not bend except at melting point, सिवाय जोड़ों के कहीं नहीं मुड़ता है। ठीक है, ये मेल्टिंग पॉइंट मतलब जो इनका सिवाय जोड़ है, ज्वाइंट है, do not bend except joint, ये मेल्टिंग पॉइंट गलत लिख दिया, ज्वाइंट होगा यहाँ पर, do not bend except at joint, जो ज्वाइंट होते हैं वहाँ पर ही ये जो है बैंड करता है, उसके सिवाय कहीं नहीं बैंड करती हैं। तो वो हमारी हड्डियाँ होती हैं, बोन्स होती हैं, जिन्हें हम अस्थियाँ बोलते हैं। अब देखिए आपने देखा होगा ये जो हमारी नाक होती है और ये जो कान होते हैं वो कुछ अलग सा ही होते हैं, ना वो हड्डी होती है और ना ही वो बिल्कुल पतली सी वो होती है, तो वो अलग ही कान को देखते हैं वो अलग ही हिस्सा है। वो वाला हिस्सा क्या कहलाता है, वो कार्टिलेज होता है। क्या होता है, जो नाक होती है और आँख में होती है वो मुलायम हड्डी क्या होती है, वो आपकी कार्टिलेज होती है। लेकिन यहाँ पर वेरी हार्ड स्ट्रक्चर की बात हो रही थी तो वो आपका यहाँ पर बोन की बात कर रहा है। स्केलेटन तो है, कंकाल जो है वो तो पूरा ओवरऑल स्ट्रक्चर हो जाएगा, उसने वो नहीं पूछा था। यहाँ पर सिंपल ये पूछा था कि बोन्स हैं जो वो बहुत हार्ड हैं और वो बैंड नहीं करती, वो बैंड कहाँ करती हैं, सिर्फ ज्वाइंट जो होते हैं उन पर वो है बैंड करती हैं। Next question tenth, which part of the following feature help polar bear in adaptation in polar region. निम्न में से कौन से लक्षण ध्रुवीय क्षेत्रों में ध्रुवीय भालू के अनुकूलन में सहायता करते हैं? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पोलर बियर के बारे में याद रखेंगे। ये पोलर रीजन वाले जो नॉर्थ का पोलर रीजन है जहाँ बहुत ज़्यादा ठंडी होती है वहाँ पर ये पाए जाते हैं। इनके वाइट फर होते हैं बिल्कुल, क्योंकि इन्हें छुपने में मदद करते हैं, आपको पता ही नहीं चलेगा कहीं आपका जो है पोलर बियर बैठा है, क्योंकि वो वहीं के माहौल के हिसाब से अडेप्ट हो चुका है। तो वाइट फर होंगे। Long, long curves sharp claw, जो उनके लंबे गले तीखे पंजे, लंबे गोल तीखे पंजे जो हैं वो सॉरी देखने को मिलेंगे बिल्कुल। देखिए इनके वेब्ड फीट नहीं होते, जलपाद नहीं होते, ये तो हमें पेंगुइन में देखने को मिलते हैं। देखिए यहाँ पर जो इनके फीट होते हैं ना वो कैसे होते हैं, वो लॉन्ग्ड कर्व शार्प होते हैं, क्योंकि बर्फ़ में ताकि वो पिघल ना जाएं, इस वजह से उनके जो पंजे होते हैं वो नोकीले होते हैं ताकि वो आसानी से उसमें चल पाएँ। तो ए और बी फीचर जो है वो यहाँ पर दिखा रहा है पोलर बियर के अडेप्टेशन के। तो यहाँ पर जो आंसर हो जाएगा वो आपका ए और बी, ऑप्शन नंबर थ्री जो है वो यहाँ पर हो जाएगा। Next question eleventh, naphthalene ball that are used to repel moth and other insect are obtained for. बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार बन चुका है। नेप्थलीन के गोले जिनका उपयोग पतंगे तथा अन्य कीड़ों को भगाने के लिए किया जाता है वो कहाँ से प्राप्त होती है? तो वो कोलतार से प्राप्त होती है। तो ऑप्शन नंबर वन जो है वो यहाँ पर सही है। Next question twelfth, which of the following changes in a simple pendulum will lead to an increase in its time period. एक सरल लोलक में निम्न में से कौन सा परिवर्तन लाने से उसका जो आवृत काल है वो बढ़ जाएगा? बताइए क्या आंसर होगा यहाँ पर। देखिए यहाँ पर आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर वन। सिंपल समझते हैं, जब आप झूले पर झूलते हैं, झूला आगे जाता है पीछे जाता है, तो वो आपका पेंडुलम ऑसिलेशन हो रहा है, एक तरह से पेंडुलम की तरह ही एक जगह से वो बंधा हुआ है और इधर उधर जा रहा है, तो वो पेंडुलम की तरह ही है। अब आपने देखा होगा आप नॉर्मली झूले पर बैठे रहते हैं, झूलते हैं, लेकिन आप क्या होते हैं, ताकि आप जल्दी जल्दी झूलें, टाइम पीरियड को कम करने के लिए आप क्या कर लेते हैं, हाइट को घटा लेते हैं, मतलब आप खड़े हो जाते हैं। अब खड़े होने से क्या हुआ, आप जब यहाँ पर खड़े हो गए तो यहाँ से यहाँ तक का, पहले यहाँ बैठे थे आप नीचे, पहले आप नीचे बैठे थे, अब आप खड़े हो गए तो आप यहाँ आ गए, तो आपने क्या करा, लेंथ को कम कर लिया, जिससे क्या हो गया, टाइम पीरियड भी क्या हो गया, कम हो गया, झूला जल्दी जल्दी चलने लगा। लेकिन अगर आपको टाइम पीरियड बढ़ाना है तो जो लेंथ है वो भी बढ़ानी पड़ेगी, तो इसी वजह से ऑप्शन नंबर वन यहाँ पर सही होगा। आपने देखा होगा, अब आप कभी नहीं भूलेंगे, झूले पर आप खड़े हो जाते हैं ताकि जो उसका टाइम पीरियड है वो कम हो जाए, झूला जल्दी जल्दी चले। लेकिन अगर आप जितनी लेंथ बढ़ाते चले जाएंगे टाइम पीरियड भी उतना ही बढ़ता चला जाएगा। तो ऑप्शन नंबर वन जो है वो यहाँ पर हमारा आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन थर्टीन है, which of the following is generally true for non metal. कौन सा कथन सामान्य रूप से अधातुओं के लिए सत्य है? अधातुओं के लिए जनरली, हमेशा नहीं बोला, जनरली। पहला ऑप्शन ही यहाँ पर हमारा आंसर होगा, they do not react with water. हम पढ़ते हैं नॉन मेटल्स जो होते हैं, अधातु जो होती हैं, वो पानी जल जो होता है उसके साथ अभिक्रिया नहीं करते, जबकि जो मेटल में सोडियम और पोटाशियम होते हैं वो बहुत हाई रिएक्टिव होते हैं एयर और वाटर के साथ, इसी की वजह से उनको कैरोसिन के तेल में रखना पड़ता है। जबकि हम पढ़ते हैं नॉन मेटल में जो फॉस्फोरस होता है वो एयर के साथ बहुत जल्दी रिएक्ट करता है, इसीलिए हमें उसे पानी में रखना पड़ता था। ये जो रिंगिंग साउंड है ये हमें मेटल के अंदर देखने को मिलती है, ना कि नॉन मेटल के अंदर, क्योंकि मेटल सामान्यतः क्या होते हैं, वो हार्ड होते हैं।
They react actively with acid, हम पढ़ते हैं नॉन मेटल जो होते हैं वो एसिड के साथ रिएक्ट नहीं करते। तो यहाँ पर पहला ऑप्शन ही जो है वो इनके बारे में सही हो जाएगा। Next question fourteenth, a boy was walking on a road when suddenly a thunderstorm occur. Thunderstorm वही है आपका जो क्या कहते हैं साइक्लोन है, उसी की वजह से जो है थंडरस्टॉर्म जो है वो आपका अकर होता है। What should he do to protect himself from being struck by lightning. एक लड़का सड़क पर जा रहा था जब अचानक बादलों में कड़कड़ाहट हुई, उसे अपने को बिजली से गिरने से बचाने के लिए क्या करना चाहिए? पेड़ के नीचे खड़ा होना चाहिए, चलते तो बिल्कुल नहीं रहना चाहिए। Get into a nearby water body, नहीं पानी में चला जाएगा तो वो तो करंट लगने का चांसेस, लाइटनिंग आ जाएगी वहाँ पर और चांसेस हो जाएगा। Squat low on the ground, बिल्कुल यही बोलते हैं ना कि जैसे कोई चीज़ ऐसे लेट जाओ धरती पर, तो वो चीज़ है धरती पर नीचे घोड़ियों बैठ जाना चाहिए। तो ऑप्शन नंबर डी जो है वो यहाँ पर सही हो जाएगा। Next question fifteenth, which of the following do plant require as micronutrient for the growth. निम्न में से किस प्रकार के पोषक तत्वों के पौधों, पौधे जो होते हैं, पौधों अपनी वृद्धि के लिए सूक्ष्म पोषक तत्वों के रूप में उनकी आवश्यकता होती है। देखिए दो तरह के न्यूट्रिएंट्स की ज़रूरत होती है प्लांट को, एक होते हैं मैक्रो जो ज़्यादा अमाउंट में चाहिए, एक होते हैं माइक्रो जो कम अमाउंट में चाहिए। जो हम एन पी के पढ़ते हैं, नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटाशियम, ये जो है प्लांट्स को ग्रोथ के लिए ज़्यादा अमाउंट में चाहिए। Nitrogen, phosphorus, potassium, calcium, sulphur, magnesium, carbon, oxygen, hydrogen, ये सारे के सारे आप याद कर लीजिएगा, ये मैक्रो न्यूट्रिएंट्स होते हैं जो ज़्यादा अमाउंट में चाहिए प्लांट्स को। और जब माइक्रो न्यूट्रिएंट्स की बात होती है तो उसमें आ जाते हैं आपके आयरन, कॉपर, निकल, जिंक। देखिए मैग्नीशियम यहाँ पर जो है वो मैक्रो न्यूट्रिएंट में है, जबकि जो मैग्नीज है वो आपका माइक्रो न्यूट्रिएंट में है, कम अमाउंट में चाहिए। क्लोरीन, ये सब कम अमाउंट में चाहिए होते हैं। तो यहाँ पर यही पूछा था कि कौन सा माइक्रो न्यूट्रिएंट है, तो जो कॉपर है वो आपका क्या हो जाएगा यहाँ पर माइक्रो न्यूट्रिएंट हो जाएगा, क्योंकि कैल्शियम तो हमने पढ़ लिया है वो मैक्रो न्यूट्रिएंट्स में आता है, और एन पी के नाइट्रोजन, फॉस्फोरस और पोटाशियम तो मैक्रो में आते ही आते हैं, बाकी सारे भी आप अच्छे से लर्न कर लीजिएगा। तो ऑप्शन फोर वहाँ पर सही था। Next question sixteen, which row of the following table correctly match the term with the respective process of state change. निम्न तालिका में कौन सी पंक्ति अवस्था परिवर्तन का प्रक्रिया के पदों के साथ क्रमांक जो है वो सही मिलान करती है, वो हमको यहाँ पर बताना है। देखिए जब गैस से लिक्विड की फॉर्म बनती है तो उसे हम कंडेंसेशन ही बोलते हैं। जैसे आपने देखा होगा वाटर साइकिल में जो पानी है भाप बन गया है, वो भाप के बाद फिर से बूंदों के रूप में गिरता है, तो वो कंडेंसेशन ही होता है कि गैस का फिर से किसमें बदल गया, लिक्विड में बदलना, उसे हम संघनन ही बोलते हैं। तो ये हमको दो ऑप्शन में मिल रहा है, तो मतलब पहला और दूसरे जो हैं वो यहाँ पर सही हो सकती हैं table. Liquid to solid, liquid to solid बनना हम उसे क्या बोलते हैं, सॉलिडिफिकेशन बोलते हैं, जमना बोलते हैं कि लिक्विड से क्या बना दिया, सॉलिड बना दिया। जैसे आइस होती है लिक्विड से सॉलिड बन गई तो वो सॉलिडिफिकेशन है। Liquid to solid, sorry solid to liquid, जब सॉलिड से लिक्विड बनाएंगे तो वो आपका पिघलना होता है, मेल्टिंग करना होता है। जैसे मेल्ट हो जाती है चोली चीज़ें, आइसक्रीम मेल्ट हो गई, सॉलिड से लिक्विड बन गई, तो वो मेल्टिंग हो गया। तो यहाँ पर जो सही वो पूरी जो स्टेट चेंज दे रखी है वो कौन सी है, वो आपकी ऑप्शन नंबर सेकंड हो जाएगा। मतलब जो सेकंड टेबल दे रखी है वो बिल्कुल सही दे रखी है। बाकी सब्लिमेशन याद रखेंगे, जो डायरेक्ट सॉलिड से गैस बन जाता है, जैसे कैम्फर कपूर वगैरह होती हैं, जलाते हैं तो सीधे गैस बन जाती हैं, तो सॉलिड से गैस बनना सब्लिमेशन होता है। बाकी सारे मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिए हैं, तो सेकेंड ऑप्शन जो है वो यहाँ पर आंसर है। The heat from burning of wood in a room spread to the corner of the room. Identify the process by which heat is transfer. किसी कमरे में लकड़ी के जलने से उत्पन्न ऊष्मा कमरे के कोनों तक फैल जाती है। इस प्रकार प्रक्रिया में पहचान कीजिए जिसमें ऊष्मा का स्थानांतरण हो रहा है। देखिए यहाँ पर आपका कन्वेक्शन और रेडिएशन दोनों होगा। अब हीट के तीन प्रकार मैं नहीं समझाऊंगी, पिछले मॉक टेस्ट में अच्छे से समझा दिए थे। देखिए कंडक्शन जो है ना वो सॉलिड में ही देखने को मिलता है, जैसे चम्मच है, शुरू में आगे गर्म होगी फिर बाद में पीछे गर्म होगी, तो पार्टिकल की हीट जो है टच करते करते जो है एंड तक पहुंच जाती है, तो वो सॉलिड में कंडक्शन होगा। अब यहाँ पर कन्वेक्शन भी होगा कि जो हल्के पार्टिकल हैं ऊपर चले गए, ऊपर वाले भारी पार्टिकल नीचे आ गए, इस तरह से जो है वो हीट ट्रांसफर हो रही है। और यहाँ पर रेडिएशन भी होगा। देखिए आप जो है कमरे के बीच में बैठे हैं, लेकिन जो गर्म हवा है वो कोने तक भी चली जाएगी, किसी मीडियम की ज़रूरत भी नहीं पड़ी तब भी जो है वो वहाँ पर हीट जो है कोने तक भी पहुँच गई। तो कहीं ना कहीं रेडिएशन और कन्वेक्शन, संवहन और विकिरण जो है दोनों प्रक्रिया यहाँ पर है हीट की। तो ऑप्शन नंबर ए जो है वो यहाँ पर सही है। Next question 18, what changes will you observe in a test tube containing hydrochloric acid if a few drop of sodium hydroxide are added to it? जब कुछ बूंदें NaOH मतलब सोडियम हाइड्रोक्साइड के डालने पर एक परखनली जिसमें हाइड्रोक्लोरिक HCl है तो क्या परिवर्तन होगा? मैंने आपको बताया था जब एसिड और बेस रिएक्ट करते हैं तो वहाँ पर क्या है, हीट भी जो है वो उत्पन्न होती है। तो ऑप्शन नंबर थ्री यहाँ पर सही हो जाएगा, इट बिकम वार्म, तो ऑप्शन थ्री हो गया यहाँ पर सही। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन इंपॉर्टेंट है। पिछली क्लास में मैंने सिल्क वाला जो है पूरा प्रोसेस समझाया था, अब ये वाला प्रोसेस भी देख लेते हैं। Identify the correct sequence of step in the processing of hair of sheep to wool. कैसे हमें शीप से जो है जो भेड़ होती है उससे कम हमें कैसे ऊन मिलती है, तो उसमें कौन कौन से चरण आते हैं उनका सही क्रम हमको यहाँ पर बताना है। तो यहाँ पर आंसर होगा, आप जिन बच्चों को पता होगा तो उन्होंने टिक कर लिया होगा ऑप्शन नंबर फोर। बाकी मैं आपको समझा देती हूँ। सबसे पहले ऊन की कटाई होगी, जो शीप है उससे हम ऊन काटेंगे, शियरिंग करेंगे। उसके बाद हमारा शियरिंग के बाद स्काउरिंग होता है, अभिमार्जन होता है, धुलाई होती है, उनकी सफाई होती है। उसके बाद जो है उनकी सॉर्टिंग होती है, छटाई होती है। जैसे शोल्डर वगैरह के जो हेयर होते हैं शीप के, वो बहुत मुलायम होते हैं, वो अच्छे हेयर होते हैं, तो ख़राब हेयर और जो अच्छे हेयर हैं उनको अलग करा जाता है। तो सबसे पहले कटाई हुई, फिर उसकी धुलाई हुई और फिर उसके बाद छटाई हुई, सॉर्टिंग हुई। तो यहाँ पर सी ए और डी, सी ए और डी, और उसके बाद हमारा क्या हो जाएगा, यहाँ पर जो है उसकी कार्डिंग कर ली जाएगी, उसकी धुनाई कर ली जाएगी। धुनते हैं ना रुई को, कहते हैं ना रुई को धुना जाता है, तो वो वहाँ पर धुनाई होगी। और सबसे लास्ट में उसकी हम क्या कर देंगे, उसका यान बनाकर उसकी बुनाई जो है वो करी जाती है और उसको डाई भी करते हैं, उसकी रंगाई जो है वो भी की जाती है। तो सही सीक्वेंस यहाँ पर ऑप्शन नंबर फोर जो था वो था। नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेंटी, फिर से साइक्लोन वाला एक क्वेश्चन मैंने ऐड किया है। चक्रवात के बारे में कौन सा कथन यहाँ पर सही है? Eye of the storm is called a calm area, बिल्कुल अभी समझाया था। झंझा का क्षेत्र एक शांत क्षेत्र होता है, बिल्कुल ये बात सही है। Very high pressure, high pressure नहीं होता, बीच में कैसा हो जाता है, लो प्रेशर हो जाता है, तो ये हो गया गलत। टोर्नेडो में फॉर्म विद इन साइक्लोन, बिल्कुल टोर्नेडो जो है वो भी साइक्लोन के अंदर ही बन जाते हैं। Wind direction contribute to cyclone, बिल्कुल पवन की दिशा जो है चक्रवात में सहयोग करती है, जिधर को पवन चलती है चक्रवात भी उधर की तरफ को ही चला जाता है, बवंडर भी जो है उधर की तरफ को ही चला जाता है। तो ए सी और डी ये वाले फैक्टर जो हैं ये यहाँ पर सही डिफाइन करते हैं रिलेशन टू साइक्लोन को। तो इस तरह से हमने ये बीस क्वेश्चन जो हैं वो
लास्ट में लास्ट ट्वेंटी क्वेश्चन अब हम देखते हैं और इसी के साथ हमारे ये जो हंड्रेड क्वेश्चंस हैं पूरे कंप्लीट हो जाएंगे। कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना है कि कितना आपने स्कोर किया, ताकि आगे जो मैराथन आएगी उसमें मैं उसी तरह से लेवल जो है क्वेश्चंस का वो रखूं। और ये आपके लिए एक तरह से बेस्ट रिवीजन सीरीज़ है, इससे आपको बहुत ज़्यादा हेल्प जो है क्वेश्चंस आपके माइंड में जो है बहुत ही अच्छे से चीज़ें जो हैं वो रट जाएंगे। तो चलिए लास्ट में ट्वेंटी क्वेश्चंस देखते हैं।
Ripening of fruits and growing of vegetable into tree is an example of, क्यों? क्योंकि 28 या 29 में एक दिन ये क्वेश्चन बना था कि जो बड होती है, जो कली होती है, उसका फूलों में खिलना कौन सा परिवर्तन है वो बताना था। और इसी को रिलेट करते हुए मैंने ये क्वेश्चन रखा है और मुझे लगता है ये पक्का किसी ना किसी सेट में क्वेश्चन ज़रूर आएगा। फलों का पकना और पौधों का पेड़ों के रूप में विकसित होना किसका उदाहरण है? तो यहाँ पर आंसर होगा, सोचिए क्या होगा ये, ये आंसर होगा option number C, chemical change and irreversible. ये रासायनिक परिवर्तन है क्योंकि यहाँ पर जो फ्रूट फ्रूट्स पकते हैं ना, वहाँ पर एक रिएक्शन होती है, पूरे पिगमेंट्स में उनके चेंज होता है, तो ये एक पूरा केमिकल रिएक्शन होती है और ये इरिवर्सिबल है, अपरिवर्तनीय है। ऐसा थोड़ी है कि बड़ा पेड़ फिर से छोटा बन जाएगा, नहीं। लेकिन जो क्वेश्चन अट्ठाईस उनतीस में बना था ना कि कली का फूल में खिलना, वो क्या होगा? देखिए सिंपल एक कली है, उस वो क्या हो गई, बस वो खिल गई, कोई रिएक्शन वहां पर नहीं हुई कुछ भी, जैसे ही सनलाइट की प्रेजेंस हुई वो सिंपली खिल गई, तो वो वहां पर केमिकल चेंज नहीं है, वो वहां पर फिजिकल चेंज था और वो भी इरिवर्सिबल था, क्योंकि ऐसा नहीं है
एक बार फूल खिल गया तो दोबारा से उसकी कली नहीं बनेगी, तो वो फिजिकल चेंज था और इरिवर्सिबल, याद रखेंगे वहाँ पर वो आंसर था। यहाँ पर आंसर क्या होगा अगर ये क्वेश्चन बन जाएगा तो वो केमिकल चेंज है और सॉरी ऑप्शन नंबर सी वो केमिकल चेंज होगा और इरिवर्सिबल। केमिकल चेंज वो है जहाँ पर कोई ना कोई रिएक्शन होगी और एक नया सब्सटेंस बनेगा मोस्टली, और वो इरिवर्सिबल होता है। जैसे दूध का दही बनना, वो केमिकल चेंज है, दही का फिर से आप दूध नहीं बना सकते, तो वो इरिवर्सिबल होते हैं। केमिकल चेंज जनरली, मैंने सारों को नहीं बोला, जनरली वो इरिवर्सिबल होते हैं, जनरली वो अपरिवर्तनीय होते हैं। जबकि जो फिजिकल चेंज होते हैं, जैसे मैंने क्या करा, वुड है उसको लकड़ी को काट दिया टुकड़ों में, तो वो क्या है, मैंने सिर्फ उसको काटा, वहां पर कोई रिएक्शन नहीं हुई, वही सब्सटेंस है बस कट गया है, तो वो फिजिकल चेंज है। वहां पर वो फिजिकल चेंज के साथ साथ इरिवर्सिबल भी है, क्योंकि आप लकड़ी के जो छोटे छोटे पीस आपने कर दिया आप उनको नहीं जोड़ पाएंगे एज इट इज जैसे लकड़ी पहले थी। लेकिन मोस्ट ऑफ द टाइम जो फिजिकल चेंज होते हैं ना वो रिवर्सिबल होते हैं, जैसे पानी का भाप बनना, फिर भाप का फिर से पानी बन जाना, तो वो रिवर्स हो गया, चेंज हो गया। तो फिजिकल चेंज और रिवर्सिबल क्या है, केमिकल चेंज और इरिवर्सिबल क्या है, समझ में आ गया होगा आपको। तो ये याद रखेंगे, राइपिंग ऑफ फ्रूट्स और ग्रोइंग ऑफ प्लांट जो है वो आपका केमिकल साथ साथ में इरिवर्सिबल चेंज होगा। लेकिन अगर बड वाला क्वेश्चन फिर से बन जाए कि कली का फूलों में खिलना क्या होगा, तो वो आपका फिजिकल चेंज होगा और इरिवर्सिबल होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन सेकंड, मुझे पूरी उम्मीद है ये किसी ना किसी सेट में आएगा। Two organism are best friend and live together, one provide shelter, water and nutrients while the other prepare and provide food. Such an association of organism is termed as. देखिए थोड़ी आवाज़ आज धीरे हो रही होगी क्योंकि बोलने में दिक्कत हो रही है। दो जीव सबसे अच्छे मित्र हैं और साथ साथ रहते हैं। इनमें से एक आवास, पोषक तत्व और जल प्रदान करता है जबकि दूसरा भोजन बनाता है। तो इस रिलेशन को हम क्या बोलते हैं, ऐसे ऑर्गेनिज्म को हम क्या टर्म देते हैं, उन्हें हम सिम्बायोटिक रिलेशन, सहजीव, सहजीवी जो हैं उनको हम बोलते हैं क्योंकि वो साथ रहते हैं। सिम्बायोटिक रिलेशनशिप जहाँ जो है वो वहाँ पर दिखाते हैं। तो यहाँ पर शेल्टर, वाटर और न्यूट्रिएंट कौन प्रोवाइड कर रहा है, वो प्रोवाइड कर रहा है फंगाई। कौन प्रोवाइड कर रहा है, फंगाई। और खाना कौन बना रहा है यहाँ पर, वो बना रहा है एल्गी। तो याद रखेंगे ये एल्गी और फंगाई का कॉम्बिनेशन होता है और ये एक साथ रहते हैं और ये दोनों ऑर्गेनिज्म एक साथ क्या कहलाते हैं, सिम्बोय सिम्बोइसिस, सहजीवी जो हैं ये कहलाते हैं। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर सही था। ऑटोट्रॉप्स वो होते हैं जो अपना खाना स्वयं बनाते हैं, जैसे पेड़ पौधे हो गए। ये सारे पॉइंट्स जो हैं वो आपको याद रखने हैं। बच्चों ने बताया कि एक क्वेश्चन स्टार्च वाले टेस्ट का भी बना था, तो मैंने एक ऐसा क्वेश्चन ऐड कर दिया है।
क्योंकि आने वाली शिफ्टों में देखने को मिल सकता है। Given below are some food item, नीचे कुछ खाद्य पदार्थ हैं और हमको बताना है किन में ब्लू ब्लैक कलर देखने को मिलेगा विद आयोडीन के सॉल्यूशन के साथ। आयोडीन के सॉल्यूशन से ब्लू ब्लैक कलर तब मिलता है जब हम टेस्ट करते हैं क्या स्टार्च की मंड की। स्टार्च हमारे खाने में स्टार्च होता है, जब हमारा सलाइवा खाने को लेता है तो वो स्टार्च शुगर में कन्वर्ट हो जाता है। याद रखेंगे मोल्ट जो शुगर होती है माल्टोज, उसमें जो स्टार्च है खाने में वो कन्वर्ट हो जाती है आपकी शुगर में। तो स्टार्च के टेस्ट के लिए हम आयोडीन का प्रयोग करते हैं और अगर ब्लू ब्लैक कलर मिलता है तो वहाँ पर पता चलता है कि उस फूड आइटम में स्टार्च है और हम आयोडीन की दो से तीन ड्रॉप जो है वो डालते हैं। तो कौन-कौन से फूड आइटम में हम ये बताएंगे कि वो ब्लू ब्लैक कलर देंगे, it means उनमें स्टार्च है। बॉइल्ड और मैश्ड पटैटो, पटैटो में स्टार्च होता है। जितने भी कार्बोहाइड्रेट वाले फूड होते हैं उनमें स्टार्च की मात्रा होती है। अब देखिए यहाँ पे ये ए तो सही है, इसमें ब्लू ब्लैक कलर मिलेगा। बॉइल्ड एंड च्यूड राइस, देखिए जो च्यूड, च्यूड राइस हैं, चबाए हुए चावल हैं, उनमें जो स्टार्च है, जब आपने चावल को चबाया होगा तो वो स्टार्च शुगर में बदल गया होगा और वो जब वो शुगर में बदल गया होगा तो उसमें स्टार्च रहा नहीं होगा, तो यहाँ पर ब्लू ब्लैक कलर नहीं आएगा, तो ये बाहर हो जाएगा। स्लाइस ऑफ ब्रेड कार्बोहाइड्रेट का सोर्स है, तो इसमें स्टार्च है, तो यहाँ पर भी आपको ब्लू ब्लैक कलर देखने को मिलेगा। ए और सी में बिल्कुल ब्लू ब्लैक कलर देखने को मिलेगा, बाकी शुगर का सॉल्यूशन नहीं, कोकोनट ऑयल नहीं, ये नहीं होंगे, इनमें कार्बोहाइड्रेट की मात्रा नहीं है। तो यहाँ पर जो आंसर होगा वो आपका ए और सी, मतलब ऑप्शन नंबर वन यहाँ पर सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये क्वेश्चन मैंने ऐड किया क्योंकि आपका लॉ ऑफ रिफ्रैक्शन से क्वेश्चन आया। रिफ्रैक्शन में क्या होता है, जब लाइट एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाती है, जैसे ये एयर है और ये वाटर है, है ना, ये अलग-अलग है। लाइट ये एक नॉर्मल हम, अ, खींच देते हैं। जब लाइट एयर, एयर क्या है, एक मीडियम है और वाटर एक अलग दूसरा मीडियम है। जब लाइट एंटर करती है एक मीडियम से दूसरे मीडियम में, मतलब एयर से आई पानी में, जब वो हल्के से भारी में आती है, एयर जो होता है उसका घनत्व, उसकी डेंसिटी जो होती है वो कम होती है as compare to water, water की डेंसिटी ज़्यादा होती है। तो जब वो हल्के से भारी की तरफ आती है लाइट, तो वो क्या होती है, नॉर्मल की तरफ जो है वो बैंड कर जाती है। याद रखेंगे जब लाइट रेयर, रेयर मीडियम कौन सा होगा, जिसकी डेंसिटी कम होगी, जैसे एयर हो गया यहाँ पे, और डेंसर मीडियम वो होगा जिसकी डेंसिटी ज़्यादा होगी, वो वाटर हो गया यहाँ पर। तो जब लाइट रेयर से डेंसर मीडियम में आती है ना, तो वो नॉर्मल की तरफ बैंड कर जाती है।
यही लॉ ऑफ रिफ्रैक्शन होता है। और जब लाइट डेंसर से रेयर में जाती है, डेंसर से रेयर में जाती है, तो वो नॉर्मल से दूर जाती है। तो ऐसा ही क्वेश्चन एग्जाम में बना कि फिश वाला जो होता है ना, वो फिश पे जब अपना डंडा मारेगा फिश को पकड़ने के लिए, तो उसको एग्जैक्ट कहाँ मारना होगा वो डंडा। उस केस में भी क्या होगा, ये एयर है, ये वाटर है, ठीक है। जब ये, ये सपोज यहाँ पर फिश है, ये यहाँ पर जो है आपकी फिश है। अब जब उसने फिश को देखा तो लाइट से पहले यहाँ ही फिश से टकराकर उसकी आंखों में गई होगी, तो फिश से टकराकर वापस जाएगी, तभी तो उसको वो ऑब्जेक्ट दिखेगा। लाइट का कॉन्सेप्ट यही तो होता है, लाइट वस्तु से टकराती है और फिर वो हमारी आंखों में आती है। तो लाइट जो है फिश से टकराई और फिश से टकराने के बाद हमारी वापस आंखों में जाएगी। तो इस केस में जब लाइट वापस जा रही होगी पानी से एयर की तरफ, लाइट कहाँ जा रही है, पानी से एयर की तरफ। तो जब भी लाइट पानी से एयर की तरफ जाएगी, मतलब ये डेंसर मीडियम है और ये रेयर मीडियम है। तो जब लाइट डेंसर से रेयर में जाती है वो तो नॉर्मल से दूर हो जाती है, नॉर्मल की तरफ नहीं जाती, नॉर्मल से दूर हो जाती है। तो इस केस में जब वो ऐसे होगी तो जो दिखेगा उसको वो फिश जो है उसको थोड़ी ऊपर दिखेगी। तो असल में वो फिश ऊपर नहीं है, वो फिश जो है वो नीचे है, तो उसको जो है डंडी थोड़ा नीचे मारनी होगी, तभी वो एग्जैक्ट निशाने पर उसको लगा पाएगा, क्योंकि जो उसको दिखाई दे रहा है असल में वो वहाँ है नहीं। क्यों? क्योंकि वहाँ पर लग रहा है कौन सा नियम, लॉ ऑफ रिफ्रैक्शन का जो है वहाँ पर काम हो रहा है कि जब लाइट एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाती है तो वहाँ पर उसकी जो स्पीड है वो भी चेंज हो जाती है और वो नॉर्मल की तरफ या तो बैंड करेगी या उससे दूर चली जाएगी। अब देखिए जब लाइट रेयर से डेंसर में जाती है ना तो उसकी स्पीड कम हो जाती है, ये बात भी आप याद रखेंगे। तो यहाँ पर मीडियम ए को बोला डेंसर है, वो डेंसर है, ठीक है, मीडियम बी से, तो मीडियम बी क्या हो गया, रेयरर हो गया। तो कौन सा कथन यहाँ पर सही है ये हमको बताना है। तो सीधी सी बात है, स्पीड ऑफ लाइट जहाँ हल्का होगा वहाँ ज़्यादा होगी और जहाँ भारी होगा लाइट को निकलने में दिक्कत होगी। तो डेंसर मीडियम में लाइट जो है उसकी स्पीड कम हो जाती है और रेयरर मीडियम में लाइट की स्पीड ज़्यादा होती है। तो speed of light is more in medium B than medium A. बिल्कुल माध्यम ए की अपेक्षा माध्यम बी में प्रकाश की गति अधिक होगी। क्यों अधिक होगी? क्योंकि प्रकाश जो है वो रेयरर मीडियम में जो है फास्ट गति वहां पर करेगा। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर सही होगा। Next question fifth, a bicycle is moving on a straight road at a constant speed, the wheel of the cycle exhibit. कोई साइकिल किसी सीधी सड़क पर नियत चाल से चल रही है तो साइकिल के पहिए पर बताने हैं कौन कौन सी गति वहां पर होती है। मोशन क्या होता है? सिंपली जब एक ऑब्जेक्ट कहीं एक स्थान से दूसरे स्थान पर समय के साथ उसमें परिवर्तन आता है तो वो आपका मोशन होता है, गति होती है, ठीक है। समय के साथ वस्तु के स्थान में परिवर्तन सिंपल मोशन है। अब वो पहिया गोल गोल घूम रहा है तो वो सर्कुलर मोशन तो वहां पर है, तो सर्कुलर मोशन तो होगा।
स्थानांतरणीय या ट्रां-, ट्रांसलेशन मोशन कौन सा होता है जिसमें सिंपली एक वस्तु अपनी पोजीशन चेंज करती है टाइम के साथ। तो सीधी सी बात है, साइकिल पहले यहाँ थी, वो चलते हुए इधर आ गई, तो यहाँ पर ट्रांसलेशन मोशन तो बिल्कुल हो रहा है और साथ में यहाँ पर पीरियोडिक मोशन भी होगा, आवृत्ति गति भी होगी। क्यों? क्योंकि जो बाइसिकल है वो कांस्टेंट स्पीड से चल रही है, तो पहिया बार बार एक ही स्पीड से एक ही समय पर जो है चक्कर जो है वो अपना पूरा लगाएगा। तो याद रखेंगे यहाँ पर क्या आंसर होगा, ऑप्शन नंबर वन आंसर होगा। सर्कुलर ट्रांसलेशन तो सभी में होगा, अगर वो अपनी पोजीशन चेंज कर रहा है समय के साथ तो ट्रांसलेशन मोशन वहाँ पर हो जाएगा। और पीरियोडिक मोशन तो यहाँ पे हो रहा है क्योंकि कांस्टेंट स्पीड है जिसकी वजह से हमें आवृत्ति गति देखने को मिलेगी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका क्वेश्चन नंबर सिक्स। यहाँ वेनेशन से क्वेश्चन आया, टाइप ऑफ रूट से क्वेश्चन आया, मॉक टेस्ट में मैंने ये बताया भी था, पहले वाले मॉक टेस्टों में भी एक बार फिर से करा देते हैं। Which type of leaf pattern that is leaf venation and root type are present in bamboo. बांस के पौधों की पत्तियों में सिरा विन्यास और जड़ किस प्रकार की होती है। जब भी पत्तियों में आपको सीधी सीधी लाइनें देखने को मिलेंगी, हमारी भी तो अंदर क्या होती है, नसें होती है ना, वेसल्स होती हैं, सेम ऐसी पौधों में भी होती हैं। तो जब उनकी वेसल्स नलियां सीधी सीधी होती हैं, सीधी सीधी रेखाएं आपको पत्ती में दिखाई देंगी, तो वो आपका रेटिकुलेट वेनेशन होता है। क्या होता है, सॉरी रेटिकुलेट नहीं, वो आपका पैरेलल वेनेशन होता है, समांतर शिरा विन्यास होता है, क्योंकि वहां पर सीधी सीधी लाइनें होती है, पैरेलल होती हैं वो। ठीक है, और जिनमें पैरेलल वेनेशन होगा, सीधी सीधी लाइनें होंगी पत्तियों में, उनकी जो जड़ें होती हैं ना वो फाइब्रस रूट होती है, रेशेदार जड़ें होती है जिनमें गुच्छे होते हैं। अब यहाँ पर कौन कौन से आपको याद रखने हैं, तो यहाँ पर आंसर ऑप्शन नंबर फोर होगा, क्योंकि बैम्बू में ये होता है। बैम्बू के साथ बनाना अगर आ जाए, बनाना के साथ अगर ग्रास आ जाए या वीट या गेहूं का पौधा हो जाए, तो इन सब में पैरेलल वेनेशन समांतर सिरा विन्यास ही देखने को मिलता है। और जहाँ पैरेलल वेनेशन होता है वहाँ पर जड़ें रेशेदार होती हैं, गुच्छों में होती हैं। और जिनमें आपकी पौधों में आपने देखा होगा जाल बने होते हैं स्पाइडर जैसे, इस तरह से, वो होता है आपका क्या, रेटिकुलेट वेनेशन, जाली रूपी शिरा विन्यास। और उनमें जो जड़ें होती है ना वो टैप रूट होती है, मूसलाधार जड़ें होती है, एक मेन जड़ होगी, बाकी छोटी छोटी जड़ें जो है उसमें से निकलनी होंगी, जैसे गाजर में देखने को मिलता है। तो बैम्बू में आपको पता होना चाहिए कौन सा जो है आपका देखने को मिलता है। तो बैम्बू में आपका पैलर वेनेशन होता है और साथ में उसकी जड़ें कैसी होती हैं, फाइब्रस रूट होता है। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सेवेंथ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बच्चों ने मुझे बताया कि एक क्वेश्चन जो है ये आपका इस तरह का वेलोसिटी टाइम ग्राफ वाला जो क्वेश्चन है मोशन वाले चैप्टर से, वहां से बना। इसको समझ लेते हैं।
A object is moving linearly with a uniform velocity if the time is representing along x axis. यहाँ पर एक्स एक्सिस हो गया नीचे वाली लाइन, इसमें टाइम है और वाई एक्सिस पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर वेलोसिटी हो जाएगी क्योंकि वी से वेलोसिटी हो गया। If the time is represented along x axis, बिल्कुल, तो यहाँ पर हमको बताना है कौन सा कथन सही होगा। पहली बात तो ये कैसा ग्राफ है, वेलोसिटी टाइम ग्राफ है, तो ऑप्शन नंबर सेकंड में डिस्टेंस टाइम लिखा है, ये यहाँ से बाहर हो गया, और ऑप्शन नंबर फोर में भी डिस्टेंस टाइम लिखा है, जबकि डिस्टेंस की बात नहीं हो रही, ये वेलोसिटी टाइम ग्राफ है। तो पहली बात तो ये velocity time graph of the motion will be straight line parallel to Y axis. देखिए अब इसने यहाँ पर ये बोला है कि यूनिफॉर्म वेलोसिटी है, मतलब वेलोसिटी चेंज नहीं हो रही है। अगर सपोज वेलोसिटी 10 है और ये टाइम एक्स एक्सिस में दे रखा है, टाइम यहाँ पर एक घंटा, दो घंटा, तीन घंटा, तो मैं टाइम तो बढ़ाती जा रही हूँ लेकिन मेरी वेलोसिटी कांस्टेंट है, सेम है, वो 10 की 10 ही रहेगी, तो वो इसी लाइन से चलती रहेगी। तो इस केस में ये जो वेलोसिटी है वो क्या है, वो वेलोसिटी जो है पैरेलल है किसके, एक्स एक्सिस के। तो ऑप्शन नंबर थ्री यहाँ पर जो है वो सही होगा। एक बार मैं फिर से समझा देती हूँ। ये एक्स एक्सिस पर बोला टाइम है, सपोज ये एक घंटा, दो घंटा, तीन घंटा, इसने बोला यूनिफॉर्म वेलोसिटी, मतलब वेलोसिटी जो है एक समान वेग है, वो 20 की स्पीड से चले जा रही है, मतलब उसकी वेलोसिटी जो है वो चेंज नहीं हो रही। तो अगर यहाँ पर 20 की स्पीड है एक घंटे में, तो दो घंटे में भी 20 की है, तीन घंटे में भी 20 की है, क्योंकि यूनिफॉर्म है, तो एक पैरेलल लाइन बन गई ना वेलोसिटी की। और ये जो वेलोसिटी की पैरेलल लाइन बनी है ग्राफ में, तो ये पैरेलल है किसके, ये जो एक्स एक्सिस है टाइम वाला, इसके पैरेलल है। तो ऑप्शन नंबर थ्री यहाँ पर सही होगा। Velocity time graph of the motion will be straight line, straight line है ये बिल्कुल, पैरेलल टू एक्स एक्सिस, ये पैरेलल है किसके, एक्स एक्सिस के। तो इस तरह से यूनिफॉर्म वेलोसिटी में हम ये वाला डायग्राम बनाते हैं। और जब हमारी टाइम के साथ वेलोसिटी भी चेंज हो रही होती है तो हम इस तरह वाला डायग्राम बना लेते हैं कि ये समय है एक दो तीन घंटा, ये वेलोसिटी थी दस बीस तीस, तो समय के साथ देखिए यहाँ पर चेंज बीस हो गई, फिर तीस हो गई, फिर चालीस हो गई। तो जब वेलोसिटी भी चेंज हो रही है टाइम के साथ तो ऐसा वाला ग्राफ बनेगा। जब स्पीड या वेलोसिटी चेंज नहीं हो रही टाइम के साथ तो ये पैरेलल वाला ग्राफ बनता है। तो ऑप्शन नंबर थर्ड जो है वो यहाँ पर आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, जो टेन क्लासेस कराई थी वहां पर भी बताया था मैंने इस तरह का question. What should be the minimum height of a plane mirror to get a full image of a object of two metre height. एक समतल दर्पण में दो मीटर ऊंचाई की वस्तु का पूर्ण प्रतिबिंब प्राप्त करने के लिए दर्पण की न्यूनतम ऊंचाई कितनी होनी चाहिए। मुझे मिरर में अपनी फुल इमेज देखनी है तो मिरर कितना होना चाहिए, मिरर की हाइट कितनी होनी चाहिए, वो कम से कम मेरी
हाइट की आधी होनी चाहिए, तभी मैं अपना पूरा जो इमेज है, पूरा जो प्रति प्रतिबिंब है वो मिरर में देख पाऊंगी। तो यहाँ पर यही पूछा है कि मिनिमम मिरर की जो प्लेन मिरर है उसकी मिनिमम कितनी हाइट होनी चाहिए, तो वो ऑब्जेक्ट की जो हाइट है उसकी लगभग मिनिमम आधी तो होनी ही चाहिए। तो ऑप्शन नंबर वन यहाँ पर सही हो जाएगा। तो इस तरह का क्वेश्चन और कैसे बनेगा कि सीमा जो है मिरर में दर्पण में खड़ी है, अब उसको दर्पण में अपना पूरा प्रतिबिंब देखना है, तो बताइए दर्पण को कितना आकार का होना चाहिए। तो इस तरह से थोड़ा लंबा कर देंगे वो, लेकिन कॉन्सेप्ट वही होगा, चीज़ें क्लियर हैं तो आप कर पाएंगे। तो उसकी जो हाइट है मिरर की वो ऑब्जेक्ट की आधी होनी ज़रूरी होती है। Next question ninth, identify the statement given is true about the cell. Cell से क्वेश्चन बनने के पूरे पूरे चांसेस हैं। Cell can be easily seen with the naked eyes. देखिए जो कोशिकाएं होती हैं वो नग्न आंखों से देखी जा सकती है। हमारे हाथ में सेल है, क्या आप उनको देख पा रहे हैं? नहीं, माइक्रोस्कोप से ही देख पाएंगे, तो ये तो गलत हो गया। Egg, insect egg is not a cell. जो कीट के अंडे होते हैं उनमें कोशिका नहीं होती, ये भी गलत है, ठीक है। तो ये उनमें तो वो तो सेल होता है। A single cell can perform all the function in a unicellular organism. बिल्कुल ये बात यहाँ पर सही है। एक एकल कोश के, एक कोश के जीवों में सभी कार्य कर सकती है, जैसे अमीबा में। अमीबा सारा करता है, खाना भी लेता है, खाने को बाहर भी निकालता है, इजेशन भी करता है, डाइजेशन भी करता है, और है ना, बहुत सारी चीज़ें करता है। तो वो यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म में ऑल फंक्शन परफॉर्म कर सकता है एक सिंगल सेल। तो ये पॉइंट यहाँ पर सही है और इसका एग्जाम्पल भी होता है अमीबा। तो यही यहाँ पर ट्रू था सेल के विषय में। बाकी the size and the shape of the cell is uniform नहीं, देखिए साइज और शेप जो होती है सेल की वो डिफरेंट होती है। जो मल्टी सेलुलर अलग-अलग बहुकोश के जीव होते हैं उनमें कोशिकाओं की आकृति और आकार जो है वो यूनिफॉर्म नहीं होता, वो अलग-अलग होता है, डिफरेंट होता है। तो ऑप्शन नंबर डी जो है वो भी यहाँ पर गलत हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर थ्री यहाँ पर सही है। Next question tenth, yeast is used in wine and beer industries because, because it respire. शराब और बियर उद्योग में ईस्ट का प्रयोग करा जाता है क्योंकि यह श्वसन करता है। देखिए क्योंकि ये श्वसन करता है अनएरोबिकली प्रोड्यूसिंग अल्कोहल, अकोशिकीय, अनएरोबिक रूप से स-, आपका शराब का उत्पादन करना। देखिए हमारी बॉडी में हम एरोबिक रेस्पिरेशन करते हैं और वो ऑक्सीजन की मौजूदगी में होता है, और जब ऑक्सीजन नहीं होती तो वो वाला रेस्पिरेशन कहलाता है अनएरोबिक रेस्पिरेशन, जो हमें ईस्ट में, खमीर में देखने को मिलता है। और उसका रिजल्ट ये होता है कि हमें क्या मिल जाती है, वहाँ पर अल्कोहल जो है वो प्राप्त हो जाती है, साथ में कुछ अमाउंट में कार्बन डाइऑक्साइड भी प्राप्त होती है। तो यहाँ पर जो आंसर होगा
Because it respire anaerobically producing alcohol. Option number C जो है वो यहाँ पर हमारा सही हो जाएगा और कोई ऑक्सीजन वहाँ पर उस टाइम नहीं होती। अब देखिए इंडिकेटर से क्वेश्चन आएगा, ज़रूरी थोड़ी है हर बार चाइना रोज या ऐसा कोई क्वेश्चन है, ऐसे भी तो क्वेश्चन आ जाएगा जैसे ये है। तो क्वेश्चन टॉपिक के ही इर्द गिर्द होते हैं, बस आप घबरा जाते हैं, तो वहाँ पे घबराना नहीं है, अच्छे से करना है। कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट और चूज द करेक्ट स्टेटमेंट. यहाँ पर जो कथन दिए उनको पढ़ना है और सही कथन का हमें चुनाव करना है। टाइम कम होता है ना, तो इस वजह से ऐसा होता है कि साइंस में क्वेश्चन गलत हो जाते हैं, तो टाइम मैनेजमेंट करना होगा। बेस्ट क्वेश्चन ढूंढिए, 20 में से 15 क्वेश्चन ऐसे ढूंढ लीजिए जो आप कर पाएँ। 5 क्वेश्चन छोड़ भी देंगे कोई दिक्कत नहीं है। 15 क्वेश्चन आप थ्योरी के कर लें और 7 क्वेश्चन पेडागॉजी के सही हो जाएंगे तो आपका काम जो है वो हो जाएगा, ठीक है। क्योंकि टाइम कम है, क्वेश्चन बहुत ज़्यादा है, तो 2-4 क्वेश्चन पे आपको अगर लगता है नहीं होंगे तो छोड़ दो, कोई दिक्कत नहीं है। उससे क्या होगा, जो आते हैं एटलीस्ट वो तो कर पाओगे आप। Both acid and base change colour of all indicator, ये बात तो बिल्कुल हो गई गलत। आपने देखा होगा जो एसिड होते हैं वो क्या करते हैं, नीले को लाल कर देते हैं, नीले लिटमस को लाल कर देते हैं। लो तो उस केस में लाल लिटमस तो लाल ही रहता है ना, तो वहाँ पर कलर थोड़ी चेंज हुआ, तो ये पॉइंट तो हो गया गलत। दूसरा क्या कहता है कि if the indicator give a colour change with acid, अगर कोई इंडिकेटर एसिड अम्ल में अपने रंग में परिवर्तन लाता है तो it does not give change with the base, तो वो क्षारक के साथ कोई परिवर्तन नहीं लाता, ये बात भी गलत है। अब अगर मैं चाइना रोज़ की बात कर लूँ तो वो दोनों में चेंज लाता है, है ना, एसिड के साथ वो डार्क पिंक रंग दे देता है और भैया बेस के साथ वो ग्रीन कलर देता है, तो उसमें ऐसा थोड़ी हो रहा है कि बेस के साथ कोई कलर नहीं दे रहा, तो ये बात भी गलत हो गई। If a indicator change colour with base, अब ये इसको उल्टा करके कह रहा है, अगर वो बेस के साथ कलर चेंज कर रहा है, क्षारक के साथ अगर कोई सूचक जो है अपने रंग में परिवर्तन कर रहा है तो वो एसिड के साथ नहीं करेगा, तो ये बात भी गलत हो गई। तो यहाँ पर जो सही कथन होगा फिर वो एक ही बचा और डी, या फिर देख लेते हैं एक बार, change of colour in the acid and the base depend on the type of indicator. बिल्कुल अम्ल और क्षारक के जो रंग परिवर्तन है वो सूचक के प्रकार पर निर्भर करता है, तो यहाँ पर सही कथन जो है वो ओनली डी आपका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखने से पहले ये देख लेते हैं एक बार, मैंने सारे फिर से लिख दिए हैं यहाँ पर एक साथ आपके लिए, क्योंकि क्वेश्चन यहाँ से बनेगा। टर्मरिक जो है वो रेड रहता है बेसिक सॉल्यूशन में, जैसे आप साबुन जो है रगड़ते हैं अगर किसी हल्दी लगी हुई शर्ट पे तो वो लाल हो जाता है, क्यों? क्योंकि वो बेस है और सेम कलर का रहता है, मतलब येलो रहेगा किसमें, एसिडिक में। चाइना रोज की बात करें तो वो डार्क पिंक होता है एसिड के साथ और बेस के साथ हो जाता है ग्रीन, ठीक है। और जिन सॉल्यूशन में कलर चेंज नहीं होता लाल और ब्लू लिटमस का, तो वो सॉल्यूशन होते हैं आपके न्यूट्रल सॉल्यूशन, जैसे एग्जाम्पल हो गया यहाँ पर शुगर, ठीक है। और फिनोफ्थलीन में और यहाँ पर फिनोफ शुगर के साथ साथ आपके जो न्यूट्रल रिएक्शन होती है, जो सॉल्ट होते हैं, जो न्यूट्रल सॉल्ट होते हैं जैसे सोडियम क्लोराइड, उसमें भी कलर जो है चेंज नहीं होगा क्योंकि वो न्यूट्रल स्टेट में है।
तो वहाँ पर इंडिकेटर में कोई कलर चेंज देखने को नहीं मिलता। फिनोफ्थलीन की बात करें तो वो क्या होता है, कलरलेस रहता है एसिड में। एसिड में कोई कलर चेंज नहीं करेगा, लेकिन बेस में जो है, जैसे सोडियम हाइड्रोक्साइड बेस हो गया तो वहाँ अपना कलर जो है वो पिंक कर देता है। जब मिथाइल ऑरेंज की बात करते हैं वो रेड कलर देता है एसिड में और येलो कलर देता है बेसिक में। ये इंपॉर्टेंट है, मिथाइल ऑरेंज का याद रखिएगा कि रेड कलर एसिड में और येलो कलर बेस में। रेड कैबेज इंडिकेटर, जो लाल लाल पत्ता गोभी आती है वो पर्पल कलर का एक सॉल्यूशन वहाँ पर होता है, जब एसिड में डाला जाता है तो रेड देता है और बेसिक सॉल्यूशन के साथ वो ग्रीन देता है। जैसे आपका चाइना रोज़ में होता है सेम वैसे ही चाइना रोज़ कैसा होता है, सफ़ेद रंग का जो गुड़हल का पौधा होता है ना वो वो चाइना रोज़ होता है आपका। तो ये सारे इंडिकेटर का एक साथ दिखा दिए, तो स्क्रीनशॉट जो है वो आप खींच लीजिएगा। Next question twelfth, the mountaineer carry oxygen with them because, पर्वतारोही अपने साथ ऑक्सीजन सिलेंडर लेकर जाते हैं क्यों? क्योंकि the amount of air available to the person is less than the than that of ground. बिल्कुल वहाँ उपलब्ध वायु की जो मात्रा है भूतल पर उपलब्ध की जो एयर है, जो भू भूतल पर एयर है उसकी मात्रा जो है वहाँ पर जो ऊपर होती है वायु वहाँ पर कम होती है, तो इसी वजह से ऑक्सीजन कम होता है। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, बच्चों ने बताया जाइलम और फ्लोएम से क्वेश्चन बना था 28 दिसंबर को, तो ये क्वेश्चन मैंने ऐड किया। एनसीईआरटी में एज इट इज दे रखा है मैच द फॉलोइंग, सिंपल वही उठा के मैंने यहाँ पर रखा है, तो देख रहे हैं कितना एनसीईआरटी ही है सब कुछ। Match structure given in column one with function given in column two. Column A में दी गई संरचनाओं का कॉलम बी में दिए गए प्रक्रमों से मिलान करना है। स्टोमेटा का काम क्या होता है, ये पत्तियों में रंध्र होते हैं जो आपके किसमें मदद करते हैं, ट्रांसपिरेशन वाष्पोत्सर्जन में मदद करते हैं। तो रंध्र जो है पानी को बाहर निकालने में मदद करते हैं, क्योंकि प्लांटों को थोड़े अमाउंट में पानी चाहिए होता है, बाकी सारा पानी जो है ट्रांसपिरेशन की प्रोसेस के थ्रू जो है पत्तियों से बाहर निकल जाता है। जाइलम का काम क्या होता है, देखिए जाइलम में आवाज़ आ रही है जल की, जय जाइलम जल, तो ये मदद करते हैं ट्रांसपोर्ट ऑफ वाटर, पानी को अलग अलग जगह पर पहुंचाने का काम कौन करते हैं, जाइलम ऊतक। ऊतक क्या होते हैं, टिश्यू, तो जाइलम टिश्यू होते हैं प्लांट में, जो क्या करते हैं, पानी का जल का परिवहन करते हैं। जो रूट हेयर होते हैं, मूल रोम होते हैं, ये क्या करते हैं, ये आपका करते हैं एब्जॉर्प्शन ऑफ वाटर, ये जल का अवशोषण करते हैं। तो सी का आपका क्या हो जाएगा, थर्ड का यहाँ पर ए हो जाएगा। फिर उसके बाद फ्लेम, जैसे जाइलम का काम होता है जल का ट्रांसपोर्ट करना, ऐसे ही फ्लेम का काम होता है ट्रांसपोर्टेशन ऑफ फूड या nutrients to different part of the plant. तो प्लांट के जो डिफरेंट पार्ट्स हैं उनको फूड उन तक पहुंचाने का काम होता है फ्लेम का।
तो याद रखेंगे जाइलम में जल की आवाज़ आ रही तो ट्रांसपोर्ट ऑफ क्या हो जाएगा, वाटर हो जाएगा। और फ्लेम क्या करता है, टिश्यू ट्रांसपोर्ट ऑफ फूड करता है। तो मैंने सीधा आंसर लिख दिया क्योंकि ये मैच द फॉलोइंग जो है एनसीईआरटी वाला है, तो आंसर जैसे चार ऑप्शन देगा तो वहाँ पर आंसर आपका इस तरह से हो जाएगा, फर्स्ट का बी, सेकंड का डी, थर्ड का ए और फोर्थ का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फोर्टीन, यहाँ पर मैच करना था कॉलम ए का कॉलम बी से। देखिए एक क्वेश्चन जरूर खरीफ और रबी की फसलों से बनेगा। खरीफ की फसलें वो होती हैं जो समर की फसल होती हैं, गर्मी की फसल होती हैं, जुलाई के टाइम पर बोई जाती हैं और अक्टूबर नवंबर के टाइम में उनको निकाल लिया जाता है, हार्वेस्ट कर लिया जाता है। तो खरीफ की फसलें हो जाएंगी यहाँ पर पैडी और आपकी मेज, धान और मक्का। क्यों? क्योंकि इनको ज़्यादा पानी चाहिए होता है, तो ए का मिलान होगा ई से। रबी की फसलें वो होती हैं जो विंटर की फसल होती है, जैसे अभी क्या हो रहा है आपने देखा होगा गेहूं वगैरह जो है बोए जा रहे हैं, तो यहाँ पर आ जाएगा आपका वीट, ग्राम और पी, गेहूं, चना और मटर। केमिकल फर्टिलाइजर में हम पढ़ते हैं ना एन पी के, ये आपके नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटाशियम, ये केमिकल फर्टिलाइजर होते हैं। तो केमिकल फर्टिलाइजर में आपका आ जाएगा यूरिया और सुपर फॉस्फेट। और ऑर्गेनिक मैन्योर में हो जाएगा आपका जो जीव जंतुओं के खाद, गोबर वगैरह होता है, animal excrete, cow dung, urine and plant waste, वो सारा आपका ऑर्गेनिक मैन्योर हो जाएगा, कार्बनिक खाद हो जाएगा। तो इस तरह से मिलान जो है वो करने को आपको देखने को मिलेगा। तो मैंने ये आपको समझाया, आंसर मैंने डायरेक्ट यहाँ पर दे दिया था, फर्स्ट का ई, सेकंड का डी, बाकी ऑप्शन मिला के वो दे देंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन फिफ्टीन, यहाँ पे फिर से मैंने मैचिंग के लिए आपको दो चीज़ें रखी हैं और बहुत सारी चीज़ें आपको यहाँ समझ में आ जाएंगी। देखिए जो पॉलिएस्टर होता है तो वो क्या है बताइए, वो फैब्रिक है that do not wrinkle easily, कपड़ों को आसानी से बल नहीं लगने देता, उनमें जो रिंकल्स आ जाते हैं वो आसानी से नहीं लगते। जो पॉलिएस्टर के कपड़े होते हैं वो बहुत चिकने होते हैं। टेफलॉन, टेफलॉन जो होता है ये यूज्ड होता है नॉन स्टिक कुकवेयर में, जो ना चिपकने वाले भोजन के पात्र हैं। पूछा जाएगा वो किस आ, किसके बने होते हैं, वो टेफलॉन के होते हैं। तो सेकंड का मिलान हो जाएगा आपका सी से। रेयॉन जो होता है जिसे हम सेमी सिंथेटिक या आर्टिफिशियल सिल्क भी बोलते हैं, वो किससे प्रिपेयर होता है, वो वुड के पल्प से, काष्ठ की लुगदी से प्रयोग कर कर बनाया जाता है। और जो नायलॉन होता है ये पैराशूट और स्टॉकिंग, जो पैराशूट और मोजे होते हैं उनको बनाने में आपके नायलॉन का प्रयोग किया जाता है। तो इस तरह से मिलान हम यहाँ पर कर देंगे। पहले का किससे हो जाएगा, डी से, तो फर्स्ट का डी हमको तीन ऑप्शन में यहाँ दिख रहा है। फिर सेकंड का मिलान किससे हो जाएगा, सी से, वो हमको किस में दिख रहा है, ये रहा, तो हमारा आंसर हो जाएगा इसमें भी अच्छा सेकंड का सी। फिर देख लेते हैं थर्ड का, थर्ड का हमारा ए है, तो थर्ड का ए इस वाले ऑप्शन में दिख रहा है, तो सेकंड ऑप्शन हमारा यहाँ पर आंसर हो गया। Next question sixteen, which of the following statement is incorrect, कौन सा कथन यहाँ पर गलत है।
Fossil fuels are obtained from dead remain of plant and animal. बिल्कुल जो जीवाश्म ईंधन होते हैं वो पौधों और जानवरों के मृत अवशेषों से प्राप्त होते हैं। जितने भी हमारे फॉसल फ्यूल में पेट्रोलियम, वो सॉरी पेट्रोलियम आ गया है ना, कोल आ गया आपका, तो ये क्या है, डेड रिमेन ऑफ प्लांट और एनिमल है और ये हमारे फॉसल फ्यूल है, तो ये बात तो सही है। C N G is more polluting fuel than petrol, ये बात ही यहाँ पर गलत है और गलत ही पूछा था। सी एन जी तो कम प्रदूषण करती है और ये कहती है ज़्यादा प्रदूषण करता है, तो ये बात हो गई यहाँ पर गलत और यही हमारा आंसर हो जाएगा। बाकी coke is the pure form of carbon, तो याद रखेंगे इस तरह का क्वेश्चन बन सकता है, तो याद रखना ये बात सही है। Coal tar is a mixture of various substance, तो ये बात भी यहाँ पर सही है, तो ऑप्शन सेकंड ही हो गया गलत। यहाँ पर ग्रीन हाउस से बच्चों ने बोला था एक क्वेश्चन बना है, तो ग्रीन हाउस के नाम, गैसेस के नाम याद रखिएगा। Which of the following is not a green house gas, कौन सी पौधाघर गैस नहीं है ये हमको बतानी है। कार्बन डाइऑक्साइड होती है, सल्फर डाइऑक्साइड भी होती है, मीथेन जो होती है वो भी होती है। चलिए अब आपको कमेंट बॉक्स में मुझे मीथेन का फॉर्मूला बताना होगा, अगर किसी को पता हो सी एच से होते हैं, अब बताइए नीचे क्या आएगा। तो मीथेन का फॉर्मूला जो है वो कमेंट बॉक्स में बताना है, बताइए क्या होगा। बाकी नाइट्रोजन जो है, देखिए ये तो एयर हवा में ऐसे ही पाई जाती है, तो ये ग्रीन हाउस गैस नहीं होती, तो यहाँ पर जो आंसर हो जाएगा वो आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। वा-, बाकी वाटर वेपर, वाटर वेपर भी आपके ग्रीन हाउस में बहुत बड़ा रोल प्ले करती है। उसके बाद सी एफ सी, क्लोरोफ्लोरोकार्बन, ये भी ग्रीन हाउस गैस है, ठीक है, तो नाइट्रोजन यहाँ पर नहीं होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन 18, a merry, a merry go round is moving at a non varying speed of 10 metre per second, it implies that. चक्रदोला 10 मीटर पर सेकंड की अपरिवर्ती गति से घूमता है, इससे क्या मतलब है? इससे मतलब है कि it is moving with a uniform acceleration, ये एक समान त्वरण से घूम रहा है। देखिए दो चीज़ होती है, एक होती है स्पीड और एक होती है वेलोसिटी। स्पीड में हम डिस्टेंस की बात नहीं करते, हम कह रहे हैं बस वो बंदा इस स्पीड से जा रहा है। लेकिन जब भी वेलोसिटी की बात होती है तो वो वहाँ पर बताता है क्या, वो बताती है डायरेक्शन। अब जब बच्चा गोल घूम रहा है तो सीधी सी बात है वो ऐसे जा रहा है, तो पहले डायरेक्शन ऐसे थी, फिर डायरेक्शन ऐसे हो गई, फिर ऐसे, फिर ऐसे, फिर ऐसे, तो कहीं ना कहीं डायरेक्शन में वहाँ चेंज आ रहा है। और जब डायरेक्शन में चेंज आता है तो याद रखेंगे वो वेलोसिटी में भी चेंज लेकर आएगा। जब भी आप चल रहे हैं वहाँ पर खाली चल रहे हैं तो वो स्पीड है, लेकिन जब आप दिशा को भी कंसिडर कर रहे हैं तो वो वेलोसिटी है। अब जब आप गोल घूम रहे हैं तो दिशा में परिवर्तन हो रहा है, तो इससे क्या होगा, वेलोसिटी में भले ही चाहे नॉन वेरिंग स्पीड है, स्पीड जो है वो अपरिवर्तन है, लेकिन फिर भी गोल घूमने की वजह से जो दिशा है उसमें परिवर्तन आ रहा है, जिसकी वजह से वेलोसिटी में चेंज आएगा। और जब भी वेलोसिटी में चेंज होता है विद रिस्पेक्ट टू टाइम तो वो होता है हमारा एसिलरेशन। तो क्योंकि समान है, समान वेलोसिटी है, क्योंकि स्पीड जो है वो चेंज नहीं हो रही, तो इसलिए हम क्या बोलेंगे, it is moving with a uniform acceleration. Acceleration क्यों बोला, त्वरण क्यों बोला, क्योंकि वेलोसिटी में चेंज हो रहा है।
और वेलोसिटी में चेंज कब होता है? जब दिशा में परिवर्तन होता है, और यहाँ पर दिशा में परिवर्तन हो रहा है क्योंकि बच्चा गोल गोल घूम रहा है, तो दिशा में परिवर्तन मतलब वेलोसिटी में चेंज और यूनिफॉर्म चेंज हो रहा है, और वेलोसिटी में change with respect to time आपका एसिलरेशन होता है, त्वरण होता है। तो ऑप्शन नंबर सेकंड जो है वो यहाँ पर सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन 19, कौन सा स्टेटमेंट गलत है ये हमको बताना है। Yarn is made from fibre. देखिए याद रखिए, फाइबर जो होता है ना वो आपका कच्चा रॉ मटेरियल होता है, जैसे शीप से हम जो निकालते हैं वो फाइबर है, जैसे ककून से जो हमने सिल्क लिया वो फाइबर है। फाइबर से फिर क्या बनता है? यार्न बनता है, धागों को मिक्स करके बनाते हैं जिसे हम स्पिनिंग कहते हैं, तो यार्न बनता है। ठीक है, बहुत सारे धागे मिलाकर एक यार्न बनाया जाता है, एक सिंगल स्ट्रेन से पूरा धागा बनता है, तो वो यार्न हो गया। फिर यार्न से हमें मिलता है हमारा कपड़ा जिसे हम फैब्रिक बोलते हैं। याद रखेंगे, फाइबर के बाद यार्न और यार्न के बाद फैब्रिक, ये एक प्रोसीजर होता है। तो yarn is made from fibre, बिल्कुल ये बात सही है। फाइबर के बाद ही क्या होता है, धागा बनता है, तो पहले फाइबर होता है उसके बाद आपका यार्न आ जाएगा, तो ये बात तो हो गई सही और हमको गलत बताना था। Process of removing seed from cotton is called ginning. याद रखेंगे रुई से बिलोन, बिनोले हटाने की प्रक्रिया को ओटना बोलते हैं, ये बात सही है, इसे हम गिनिंग ही बोलते हैं। Weaving of yarn make a piece of fabric, बिल्कुल जब हम यार्न दा, धा, जो धागे होते हैं उनकी बुनाई करते हैं तो उससे एक टुकड़ा बनता है, वही हमारा कपड़ा होता है, उसे ही हम फैब्रिक बोलते हैं। ये बात भी यहाँ पर सही है। तो गलत बात यहाँ पर क्या है, option number D, spinning is the process of making fibre. नहीं, देखिए फाइबर से बनता है क्या, आपका यार्न। तो ये जो सिंगल स्ट्रेन है, सिंगल स्ट्रेन जो होता है, सिंगल स्ट्रेन को जब बहुत सारे सिंगल स्ट्रेन को ट्विस्ट करते हैं तब आपका एक धागा बनता है। कभी आप धागे को जो है जब आप सुई में डालते हैं तो उसको आप मुंह में डालते हैं तो उसमें आपको देखने को मिलता होगा धागे में से बहुत पतले पतले स्ट्रेन दिखाई देती है, तो वो सारे स्ट्रेन क्या हो रहे हैं, उनको ट्विस्ट करा जा रहा है, तो वो प्रोसेस क्या है, स्पिनिंग है। तो फाइबर से हमें यार्न मिलता है, वो प्रोसेस स्पिनिंग होता है, ना कि spinning is the process of making fibre. Fibre तो नेचुरल है, उससे जो अब हम यार्न बना रहे हैं, वो जो सिंगल सिंगल स्ट्रेन है उनको ट्विस्ट कर रहे हैं, वो प्रोसेस होता है आपका स्पिनिंग। तो इसलिए ऑप्शन नंबर डी ही जो है वो यहाँ पर गलत है। Next question 20, suppose a new planet is discovered between Uranus and Neptune, its time period would be. मान लीजिए यूरेनस और नेपट्यून के बीच में एक नया ग्रह खोजा गया है, तो इसका आवर्तकाल क्या होगा ये हमको बना, बताना है। प्लेनेट का सीक्वेंस क्या होता है, मरकरी, सॉरी मरकरी, मरकरी हो जाएगा, उसके बाद क्या हो जाएगा मरकरी, वीनस, वीनस के बाद क्या जाती है आपकी अर्थ, फिर क्या जाता है मार्स, फिर एस्ट्रॉइड बेल्ट आती है, फिर आता है जुपिटर, फिर आता है सैटर्न, फिर आता है यूरेनस और फिर लास्ट में आता है आपका नेपट्यून। तो ये इनर प्लेनेट होते हैं चार और ये आपके आउटर प्लेनेट होते हैं चार, और बीच में इन दोनों को मार्स और जुपिटर के बीच में क्या है, एस्ट्रॉइड बेल्ट होती है, जो पत्थरों और गैसेस और जो धुंध होता है उसकी होती है ये एस्ट्रॉइड बेल्ट। तो अब इन्होंने ये कहा एक नया प्लेनेट आ गया यूरेनस और नेपट्यून के बीच में। देखिए जितना दूर ये जाते जाते हैं उतना ही इनका जो टाइम पीरियड है सन का चक्कर लगाने का वो बढ़ता चला जाता है।
तो सीधी सी बात है, उसका टाइम पीरियड जो नया प्लैनेट है यूरेनस से ज़्यादा होगा और नेपट्यून से कम होगा। तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा नेपट्यून से ज़्यादा तो नहीं होगा, ठीक है, इक्वल भी नहीं होगा, लेस देन भी नहीं होगा क्योंकि दोनों के बीच में है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए आंसर होगा less than that of Neptune, क्योंकि वो यूरेनस और नेपट्यून के बीच में है तो उसका जो टाइम पीरियड है, जितना टाइम पीरियड नेपट्यून को लग रहा है उससे तो कम ही होगा। तो less than that of Neptune, option number A यहाँ पर जो है सही है। एक बात और आप याद रखेंगे, सेलेस्टियल बॉडीज़ क्या होती हैं, आकाशीय पिंड क्या होते हैं, जितने भी चीज़ें स्पेस में होती हैं जैसे प्लैनेट, स्टार, मून, जितनी भी बॉडीज़ जो है स्पेस में होती हैं, स्काई में होती हैं, वो सारी की सारी सेलेस्टियल बॉडी होती हैं, आकाशीय पिंड जो है वो सारे के सारे होते हैं।
तो हमने सारे क्वेश्चन कवर अप कर लिए, मुझे लगता है सब अच्छे से क्लियर हुआ होगा। वीडियो अच्छा लगता है तो उसको लाइक ज़रूर करा करें, शेयर करें और चैनल से बने रहें।